So hello students, how are you all, जय हिंद टू ऑल ऑफ यू। आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट चैप्टर है हमारा, ये मॉडर्न physics का चैप्टर है nuclei. NCERT की क्लास ट्वेल्थ में थर्टीन्थ चैप्टर है। इससे पहले मैंने आपको एटम्स पढ़ा दिया। अगर आप आगे ना physics में थोड़ा इंटरेस्ट रखना चाहते हैं तो उस समय की ब्रांचेस को सिर्फ ओपन किया जा रहा है, एटॉमिक physics, न्यूक्लियर physics, इस तरीके से उसकी एक छोटा सा इंट्रोडक्शन आपको सिर्फ दिया जा रहा है क्लास ट्वेल्थ में। बहुत एलिमेंट्री होता है। ऑल्दो हमें लग रहा होगा कि ट्वेल्थ बहुत बड़ी क्लास है, ऐसा कुछ नहीं है। उस हिसाब से देखा जाए तो ये आपकी पहली सीढ़ी है अगर आप physics की इस ब्रांच में एंटर करना चाहते हो। जैसे एक ज़माने में सर रदरफोर्ड ने किया होगा, एक ज़माने में बैक्यूरल ने किया होगा, एक ज़माने में मैडम क्यूरी ने किया होगा, उसी पायदान में आज आप खड़े हो और आपको आज वो सारी चीज़ें पता लग चुकी होंगी जो आज से सौ साल पहले, दो सौ साल, डेढ़ सौ साल पहले लोगों ने खोज निकाली थी। उसी से आगे बढ़कर कैसे हम इंटरेस्ट को अपने डेवलप कर सकते हैं, वो हमारा मेन मोटिव रहना चाहिए। अपनी सोच बड़े ऊंचे उद्देश्यों में टिकी होगी तो हम बहुत अच्छे से कवर कर पाएंगे चीज़ों को, है ना। हम सिर्फ इतना सोचते हैं, अच्छी बात है, वो भी सोच रहे हो अगर आपकी आपकी एग्जामिनेशन में आएगा, आपको आंसर लिखना है, ठीक है, ठीक है, लेकिन सच बताऊं ये बहुत मैजिकल वर्ल्ड है। अगर हम इसको पढ़ के भी अगर हमारे दिमाग में कुछ एक क्वेश्चन मार्क खड़ा नहीं होता ना तो मज़ा नहीं है हमारे physics पढ़ेगा। इसलिए पूरी चैप्टर को पढ़ो, एक वैज्ञानिक बुद्धि के साथ पढ़ो, एक साइंटिफिक टेम्परामेंट आपके पास होना चाहिए, उस हिसाब से पढ़ने की कोशिश करो कि अब क्या, अब क्या, अब क्या, ऐसे करके रिसर्च वाली जो अपने अंदर आनी चाहिए बात, वो आनी चाहिए, ठीक है यार। थोड़ी बातें इसलिए मैंने कही, अपने पे प्लीज़ भरोसा रखो, मेरे पे भरोसा रखो, बहुत अच्छा हम कर लेंगे, ठीक है ना। आप ये मत सोचना कि यार मुझे तो आती नहीं है चीज़ें, कैसे होगा कैसे होगा, ये सीधी सोच वाले लोगों के लिए चीज़ें बनी रहती है। अगर आप बहुत क्लियर सोचते हो ना तो आपके लिए बनी है। आईक्यू, बुद्धिमान आप कितने हो, ये चीज़ें बिल्कुल मायने नहीं रखती। आपकी सीधी सोच होनी चाहिए। Simple thinking requires courage rather than intelligence. अभी मैं आगे बढ़ रहा हूँ। ये किन के लिए बेनिफिशियल है लेक्चर? जो भी स्टूडेंट क्लास ट्वेल्थ की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए तो नो डाउट है ही है ये। बाकी नीट की प्रिपरेशन करने वाले, जेई की प्रिपरेशन करने वाले और अदर कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन जैसे ए ए ए ए आई की और अदर कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन जो होते हैं उन सभी के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट ये सीरीज होने वाली है। अगर आपके उसमें क्लास ट्वेल्थ की physics के चैप्टर्स हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट करना चाहिए, क्योंकि मैं कुछ भी नहीं छोड़ रहा। सारे डेरिवेशन जो होंगे मैं प्रूव कराऊंगा, सारी जो भी थ्योरी होगी मैं कराऊंगा, थ्योरी भी इसमें अच्छी खासी है। जो बेसिक आइडियाज़ रहते हैं वो मैं आपको कराऊंगा, जहाँ पे न्यूमेरिकल्स की ज़रूरत है वो मैं आपको कराऊंगा। हम बढ़ रहे हैं लेक्चर में आगे स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप प्लीज़ थोड़ा ध्यान से सुनने की कोशिश करना। आप अगर अभी फ्री नहीं हो प्लीज़ लेक्चर को बंद करके वो टाइम निकालो जब आप प्रॉपर एक डेढ़ दो घंटे के लिए प्रॉपर फ्री रहोगे, क्योंकि one shot होने वाला है, सब कुछ कवर करूँगा। स्टार्ट कर रहे हैं nuclei. देखो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे nuclei. Nuclei का मतलब है न्यूक्लियस का प्लूरल है ये, न्यूक्लियस नाभिक जिसे हम हिंदी में कहते हैं। अब एक बार हमने आ, देखो क्या टॉपिक्स इसमें पढ़ने, क्या सब टॉपिक इस चैप्टर में होने वाले हैं वो आपके सामने। Atomic mass and composition of nucleus, mass energy and nuclear binding energy, को हम पढ़ेंगे। उसके बाद nuclear forces, nuclear energy, nuclear fusion, nuclear fission को हम देखेंगे थोड़ा थोड़ा, रेडियो एक्टिविटी को समझेंगे, लॉ ऑफ रेडियो एक्टिविटी समझेंगे, उससे रिलेटेड दो तीन डेरिवेशन जो है वो मैं हाथों हाथ प्रूव कराऊंगा आपको। और रेडियो एक्टिविटी के types of radioactive decay में alpha decay, beta decay, gamma decays क्या होते हैं, इनमें एक रिलेटिव कंपैरिजन होता है, वो क्या होता है, ये हम देखेंगे और ये चैप्टर हमारा बहुत अच्छे से फिनिश हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहले स्टार्ट कर रहे हैं बेसिक इंट्रोडक्शन के साथ कि न्यूट्रो, न्यूक्लियस के बारे में हम क्या-क्या बात करना चाहते हैं। आपको दिख रहा होगा यहाँ निका-, लिखा हुआ nuclei. Nuclei क्या है? न्यूक्लियस की प्लूरल फॉर्म है। ठीक है, जैसे पर्सन की प्लूरल फॉर्म प्लू, अ, पर्सन की प्लूरल फॉर्म पीपल होती है, जैसे बॉय की बॉयज होती है, मैट्रिक्स की मैट्राइसेस होती है, वैसे ही न्यूक्लियस की nuclei होती है, फुल फॉर्म, वो प्लूरल फॉर्म, बहुवचन में कहना चाह रहा हूँ। चलो अभी आते हैं सीधे सीधे बात करते हैं। एटॉमिक physics जो हमने इससे पहले पढ़ी थी, एटम्स का one shot मैंने कराया था, हंड्रेड परसेंट देखा होगा आपने, क्योंकि उसके बाद कवर करोगे तो बहुत अच्छे से क्लियरिटी बनती है। ठीक है, तो देखो वैसे तो बहुत ज़्यादा लिंक नहीं है, लेकिन फिर भी एटम को पहले पढ़ें उसके बाद अंदर जाएं, ये हमारा वैज्ञानिक, अ, तरीका यही रहता है पढ़ने का, है ना। एटम, फिर एटम के अंदर न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन न्यूट्रॉन, ऐसा तरीका। फिलहाल देखो हमें क्या पता है कि इलेक्ट्रॉन होता है, चारों तरफ रिवॉल्व करता है, सर रदरफोर्ड ने बताया था, बोर ने आके इसमें कुछ अच्छे अच्छे, अ, मॉडिफिकेशन किए थे, उन्होंने बोर रेडियस डिफाइन की थी, वो सब हमने पढ़ा। हमें अभी लगभग लगभग इतनी जानकारी हो चुकी है कि यार एक इलेक्ट्रॉन एक प्रोटॉन है। कैसे जानकारी हुई? इलेक्ट्रॉन की जानकारी तो तुक्के में हो गई थी, कैथोड रे एक्सपेरिमेंट जो हुआ था वो गलती से हो गया था और उससे पहली बार पता लग गया कि इस तरह की कुछ चीज़, निगेटिव टाइप की चीज़ किसी एटम में मौजूद होती है। फिर लोगों ने उसे इलेक्ट्रॉन नाम देना शुरू कर दिया। प्रोटॉन की खोज क्यों हुई होगी सर? प्रोटॉन की खोज इसलिए हो पाई क्योंकि इलेक्ट्रॉन का नेचर था निगेटिव और हमें यह पता लग चुका था कि एटम जो होता है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, यानी उसमें कोई चार्ज नहीं होता। अब एटम में कोई चार्ज नहीं होता, एक तो बात यह है, और दूसरी बात हमें इलेक्ट्रॉन दिख चुका है। अब इसका मतलब ये हुआ सर नेगेटिव चार्ज तो हमें दिख रहा है, लेकिन रियलिटी कहती है कि ये चार्ज लेस है, तो जरूर क्या होगा, जितना नेगेटिव इस एटम में है उतना ही कहीं से पॉजिटिव भी इसमें आ रहा होगा, जिसके कारण नेट रिजल्ट जीरो हो जा रहा होगा। इसलिए लोगों के मन में पहला आइडिया प्रोटॉन का यहीं से आया। उनको ये लगा कि अगर इलेक्ट्रॉन एग्जिस्ट कर रहा है तो प्रोटॉन भी एग्जिस्ट करना चाहिए, सो that कि एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल हो जाए। और ये भी क्लैरिटी उन्होंने रखी कि जितना अमाउंट में निगेटिव चार्ज है उतना ही अमाउंट पॉजिटिव चार्ज का होना चाहिए। तो आपको समझ में आया, इलेक्ट्रॉन की खोज एक तुक्का थी, लेकिन प्रोटॉन की खोज एक लॉजिक थी। अब उसके बाद क्या हुआ, न्यूट्रॉन का आपने शायद नाम सुना होगा, वो कैसे एग्जिस्टेंस में आया। अब हुआ ये कि लोगों ने ये देखा कि यार, क्योंकि आपको पता है रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट इससे पहले हमने किया alpha particle scattering experiment gold foil वाला, तो उसमें इतनी बात लोगों को समझ में आ चुकी थी कि ये जो सेंटर है एटम का, यहाँ पे मोस्ट ऑफ द पार्ट 99.99% जो पूरा मास है वो कॉन्सेंट्रेटेड है, यानी कि अ-, जो अधिकतम कहूँ या पूरा का पूरा लगभग मान लो जो मास है वो एक बहुत छोटे से एरिया वॉल्यूम में कॉन्सेंट्रेटेड है और वो बहुत माइन्यूट सा वॉल्यूम है, दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर एक फेरोमीटर का, वॉल्यूम है फर्मी मीटर का। अब लोगों को लगा कि यार इतने से इलाके में आपका कौन रहता है, मास रहता है, और उस मास में धीरे धीरे पता लगा कि प्रोटॉन्स रहते हैं, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स वहां पर एग्जिस्ट करते हैं, इतना पता लगा। अब न्यूट्रॉन की बात कैसे आई, देखो ऐसे आई। एक एग्जाम्पल के लिए समझ लो कि ये सोडियम है जिसका एटॉमिक नंबर 11 और मास नंबर 23 होता है। थोड़ा बहुत डिस्कशन मैंने पहले भी किया था, आज दोबारा करूंगा इसके ऊपर। अब देखो इतना तो क्लैरिटी है लोगों को कि ये ना इसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन्स 11 है। समझ नहीं आया तो कोई बात नहीं, वैसे मैंने लास्ट टाइम बताया था, अभी दोबारा रिवाइज करा दूंगा। अभी मैं इंट्रोडक्शन लेते हुए चल रहा हूँ, 10-15 मिनट तक चलेगा यार। देखो 11 प्रोटॉन, इसका मतलब यहाँ तक है, यहाँ पर 11 प्रोटॉन मौजूद है, ये क्लैरिटी हमें यहाँ पर आ गई। अब उन्होंने क्या किया, उस समय तक प्रोटॉन के मास के बारे में भी लगभग जानकारी मिल चुकी थी कि जो प्रोटॉन का मास होता है वो लगभग लगभग one point six seven into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी के टाइप का होता है, ये आइडिया लग चुका था। अब आप खुद मुझे बताओ, अगर मुझे पता है कि एक प्रोटॉन का मास कितना है और मुझे ये भी पता है कि मेरे सोडियम में कितने प्रोटॉन हैं जो कि 11 हैं, तो मैं आसानी से क्या टोटल मास नहीं निकाल सकता आराम से? सर मैं जो मास ऑफ न्यूक्लियस है वो आराम से निकाल सकता हूँ, वो होना चाहिए 11 इंटू मास ऑफ प्रोटॉन। जब मैंने इसे सॉल्व किया तो मैंने देखा कि जो एक्चुअल मास आता है न्यूक्लियस का ये उतना नहीं है और काफ़ी बड़ा डेविएशन है। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं क्या? जैसे ना आपने इसे सॉल्व किया, ग्यारह सत्तर सतहत्तर, ग्यारह छः छियासठ, छियासठ और सात कितना होता है, तिहत्तर, छियासठ सात तिहत्तर होता है, ग्यारह ग्यारह सात अठारह। मैंने मोटा मोटा रफली कैलकुलेट कर दिया, ठीक है, आप अपने हिसाब से कर लेना। हमारा मास लगभग मान लेते हैं इतना आ गया, ऐसी एक रफ आइडिया। अब लोगों ने देखा ये आया, लेकिन एक्सपेरिमेंटली देखा तो लगभग दोगुना मास आना चाहिए था। जब उन्होंने ये तो उनके अकॉर्डिंग उनको लगा कि 11 प्रोटॉन है, एक प्रोटॉन का मास पता है तो मास इतना आना चाहिए, ये थ्योरेटिकल है, ये एक तरह से थ्योरेटिकल है, ये जो आइडिया आपके सामने लिखा हुआ है थ्योरेटिकल। लेकिन प्रैक्टिकली जब देखा गया, क्योंकि इस तरह की टेक्नोलॉजी विकसित हो चुकी है कि जिससे हमने आइडिया ले लिया कि मास कितना है, एक्चुअली न्यूक्लियस का मास कितना होना चाहिए, तो जो प्रैक्टिकली हमें मास मिलता है वो इसका ऑलमोस्ट दो गुना था। यानी कि आप इसका दो गुना कर लो, मतलब मैं मोटा मोटा कर सकते हैं लेकिन मैं रफली लिख देता हूँ इतना था। अब आप मुझे बताओ क्या लोगों को समझ में आएगा? अब लोगों को समझ में आया यार दो गुना है तो कोई छोटी एरर नहीं है, बड़ा मिस्टेक है, हम कुछ गलती कर रहे हैं समझने में। तब लोगों को एक आइडिया है, उनको आइडिया क्या है? उनको आइडिया है कि यहाँ तक की बातें ठीक हो रही हैं, लेकिन जरूर हो ना हो यहाँ पर न्यूक्लियस में कोई और भी है प्रोटॉन के अलावा जो हमें दिखाई नहीं दे रहा। दिखाई नहीं दे रहा मतलब कुछ तो है यहाँ पर जो चार्जलेस होगा। क्यों चार्जलेस होगा? क्योंकि प्लस और माइनस का हिसाब किताब तो पहले ही हो चुका है, अब नया चार्ज नहीं आ सकता कोई, इसलिए वो चार्जलेस है, लेकिन उसके पास अपना एक सिग्निफिकेंट मास है। और ये भी आइडिया लग पा रहा होगा, अगर ये ठीक दो गुना हो रहा है तो क्या आपको नहीं लगता कि, मतलब एग्जाम्पल के लिए मैं कह रहा हूँ दो गुना हो रहा है, एग्जैक्टली दो गुना होने का कोई खास मतलब नहीं है, उसके आसपास अभी आपको समझ में आएगा क्यों कह रहा हूँ। तो इससे लोगों को एक आइडिया आ गया कि यहाँ पर जो ये चीज़ रह रही है जिसको इन लोगों ने न्यूट्रॉन का, इन्होंने कहा यार ये न्यूट्रॉन जो है ना इसके पास एक सिग्निफिकेंट मास है, लेकिन ये चार्जलेस आइटम होगा, ये चार्जलेस होगा। क्योंकि चार्जलेस इसलिए होगा क्योंकि अगर ये चार्ज रखने लग जाएगा तो फिर ये चार्ज को डिस्टर्ब कर जाएगा प्लस माइनस वाले चक्कर को। इसलिए अब एक क्लैरिटी आ गई कि एक नया टर्म इंट्रोड्यूस हो रहा है, इसका नाम है न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन आपको समझ में आ गया क्यों आया, क्योंकि मास में दिक्कतें आ रही थी कैलकुलेशन में, इसलिए हमें एक नया टर्म लाना पड़ा, न्यूट्रॉन जैसी कोई चीज़ होती है एग्जिस्टेंस में। धीरे धीरे समझ में आया कि हाँ हमारा सोचना सही था। तो आपको समझ में आ गया इलेक्ट्रॉन तुक्के में, प्रोटॉन चार्ज को बैलेंस करने के लिए आविष्कार किया गया, बेसिकली सोचा गया, और न्यूट्रॉन को मास को बैलेंस करने के लिए सोचा गया पहली बार। ये एक बेसिक इंट्रोडक्शन है, ठीक है। अब एटॉमिक मास और कंपोजिशन ऑफ न्यूक्लियस को हम समझने वाले हैं। हम ये समझेंगे, बेसिक इंट्रोडक्शन चल रहा है हमारा, एक समझ बैठे, एक फैमिलियरिटी बढ़े। मैं आपको रियली बोलूँ क्या मेरे मन में आ रहा है, मेरे मन में आ रहा है वीडियो बंद करो और दोबारा से नया बनाओ कि यार कुछ देखो कम ज़्यादा शब्द होते रहेंगे, लेकिन क्या है ना, आप प्लीज़ एक थोड़ा सा चीज़ों को ना, मुझे पता नहीं क्या रहता है यार, मैं सोचता हूँ कि बच्चा देख रहा होगा वीडियो, फिर उसे लगेगा यार समझ नहीं आ रहा है यार, चलो अब कुछ और। मैं ये नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ फ्रस्ट्रेटेड जो स्टूडेंट है वो एक बार ध्यान से देखे, भूल जाओ कि और भी कोई लेक्चर दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं, ये मान लो कि आपको इसी से पढ़ना है, आप जैसे भी पढ़ना है जो मैं पढ़ा रहा हूँ, <laughs> अच्छा पढ़ा हूँ या बुरा पढ़ा हूँ, ये मान लो आप। अब आप देखो, आपको एक एक करके समझ में आएगा, बस पाँच दस मिनट आप थोड़ा सा कंसिस्टेंट बनने की कोशिश करो। देखो इधर, अब एटॉमिक मास से हम स्टार्ट करते हैं। ये क्या होता है सर? एटॉमिक मास तो हम पढ़ते हैं, क्योंकि एटॉमिक मास तो एटम तो हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। अच्छा, तो एटॉमिक मास का मतलब ये होगा कि अगर ये कोई एटम है, फॉर एग्जांपल एक सिंपल सा एटम ले लेते हैं, लेट अस से हाइड्रोजन हीलियम को ले लेते हैं, दो चार टाइप का। अब हम थोड़ा बहुत जानते हैं इसके बारे में, अभी हम बातचीत और भी करेंगे, ठीक है। मैं ऐसा करता हूँ ना, एटॉमिक मास पढ़ाने से पहले कंपोजिशन ऑफ न्यूक्लियस को एक बार डिस्कस कर लेते हैं। इसमें वो बातें ले लेता हूँ जो मैंने लास्ट टाइम भी पढ़ाई थी, ताकि मेरे लिए बाकी चीज़ें बोलना आसान हो जाए। देखो एक एग्जाम्पल देखो, एक, एक कोई एलिमेंट है लेट से एक्स, ठीक है, हाइड्रोजन हीलियम लिथियम कुछ भी हो सकता है। इसका ये जो नीचे लिखते हैं और ये जो ऊपर लिखते हैं, मैंने लास्ट टाइम बताया था, इस वाले को कहते हैं मास नंबर। एक रिवीजन कर लीजिए प्लीज अपना, और उसी से आगे बात कर लेंगे। इसको कहते हैं एटॉमिक नंबर, इसको इसे कहते हैं एटॉमिक नंबर। मैंने बताया था कि एटॉमिक नंबर जो होता है वो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स को रिप्रेजेंट करता है, और जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन होंगे उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। क्यों? ताकि प्लस और माइनस जो रहे वो बैलेंस रहे। इसका मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दोनों के दोनों बराबर होंगे, एक बात ये। और किसके बराबर होंगे? एटॉमिक नंबर के। अभी मैं एग्जांपल भी देता हूँ साथ साथ। देखो फॉर एग्जाम्पल, जैसे ना एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, खटाखट से सोडियम का ही एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो सोडियम मान लेते हैं वो एलिमेंट था, सोडियम का एटॉमिक नंबर असल में 11 होता है और मास नंबर 23 होता है। इससे हमें एकदम से आइडिया आ गया कि सोडियम में नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं, 11, और सोडियम में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी कितने होंगे, 100% 11। अब यहाँ पर समझने वाली बात है क्या, वो देखते हैं। जो भी एटम होता है, हमें समझ में आया कि एटम के चारों तरफ न्यूक जो सेंट्रिक इलाका होता है, जो सेंटर का इलाका होता है, वहां पर सारा मास कॉन्सेंट्रेटेड है। और अब हमें क्लैरिटी आने लग गई है कि यहाँ पर इस पर्टिकुलर इलाके को, ये जो मैंने ऐसा दिखाया बड़ा करके, इसको कहते हैं न्यूक्लियस।
ये न्यूक्लियस होता है। अब सवाल ये कि सर न्यूक्लियस का मतलब क्या? न्यूक्लियस मतलब नाभिक, नाभिक मतलब सेंटर का इलाका। इस इलाके में सारा मास कॉन्सेंट्रेटेड है, कॉन्सेंट्रेटेड है। यहाँ पर दो लोग मौजूद हैं, एक का नाम है आपका प्रोटॉन और एक का नाम है न्यूट्रॉन। ये उस समय लोगों को लगा, अब तो लोगों को बहुत कुछ लगता है, अब तो लोगों को लगता है कि 35 एलिमेंट यहाँ बैठे हुए हैं, ठीक है, वो बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन फिलहाल उसी समय की बात करते हैं कि लोगों को लगा कि एक वहाँ पर है प्रोटॉन और एक है वहाँ पर न्यूट्रॉन, मतलब एक मतलब प्रोटॉन नाम की कोई चीज़ है और न्यूट्रॉन नाम की कोई चीज़ है, उनके नंबर ऑफ ज़्यादा हो कम सक-, ज़्यादा कम हो सकते हैं, ठीक है, ठीक है। प्रोटॉन के बारे में उनको ये समझ में आया कि पॉजिटिव नेचर रखता है, न्यूट्रॉन के बारे में समझ में आया कि ये चार्जलेस होता है, ये चार्जलेस होता है, एक बात ये। दूसरी बात क्या, दूसरी बात ये समझ में आई उन्हें कि अगर प्रोटॉन का मास एमपी है तो इसका मास एमएन होगा, और उन्हें ये दिखा कैलकुलेशन से कि इन दोनों के मास ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सिमिलर होते हैं, ऑलमोस्ट ऑन, तो हम इसे कैलकुलेशन पर्पस के लिए भी हम मान सकते हैं कि हाँ इक्वल होते हैं, चलेगा, इक्वल होते हैं इनके मास, ऐसा मान के चल लो, ठीक है। वही जो मैंने पीछे लिखा था, मोटा मोटा समझो कि 10 की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी के ऑर्डर के इनके मास होते हैं, जो कि एक जैसे ही होते हैं, ये हमें पता चला। तो कुल मिलाकर इन दोनों को, प्रोटॉन है न्यूट्रॉन है, इससे अच्छा इनको एक नया नाम दे दिया न्यूक्लियॉन। अब आप समझ गए होंगे न्यूक्लियॉन जब हम कह रहे हैं तो हम किसके लिए वर्ड यूज कर रहे हैं। जब हम न्यूक्लियॉन वर्ड यूज कर रहे हैं तो इसमें प्रोटॉन भी आ जा रहा है और इसमें न्यूट्रॉन भी आ जा रहा है। तो कभी भी आपको अगर कहना हो कि न्यूक्लियस के अंदर के जो एलिमेंट्स होते हैं तो उनको हम क्या नाम दे देते हैं, न्यूक्लियॉन्स, ठीक है। तो न्यूक्लियॉन्स ही हो गया, ठीक है। अब हम आगे बढ़ रहे हैं, थोड़ा बहुत कंपोजिशन आप धीरे धीरे समझ रहे होंगे चीज़ों का क्या क्या है। अब यहाँ पे प्रोटॉन समझ में आ गया, इलेक्ट्रॉन समझ में आ गया, सर न्यूट्रॉन कैसे समझ में आता है? देखो ये जो मैंने आपको मास नंबर बोला, खुद सोचो कि मास को कॉन्स्टिट्यूट कौन कर रहा है, आपका मास कहाँ से बिल्ट हो रहा है। सर मास में इलेक्ट्रॉन का कोई रोल नहीं है, सारा रोल न्यूक्लियस का है, और न्यूक्लियस में प्रोटॉन भी है और न्यूट्रॉन भी है, और दोनों के अच्छे अच्छे ठीक ठाक अमाउंट के मास हैं। इलेक्ट्रॉन के मास को हम नेग्लिजिबल मान लेते हैं। इलेक्ट्रॉन का मास जो होता है ना वो 10 की पावर माइनस थर्टी वन किलोग्राम के ऑर्डर का होता है, जो कि बहुत कंपेरेटिवली हल्का है प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन से, यानी ना के बराबर है, ऐसा समझ लो आप। वो अपने चार्ज के कारण फेमस है इलेक्ट्रॉन, मास के कारण नहीं, ठीक है। तो हमें ये समझ में आया कि जो वो ऊपर पे मैंने लिखा हुआ मास नंबर, ये असल में नंबर ऑफ प्रोटॉन्स को, ये मैंने पहले ही बताया नो डाउट, लेकिन मैं इसे दोबारा से रिवाइज करा रहा हूँ। ये नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स के बराबर है आपका मास नंबर। मास नंबर क्यों कह रहे होंगे सर? जो मास आता है ना आपका, उस कितने नंबर से आ रहा है। अभी आप बोलोगे नंबर नंबर क्या, अभी समझाता हूँ, डोंट वरी, हाँ समझ लेते हैं, हाथों हाथ ही समझ लेते हैं। देखो बहुत जनरल सा है, ध्यान से समझेंगे, यहीं पे समझ लेते हैं। देखो आप प्लीज ध्यान से समझना, अगर आपको ना पता है कि यहाँ पर अंदर पे लेटस से आपको पता है कि 5 प्रोटॉन्स यहाँ पर मौजूद है, आपको पता है, मान लेते हैं, और आपको एग्जाम्पल के लिए मैं ऐसी बोल लेता हूँ, आपको पता है कि 4 न्यूट्रॉन्स यहाँ पे मौजूद हैं, ठीक है, तो आप मुझे बताओ कि आपका जो मास ऑफ न्यूक्लियस होगा, न्यूक्लियस का जो मास होगा, न्यूक्लियस का जो मास होगा, क्या आपको नहीं लगता कि वो टोटल मास ऑफ जो प्रोटॉन्स हैं, पाँच प्रोटॉन का मास और पाँच न्यूट्रॉन के मास को जोड़ने से मिलता होगा? इसका मतलब पाँच गुना प्रोटॉन का मास, प्रोटॉन के मास को ऐसा लिख लूं, और प्लस चार गुना न्यूट्रॉन का मास, न्यूट्रॉन का मास, क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं? बिल्कुल सर लिख सकते हैं। अब चूंकि मैं बोल रहा हूं कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास एक जैसा है, इसका मतलब ये हुआ कि five of M P plus four of M M P कह सकते हैं। देखो मेरी बात सुनो, एम पी प्रोटॉन का मास और न्यूट्रॉन का मास ऑलमोस्ट बराबर है, मतलब बराबर ही है। और इसको हम एक नया नाम देते हैं, जैसे कितना था अभी मैंने पीछे लिखा था वन पॉइंट सिक्स सेवन, याद मत रखो, कोई बात नहीं, आप याद करने पे मत आओ, आप सिर्फ ये समझो कि कुछ तो है, इस कुछ को लोगों ने यू कहा। वो कह रहे हैं आपको याद नहीं हो रहा ना, कोई दिक्कत नहीं, यू कह लो, या ज्यादा ही मन कर रहा तो ए एम यू कह लो, एटॉमिक मास यूनिट कह लो। ऐसा करके क्या होगा सर? सर ऐसा करके ये होगा ना कि आपको पता है कि एम पी की वैल्यू कितनी है, आपको पता है कि एम एन की वैल्यू कितनी है, तो सिंपल हम यू नहीं लिख सकते उसके प्लेस पे, ऐसे ही हम उसके प्लेस पे यू, तो कुल मिलाकर सर मुझे ना नौ यू मिल गया। अब जब भी मुझे अपना आंसर एग्जैक्ट चाहिए मैं यू की वैल्यू को लिख दूंगा। मुझे अपना आंसर एग्जैक्ट चाहिए तो मैं क्या करूंगा, यू की वैल्यू को लिख दूंगा, जो भी आंसर कैलकुलेट करके आएगा वो मैथ्स वाले कर लेंगे उस काम को, जो भी कैलकुलेट करना है हम कर लेंगे, वो बड़ी बात नहीं, कैलकुलेटर कर लेते हैं आजकल। अपने को मेन इस पर ध्यान देना है, कैलकुलेटर का आईक्यू नहीं होता। कंप्यूटर चाहे कितना भी दिमागदार हो जाए लेकिन उसका इंटेलिजेंस कोशेंट जीरो है। वो बात अलग है कि हम आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, वरना इंसान में और आदमी में और कंप्यूटर में यही फर्क है। यहाँ तक हमने काम लाके दे दिया, कंप्यूटर को बोला चेक कर लो, वो कर लेगा, ठीक है। अच्छा तो क्या समझ में आया? अब आपको समझ में आ रहा होगा, कभी आप पढ़ते होगे जब आपको कभी बचपन में कोई बोलता होगा कि यार सोडियम का ये तेईस क्या है, आप कोई पूछा आपको सोडियम का मास कितना है, बता सकते हो? बता सकते हैं सर। क्यों बता सकते हैं? क्योंकि जो भी मास नंबर है, आपसे कोई पूछता कि इसका मास नंबर कितना है, प्लीज यार ध्यान से, अब हम आने लग गए, उतरने लग गए अब आप मुझे खुद बताइए my dear, ये जो भी एलिमेंट है, मैंने रैंडम एलिमेंट लिया था, कोई पूछेगा इसका मास नंबर क्या है, आप क्या बोलोगे? मास नंबर मतलब प्रोटॉन का कितने प्रोटॉन्स है, नंबर बोल रहा है ना, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने हैं और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने। इस केस में पांच नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं और चार नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स हैं, तो आपका आंसर कितना है? नाइन आया। अब खुद सोचो ये नौ क्या है, ये नौ बता रहा है कि नौ जने हैं यहाँ पर, नौ जने हैं, इनमें कुछ प्रोटॉन है कुछ न्यूट्रॉन है, मान लेते हैं पांच प्रोटॉन है, मान लेते हैं चार न्यूट्रॉन है, ये नौ जने हैं। अब एक एक जने का मास यू है तो नौ जनों का मास कितना होना चाहिए? नौ यू, वही नौ यू उनका मास आया। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि यार क्या फायदा हो रहा है हमें मास नंबर से। मास नंबर से ये फायदा हो रहा है कि कल को किसी ने बोला सोडियम का मास नंबर 23, एकदम पता चल गया कि इसमें 23 लोग बैठे हुए हैं, हर एक का मास यू है, तो 23 का मास कितना होगा? 23 यू। इसका मतलब कल को कोई मुझसे पूछे कि mass of this sodium atom कितना होगा, मैं बोलूंगा 23 यू, और यू जब मेरा मन आएगा मैं ये रख दूंगा और आंसर आ जाएगा।
समझ नहीं आया आपको, लेकिन आ गया। अच्छा बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये कंफ्यूजिंग रहता है केमिस्ट्री वगैरह पढ़ते समय बच्चों को समझ ही नहीं आता एटॉमिक मास यूनिट क्या है, ठीक है। और मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा कि ये यू की वैल्यू कैसे आई, क्या है, कार्बन का वन बाई ट्वेल्व, ये सब मैं नहीं बोलूंगा अभी। मोटा मोटा सब समझ में आ रहा है हमें, समझो धीरे धीरे, फिर धीरे धीरे और क्लैरिटी बिल्ड होती रहती है। सा विद्या या विमुक्त है, विद्या वो है जो आपको मुक्त करे, ना कि आपको टेंशन में डाल दे, ठीक है। आ, उम्मीद करता हूँ कि आपको मजा आ रहा होगा, तभी मजा है हमें, और धीरे धीरे आता रहेगा मजा, देखते हो चलो बस, ठीक है। फिलहाल हमने ज़्यादा कुछ नहीं समझा, हमने एक तो कंपोजिशन ऑफ न्यूक्लियस को हल्का सा समझ लिया कि न्यूक्लियस यानी कि एक सेंटर पार्ट है, उस सेंटर पार्ट में मोस्ट ऑफ द पार्ट जो मास है वो कॉन्सेंट्रेटेड है, मोस्ट मतलब 99% कॉन्सेंट्रेटेड है, और उसमें जो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं वो है प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स। इनको मिला के अब से हम न्यूक्लियॉन्स कहेंगे क्योंकि न्यूक्लियस में रहने वाले पार्टिकल हैं, ठीक है। अच्छा, और हमें यह भी समझ में आ गया कि अब से हम कैसे मास नंबर का इस्तेमाल करके तुरंत से बता सकते हैं कि उसका मास कितना है, ठीक है, ठीक है। अच्छा, अच्छा देखो सर, एक ना प्रोटॉन निकालना आ गया, इलेक्ट्रॉन निकालना आ गया। क्यों? क्योंकि जो भी एटॉमिक नंबर होगा उतने ही प्रोटॉन होते हैं, उतने ही इलेक्ट्रॉन। न्यूट्रॉन कैसे सर? सर न्यूट्रॉन तो बहुत आसान है, आप देखो ना मास नंबर इन दोनों के बराबर होता है, तो मास नंबर क्वेश्चन ने दे रखा तेईस है इस बारी में, इस वाले प्रोटॉन कितने हैं सर? ग्यारह ही होंगे, तो न्यूट्रॉन निकालने हैं सर हमें, निकाल लो ना सर, सिंपल कैलकुलेशन, तेईस माइनस ग्यारह, बारह होता है। अब आपको एकदम पता चल गया कि इसका मतलब ये हुआ कि सोडियम का जो एटम है इसमें बारह तो आपके, ग्यारह तो आपके प्रोटॉन है और बारह आपके न्यूट्रॉन है, कोई चार्ज नहीं लगा रहा, और बाकी ऐसे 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 करके आपके चारों तरफ ग्यारह इलेक्ट्रॉन है। वो बात अलग है कि वो दो आठ एक करके अलग अलग शेल में मौजूद है, लेकिन रफली आपको समझ में आ गया। प्रोटॉन के लिए प्लस लगा दिया है और जो अनसाइंड है उसका मतलब वो न्यूट्रॉन है। क्लियरिटी है, बस बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब आपको समझ में आ गया होगा एटॉमिक मास हम कैसे निकालते हैं। एटॉमिक मास मतलब कुछ और नहीं, मास नंबर के पीछे यू लगा दिया करो, और यू हमें बहुत क्लैरिटी है, और वहीं से हमें कंपोजिशन ऑफ न्यूक्लियस समझ में आ गया कि न्यूक्लियस में प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, बस दो ही जने मौजूद हैं। भले इनकी नंबर ज़्यादा हो कम हो सकते हैं, लेकिन एक का बंदों का नाम प्रोटॉन की ग्रुप है, एक न्यूट्रॉन्स का ग्रुप है, दोनों मिल बांट के आराम से गले मिल के रहते हैं, पता चलेगा गले मिल के क्यों रहते हैं अभी आगे, ठीक है। तो डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन के बारे में इतना ध्यान रख सकते हो कि 1932 में चैडविक ने इसकी डिस्कवरी को किया था। चैडविक नाम के, मैंने ईट पर नाच बताया था, E for electron, T for Thomson ने खोज की, थॉम्सन ने पर, पर में, प फॉर प्रोटॉन और रॉ फॉर रदरफोर्ड, और नाच का N for neutron, C for Chadwick ने 1932 के करीब करीब इसकी खोज की। बाद में इन लोगों को नोबेल प्राइज वगैरह भी इसके लिए मिला था। बहुत खूबसूरत खोज थी इन्होंने जो की थी न्यूट्रॉन की। अभी हम आगे बढ़ रहे हैं, साइज ऑफ द न्यूक्लियस। वाह, अब तो बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक आने लग गए भाई, मजा सा आने लग गया मुझे तो अंदर ही अंदर से। साइज ऑफ द न्यूक्लियस क्या होता है sir? Sir size of the nucleus यार समझ नहीं आ रहा क्या। अच्छा सर आप ये तो नहीं कहना चाह रहे कहीं कि जैसे एटम है, एटम है, ठीक है, एटम है, एटम हमें पता चल गया, धीरे धीरे हमें पता चला कि एटम मतलब कुछ यार ऐसे ऐसे आइडिया लगा था।
एटम में ना आपको मैंने लास्ट टाइम बताया था कि एटम का जो आउटर मोस्ट शेल होता है, आउटर मोस्ट शेल का मतलब क्या होता है सर? आउटर मोस्ट शेल मतलब जहाँ पे आपका सबसे एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन रहता है मौजूद, क्योंकि हाई जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन की एनर्जी मिलती है तो वो हाई ऑर्बिट में, हाई ऑर्बिट में जाता रहता है ना, तो सबसे लास्ट ऑर्बिट यानी जहाँ पे सबसे आखिरी इलेक्ट्रॉन पाया जा रहा होगा अपना आउटर मोस्ट शेल जिसे हम कह सकते हैं, उसको अगर हम सेंटर से मिला दें तो ये जो आता होगा इसे हम कहते होंगे रेडियस ऑफ, क्या कहना चाहिए, एटम। एटम की रेडियस हो गई, एटॉमिक रेडियस हम इसे कह सकते हैं। हमें क्या पता चला है कि जो एटम होता है उसका डायमीटर जो होता है, डायमीटर मतलब पूरा का पूरा अगर आप मिला लो, ये जिस ऑर्डर का होता है वो होता है दस की पावर माइनस दस मीटर के ऑर्डर का लगभग होता है। इसे हम एक एंगस्ट्रम भी कह सकते हैं। तो एक एटम का जो एटम का जो साइज होता है, एटॉमिक साइज, वो तो हमें पता है लगभग लगभग ये होता है। ये सारे ना तुक्के में नहीं बोलेंगे, अब सबके सब हमने मशीनों वगैरह से चेक कर लिए, अलग अलग हमारे पास इस तरह के स्पेक्ट्रोस्कोप्स वगैरह होते हैं, उनकी मदद से देखा जाता है, ठीक है। अब इसी तरीके से आपको याद होगा रदरफोर्ड ने एक अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट किया था, उन्हीं की तर्ज पर एक एक्सपेरिमेंट किया गया इलेक्ट्रॉन पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट। जैसे एटम, अल्फा पार्टिकल की बम्बार्टमेंट कराई गई थी, इस बारी में इलेक्ट्रॉन गन से इलेक्ट्रॉन की बम्बार्टमेंट कराई गई है। और उसके आधार पर हम ना ज़्यादा गहराई पर ना जाते हुए, क्योंकि ये सारी चीज़ें आपको ट्वेल्थ के बाद दोबारा पढ़नी है अगर आप इस ब्रांच पर रहते हो तो, फिर डिटेल्स में जाने का मज़ा आता है। तो उन लोगों ने इस बार ये पता करने की कोशिश की कि यार न्यूक्लियस जो होता है इसका भी क्या कोई साइज होता है। इलेक्ट्रॉन के लिए एक सीमाएं बना रखी है कि आप इसी सीमा के अंदर रहोगे, इसको हम एटम कहेंगे। क्या ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के लिए भी कोई सीमा बना रखी है? क्योंकि आप इतनी देर से कहते जा, जा रहे हो सर कि न्यूट्रॉन और प्रोटॉन यहाँ बैठते हैं, यहाँ बैठते हैं, ये वाइट वाले डॉट में बैठते हैं, इस कोई सीमा है इसकी कि जहाँ मना है वहाँ बैठ जाते हैं? फिर तो इनमें इलेक्ट्रॉन में फर्क क्या हो जाएगा? सर सीमा है, एक सीमा बन गई। वो जो एक्सपेरिमेंट किए गए उससे पता चला कि ये जो पर्टिकुलर रीजन जिसे हम न्यूक्लियस न्यूक्लियस कह रहे हैं, ये जो न्यूक्लियस है ना, ये पता चला कि इसकी रेडियस जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है ए की पावर वन बाई थ्री के। एक्सपेरिमेंटली इस बात को हमने फाइंड आउट किया। ए क्या है? अरे सर मास नंबर अभी तो बोला था यार आपसे, मास नंबर है। अच्छा तो मान लेते हैं ये जो एटम है ये एक्स है, इसका एटॉमिक नंबर जेड है, इसका मास नंबर ए है, तो इस ए पर इस तरीके से डिपेंड करती है। यानी क्या? यानी सर जितना ज़्यादा आपका मास नंबर होता रहेगा ना, उसके अकॉर्डिंग आपका न्यूक्लियस का साइज बढ़ता रहेगा। यार समझ में आ रहा है कैसे? क्योंकि सर खुद सोचो, मास नंबर ज़्यादा होने का मतलब है कि आपके न्यूक्लियॉन्स ज़्यादा है। क्योंकि मास नंबर है क्या A? A is nothing but the summation of protons and neutrons की नंबर का। तो इसका मतलब ए ज़्यादा होने का सिर्फ एक ही मतलब है कि आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की काउंटिंग बढ़ रही है। अब खुद सोचो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की काउंटिंग बढ़ेगी तो ऑटोमेटिकली साइज बढ़ेगा, क्योंकि एक आपको दस बच्चे हैं, आपको उन्हें क्लासरूम में पढ़ाना है, आपने रख दिया एक क्लासरूम बना के रख दिया। अब यही दस बच्चे कल को सौ बच्चे हो गए, क्या आपको अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाना नहीं होगा? क्या क्लासरूम का साइज बढ़ाना नहीं होगा? जी बढ़ाना होगा सर, तो बढ़ेगा। वैसे वही एक एग्जाम्पल टाइप में मैं दे रहा हूँ, ठीक है ना, ठीक है हाँ।
एग्जैक्ट रिलेट मत करना एग्जाम्पल से, क्योंकि उसी एग्जाम्पल में मुझे दो चार एक्सेप्शन खुद नजर आ गए अभी, लेकिन मैं उन्हें नहीं बोलूंगा, उन्हें बोलूंगा तो फिर कंफ्यूजन सा क्रिएट हो जाएगा, लेकिन उसको वहीं तक लो जहां तक मैंने बोला, ठीक है। तो कुल मिलाकर इस न्यूक्लियस के बारे में भी लोगों ने डिफाइन करना चालू कर दिया एक्सपेरिमेंट से। साइंस, साइंस है भैया, अंधविश्वास पे नहीं चलता, सारी बातें एक एक करके होती है, एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया जाता है, किसी की बात को ऐसे हवा में नहीं मान लिया जाता। अब देखो आगे, ये न्यूक्लियस के बारे में उनका आइडिया है कि न्यूक्लियस का जो साइज होता है ये होता तो है, लेकिन ये डिपेंड करता है। किस बात पर डिपेंड करता है सर? ये इस बात पर डिपेंड करता है कि कितने न्यूक्लियॉन्स उसके अंदर मौजूद हैं। देखो यार, मुझे मजा आता है ना चीज़ों को जहाँ खुलने का मौका मिल रहा है खोल दो, इसलिए पहली बार पढ़ लो तो आप धीरे धीरे जानो हम कैसे पढ़ते हैं। जैसे मैं अब बताता हूँ क्या, सोचो एटम का, एटम का साइज कैसे डिपेंड होता होगा फिर सर? एटम का साइज भी ऐसे ही डिपेंड होता होगा, क्योंकि एटम का साइज डिपेंड करता है वो आखिरी इलेक्ट्रॉन पे है कि वो इलेक्ट्रॉन कितने ज़्यादा एनर्जेटिक स्टेट में जा पा रहा है, तो उस हिसाब से एटम का साइज डिफाइन हो रहा है। वहीं पे न्यूक्लियस का साइज डिफाइन कैसे हो पा रहा है? ये रेडियस है ना, क्योंकि रेडियस के अनुसार तो साइज डिफाइन होगा, जितने नंबर ऑफ न्यूक्लियंस आ गए। अच्छा सर, प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट हटा देंगे? हटा दो यार, अब क्या बोल सकते हैं, ए की पावर वन बाई थ्री, एक नया are not आ गया, R naught is just a constant, proportionality constant, और इसकी एक वैल्यू है, क्योंकि कांस्टेंट है तो कुछ वैल्यू होनी चाहिए सर, वन पॉइंट टी फर्मी मीटर इसकी टू इसकी वैल्यू होती है, यानी दूसरे शब्दों में one point two into ten raise to the power minus fifteen. यानी क्या कहना चाह रहे हैं कि आपका जो कुल मिला के ये हो गया, if you want you can just say one point zero two into ten की पावर माइनस फिफ्टीन इंटू ए की पावर वन बाई थ्री। चिंता मत करो, सब समझ में आएगा, देखते हुए चलो बस, ठीक है। मैं कुछ हवा में बोल के नहीं निकलूंगा, जब तक क्लैरिफाई नहीं होगा तब तक चलेंगे नहीं आगे। देखो इधर, अब देखो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, ले लें एग्जाम्पल। देखो मान लेते हैं कोई एक एलिमेंट है, अच्छा दिख तो रहा है ना आपको, दिख रहा है, दिख रहा है, ये नहीं दिख रहा, दिख रहा कि नहीं दिख रहा? देखो चलो मैं एक मिनट, मुझे कुछ अरेंजमेंट करना पड़ेगा, यहाँ पे बताता हूँ, देख, देखिएगा प्लीज़। देखो my dear students, मैं एक छोटी सी बात बोल रहा हूँ, कोई एक एलिमेंट है, let us से उस एलिमेंट का यहाँ पे मास नंबर चौंसठ है, ठीक है। मैं नीचे नहीं लिख रहा क्योंकि मुझे मैं ज़्यादा एग्जैक्ट नहीं जाना चाह रहा, मैं सिर्फ एग्जाम्पल ले रहा हूँ। अब आप खुद सोचो, इस एलिमेंट की रेडियस जब आप निकालोगे तो आप क्या बोलोगे, are not, मैं वैल्यू नहीं लिख रहा हूँ, ये सारी वैल्यू लिखोगे, सिक्सटी फोर की पावर वन बाई थ्री। तो सिक्सटी फोर बेसिकली क्या है, फोर की पावर थ्री तो है सिक्सटी फोर ना, तो उस हिसाब से आपने इसे सॉल्व किया, ये आपका आंसर आ गया फोर are not जो भी आएगा। ऐसे ही करके एक एलिमेंट, दूसरा एलिमेंट है, लेट से ट्वेंटी सेवन उसका मास नंबर है लेट से, तो इस बारी में अगर मान लिया इसको आर वन कह लेते थे इसकी रेडियस को ऊपर वाले एलिमेंट की, तो दूसरे वाले एलिमेंट की कौन सी रेडियस, न्यूक्लियस की, वो कितनी होगी, आर नॉट टाइम्स थ्री की पावर थ्री होता है ना ट्वेंटी सेवन, ए की वैल्यू रखी, पावर वन बाई थ्री। तो इस बार ये फिर से कर दिया। अगर मैं कहूँ आपसे कि जो ये रेडियस वन है, यानी कि जो एलिमेंट एक्स था उसका न्यूक्लियस और जो दूसरा एलिमेंट है उसके न्यूक्लियस का जो रेशियो है वो हमें पता चल गया। ये जस्ट एक बताने वाली ऐसी एक छोटा सा एग्जाम्पल बता दिया, एक छोटा सा क्वेश्चन भी बन गया अगर आप चाहो तो इसको बनाना।
इससे क्या हो गया, दोनों एटम के जो न्यूक्लिय न्यूक्लियस है ना, वो अलग अलग साइज के हैं। क्यों अलग अलग? क्योंकि उन दोनों का मास नंबर अलग अलग था, यानी उनमें रहने वाले जो लोग हैं उनके आधार पर ही। अगर एक परिवार में पांच ही लोग हैं तो उनका घर इतना, एक परिवार में पचास लोग हैं तो उनका घर बड़ा, उस टाइप की बात यहाँ पर हो रही है, क्योंकि घर ही तो है न्यूक्लियस न्यूक्लियॉन्स का। ठीक है, तो आपको समझ में आ रहा होगा क्या रेशियो है, एक रफली मैंने बताया। तो ये आर वन किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? R is representing the radius, the radius of nucleus. Basically it is what the representative of the size of nucleus, nucleus के साइज का रिप्रेजेंटेशन। ठीक है, होपफुली समझ में आया होगा। क्या एक बात छोटी सी मैं डिस्कस कर सकता हूँ आपसे, अगर आप बुरा ना माने तो यार, वैसे होली वगैरह चल नहीं रही लेकिन मान सकते हो आप बुरा, कोई वैसी बात नहीं है। ठीक है, चलो देखो, जाओ इधर आ जाओ। क्या बोल रहे हो सर आप? आ, सर मैं ये कहना चाह रहा था कि R is equal to R naught A raise to the power one by three होता है, जहाँ पर बहुत क्लैरिटी है, where R is what the radius of the nucleus. यार प्लीज, न्यूक्लियस की चर्चाएं चल रही है हमारी, न्यूक्लियस चैप्टर चल रहा है। ए क्या है? मास नंबर, क्लैरिटी है पूरी पूरी। अच्छा, तो कहना क्या चाहते हो सर? सर मैं कहना चाहता ना, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताने जा रहा हूँ, डेंसिटी निकाल रहे हैं। हम्म, बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल दी सर आपने, क्योंकि कॉम्पिटिशन में आता है बहुत क्वेश्चन, अगर ट्वेल्थ में भी आएगा ऑब्वियसली, जो भी पढ़ रहे हो आप, जहाँ physics पढ़ रहे हो। देखो डेंसिटी क्या होती है? Mass upon volume, mass per unit volume को हम डेंसिटी बोलते हैं। अब किसी के मन में पता नहीं खुरापात सी आई, उसने कहा कि यार हम ये देखना चाहते हैं कि जो हमारा ये न्यूक्लियस है, मान लेते हैं न्यूक्लियस है सेंटर में, इस न्यूक्लियस में डेंसिटी देखना चाहते हैं न्यूक्लियॉन्स की। मतलब क्या होता है सर, डेंसिटी का सिर्फ एक ही मतलब होता है कि हम देखना चाहते हैं कितनी कंजेस्टेड होकर लोग बैठे हुए हैं, और या फिर दब के बैठे हुए एक दूसरे से चिपक के, या खुलेआम बैठे हुए। एक क्लास में दो ही बच्चे हैं तो आराम से कुछ कोने में कुछ कोने में बैठा रहेगा, उसी क्लास में पचास बच्चे डाल दो आप, तो क्या फ़र्क आया दोनों में कि पहले वाली क्लास जो थी वो लेस डेंस थी, दूसरी वाली क्लास ज़्यादा डेंस है। आप कहते नहीं हो यार ये सिटी ना बहुत मतलब डेंस पॉपुलर है, डेंस पॉपुलर मतलब इतनी पॉपुलर है कि मतलब पॉपुलेशन के आधार पे कहना चाहते हो आप, डेंस पॉपुलेटेड है, तो इसका मतलब ये हुआ कि उसमें प्रति वर्ग किलोमीटर बहुत ज़्यादा लोग बैठे हुए पैकों के, ये मतलब होता है डेंसिटी का ना यहाँ पर। तो जब हम देखना चाह रहे हैं कि हम पता करना चाह रहे हैं न्यूक्लियस की डेंसिटी कैसी है, यानी न्यूक्लियॉन्स खुलेआम बैठे रहते हैं आराम से सोफे में कि चिपक के बैठे रहते हैं, बिल्कुल जगह नहीं हो रही, देखते हैं। तो उसका आइडिया हमें कैसे लगेगा, हम अगर न्यूक्लियस की डेंसिटी चाहते हैं तो न्यूक्लियस की अगर हम डेंसिटी चाहते हैं तो हमें क्या चाहिए होगा, मास ऑफ द न्यूक्लियस चाहिए होगा। हमें क्या चाहिए होगा, वॉल्यूम ऑफ द न्यूक्लियस चाहिए होगा, सब कुछ। हाँ अच्छा, mass of the nucleus, sir nucleus का मास तो न्यूक्लियॉन्स से आता है ना, क्योंकि अब आप प्लीज देखें ध्यान से, मान लेते हैं हम जिस एलिमेंट पर चर्चाएं कर रहे हैं वो ये है जिसका ये मास नंबर ए है और एटॉमिक नंबर जेड है। अब आप मुझे खुद बताएं, इसका मास निकालना है न्यूक्लियस का, मुझे क्या करना चाहिए? मुझे अगर पता लग जाए इसमें प्रोटॉन कितने हैं, तो मैं एक प्रोटॉन के मास से, प्रोटॉन का मास एम पी है, और क्योंकि इसमें जेड प्रोटॉन है, अभी पीछे पढ़ के आए हम, बहुत क्लैरिटी समझ में आए कि करके समझ में आए, इसलिए मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा। तो जेड प्रोटॉन है, तो एक प्रोटॉन का मास एम पी, तो जेड का कितना, इतना। आप मुझे प्लीज़ बता सकते हैं कि इसमें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने होंगे? सर मैंने पीछे बताया, आप पीछे आराम से देखो प्लीज़, मास नंबर में से जेड घटाते हैं क्या, क्यों घटाते हैं, क्या घटाते हैं, मैं ज़्यादा नहीं बोलने वाला, आप समझ में आ रहा होगा, क्योंकि मास नंबर में से जेड को घटा देंगे तो जो बचेगा न्यूट्रॉन, मैं नहीं बोलूँगा इस पर ज़्यादा यार, ठीक है, रुकूंगा अपने को। तो ए माइनस जेड क्या हो गया, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। पीछे देखो मैंने यही बता रखा, एक न्यूट्रॉन का मास अगर एम एन है तो इतने का कितना होगा, एम एन इंटू इतना, तो टोटल क्या आप मानते नहीं कि टोटल निकल गया। अच्छा वॉल्यूम कैसे है सर, स्फेरिकल है ना वो रेडियस, वो जो न्यूक्लियस है four by three pi R cube, मान लेते हैं जो रेडियस है न्यूक्लियस का वो आर क्यूब आर है। तो अगर आप फर्दर सॉल्व करेंगे, मैंने आपको बताया M P mass of the proton और mass of the neutron almost same है, जिसको मैं यू कह रहा हूँ, तो मैं थोड़ी देर के लिए कह सकता हूँ जेड इंटू you और A minus Z into U, तो A U minus Z U. आप समझ रहे होंगे मैंने एम, एम एन और एम जेड को बेसिकली मैंने क्या लिखा, मैंने लिखा मास ऑफ द न्यूट्रॉन और मास ऑफ द जो प्रो, आ, क्या है आपका प्रोटॉन, दोनों मैंने कहा कि इक्वल है लगभग, और यू के बराबर है, यू यानी one point six seven into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम। एक एक चीज़ मैं समझा के आ रहा हूँ, नो डाउट समय लगेगा, थोड़ा सा आपको अटेंशन देके बैठना पड़ेगा, लेकिन आप प्लीज़ आप भी बैठो, मैं भी बैठ रहा हूँ ना तरीके से, ठीक है। देखो फोर पाई आर, अभी आपने देखा थोड़ी देर देखा गया यार, इक्वेशन वन तो है, क्योंकि रेडियस किसी न्यूक्लियस की क्या होती है, आर नॉट ए की पावर वन बाई थ्री, लेकिन इसका तो क्या करना है, क्यूब करना है, वो जो थ्री था ना उसको उठा के ऊपर डाल दिया मैंने, आप समझ पा रहे हो जो फोर बाई थ्री का। अच्छा जेड यू जेड यू कट गए, तो आपको समझ आ रहा है थ्री ए यू, यू मतलब मन आएगा तो रख देंगे वैल्यू वन पॉइंट सिक्स सेवन वाली, four pi R naught cube A की पावर वन बाई थ्री ने थ्री को काट दिया, सिर्फ ए बचा, ए ने ए को काट दिया, फाइनली रिजल्ट आया three U upon four pi R naught cube. आप समझ पा रहे होंगे U is representing basically the mass of single proton, और you can say mass of single neutron, which is one point six seven into ten की power minus twenty seven kilogram. If you want you can put it, ठीक है। अब आपको एक बात इसमें जो समझने लायक है वो ये कि जब हमने डेंसिटी निकाली, एक क्वेश्चन तैयार हो गया आपका, डेंसिटी ऑफ जो न्यूक्लियस होती है that is just equal to three U upon, देखो कोई केस हो जाए एग्जाम में आपके डायरेक्ट पूछ ले कि बताइए, बताओ भाई डेंसिटी को डिराइव करो या जो भी करो, कुछ भी आ जाए, फॉर्मूला आ जाए कॉम्पिटिशन में, कुछ भी आ जाए कर लोगे, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है इस केस में, आपको एक फैक्ट ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है कि जो न्यूक्लियस की जो मास डेंसिटी होती है वो बिल्कुल डिपेंड नहीं करती मास नंबर पर। क्या बात बोल दी सर आपने, देखो ना सर फॉर्मूले में कहीं आपको ए दिख रहा नहीं दिख रहा, इसका मतलब क्या है, बहुत ज़बरदस्त मतलब है इसका, मतलब मैं क्या बोलूँ आपको, इतना ज़बरदस्त मतलब है, बोल दो सर आप, बोल देता हूँ। इसका एक ही मतलब है, आप जिस क्लासरूम में बैठे हो इस क्लासरूम में अगर दस लोग आ जाए या इस क्लासरूम में सिर्फ दो ही लोग रहें, उनके बीच में डेंसिटी एक ही रहेगी, ये कहना चाह रहा। आप मेरी बात समझ रहे हैं? ये बोल रहे हैं ये नहीं चलेगा कि दो हैं तो एक उस कोने में बैठा है, एक उस कोने में बैठा है और दस है तो चिपक के बैठे नहीं, ये बोल रहे हैं कि अगर दो बच्चे भी आए तो जिसकी सीट जहाँ है वो वहीं बैठ रहे हैं, और दस भी आए तो दस भी उतने ही इलाके में बैठेंगे, डेंसिटी उनकी सेम रहेगी। डेंसिटी का मतलब मास पर यूनिट वॉल्यूम पर उतना ही बंदा बैठेगा, सेम टू सेम। समझ रहे हो आप मेरी बात? मेरी बात प्लीज़ एक बार थोड़ा सा ऑब्जर्व करो, मैं ज़्यादा नहीं बोलना चाहता, सिर्फ इतना ही बोलना चाहता हूँ कि पर यूनिट वॉल्यूम पे, पर यूनिट वॉल्यूम, अ-, अगर मान लो कि एक क्लासरूम है एग्जाम्पल के लिए, इसका एक इतना वॉल्यूम हमने लिया, इतने वॉल्यूम में अगर अभी दो लोग बैठे हैं तो ऐसा नहीं कि पचास लोग इस रूम में आ गए तो फिर ये भर जाएगा, नहीं, पचास लोग आएंगे तब भी इतनी जगह में दो ही लोग बैठेंगे, और फिर इतनी इतनी जगह करके दो दो करके दो दो करके बैठेंगे तब भी, ये आप समझ गए बात को, बात को समझ गए आप। डेंसिटी पर मास नंबर का कोई फर्क नहीं है, किसी भी एंगल से फर्क नहीं है। वो आप उस बात को प्लीज़ थोड़ा बैठ के अपने हिसाब से अपना एग्जाम्पल बना के सोचो, क्योंकि आपको मुझे पता है डेंसिटी पता चल गई आपको किसे कहते हैं, तो हर कोई सोच सकता है। बस फैक्ट आप ध्यान रखना कि density of nucleus is independent from the mass number. Very important point, very important point, it is independent from the mass number. Please लिख देना यार, मैंने लिखा नहीं यहाँ पे, आप लिख देना, लिख दोगे मेरे लिए आप, मुझे लगता है बहुत अच्छे तरीके से चल रहे हैं। अगर आप यहाँ पे बैठे हैं, मैं आपको कंग्रेचुलेट करना चाहूँगा कि आप इतने धैर्य से सुन रहे हैं। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बता दिया करो ये बातें, क्योंकि मैं भी आपको लिटरली बताऊँ साढ़े बारह बज रहा है रात का, मैं भी वीडियो बना रहा हूँ। अब मैं ऐसा नहीं करूँगा आपको मोबाइल लेके दिखाऊंगा लो भैया देखो टाइम इतना आ रहा, ठीक है, समझ गए आप। शब्द प्रमाण भी एक चीज़ होती है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ने जा रहे हैं, मास एनर्जी रिलेशन को हम पढ़ने जा रहे हैं, और बहुत आराम से पढ़ो। अब मैं तो कहूँगा कि आप मेरे ख्याल से हमें आधा घंटा हो गया होगा शायद, थोड़ा सा उठ जाओ, पॉज करके वीडियो, पानी वगैरह पी लो, मैं भी पी लेता लेकिन टाइम चले जाएगा उसमें, हम आप पी लो, ठीक है। उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, अब हम स्टार्ट कर रहे हैं, फ्रेश होके थोड़ा सा आराम से देखो चीज़ को, क्योंकि एक नया सा चीज़ हम स्टार्ट कर रहे हैं और एक दो सेगमेंट हमारे और बचे हुए हैं। धीरे धीरे आप देखोगे चैप्टर ही फिनिश हो जाए, लग जाए दो तीन कितने घंटे लगते हैं लग जाए, ठीक है। देखते हैं मास एनर्जी रिलेशन, कौन सा रिलेशन, मास एनर्जी रिलेशन। ये तो यार इतना फेमस इक्वेशन है ना भाई, लोग ना यार आर्ट साइड के बच्चे भी ना टी शर्ट पहन के घूमते हैं E is equal to M C square के। <laughs> मजाक नहीं कर रहा, मतलब मैं वैसे नहीं कह रहा, अब आप में से तो कोई आर्ट साइड, आर्ट साइड का होगा नहीं ना, तो इसमें कोई उसका सवाल तो है नहीं। तो मैं कहना चाह रहा E is equal to M C square जो होता है ये हमें बहुत देखने को मिलता है भाई, E is equal to M C square, कुछ पता ना हो, मतलब छठी पांचवी क्लास के बच्चों को भी पता रहता है। बहुत अच्छी बात है कि इतनी फेमस हो गई ये इक्वेशन। ये इक्वेशन कहना चाहती है कि एनर्जी और मास आपस में इंटरकनेक्टेड है यार। गजब क्रांति आ गई थी जब ये बात बोली गई थी, क्योंकि ना पहले क्या था ना, इंडिया, इंडियन जो कल्चर है ना, भारत का जो दर्शन है, वो, वो मानता है कि शरीर एक चीज़ है, आत्मा एक चीज़ है। वो शरीर बॉडी यानी जड़ यानी कि मास और दूसरी तरफ जो आत्मा है, आत्मा यानी सोल यानी एनर्जी। तो हमारे जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण हमारा शुरुआत से रहा है भारतीय दर्शन में, वो मानता है कि एक शरीर है, एक आत्मा है, ऐसा दो चीज़ें मानता है। एक बॉडी है, एक सोल है, एक बॉडी है, एक स्थूल है, एक सूक्ष्म है, ठीक है, एक बॉडी है, एक एनर्जी है, ऐसे करके पहले से मानता है हमारा, हमारा वाला दर्शन। पहले लोग हंसते थे, बोलते थे यार क्या क्या बोल रहे हैं यार तुम, ये लोग यकीन नहीं करते थे साइंटिस्ट वगैरह इस तरह की जो सो कॉल्ड थे। बाद में जब आइंस्टाइन ने एकदम से कहा उस समय, तो लोगों को यकीन सा नहीं आया, फिर उन्होंने प्रूव वगैरह किया, आज तो इस पर बड़े ढेर सारी रिसर्च चल रही है। तो कुल मिलाकर उन्होंने बोला कि मास और एनर्जी आपस में इंटर कन्वर्ट कन्वर्टेबल हैं। मास और एनर्जी को आपस में इंटर कन्वर्ट किया जा सकता है, ये दोनों एक दूसरे में कन्वर्ट किए जा सकते हैं, यानी मास को एनर्जी में और एनर्जी को मास में बदला जा सकता है। और उसका हम एप्लीकेशन यहाँ पर भी देखने वाले हैं थोड़ी देर बाद। एक एग्जांपल से पहले समझ लेते हैं बात को, एग्जांपल ले लेते हैं। सिंपल एग्जांपल, एक ग्राम का मास कितना होता है यार? एक ग्राम तोल के देखो कितना होता है, एक, एक दो किलो तो आप आलू सब्जी मंडी से आप ही ले आते हो, एक ग्राम कितना छोटा होता है। अब देखो आप एक ग्राम में कितनी एनर्जी डेवलप की जा सकती है अगर हमारे पास टूल्स आ जाए सही वाले। देखो तो इस फॉर्मूले को अगर आधार मान के चलें तो m यानी कि एक ग्राम, एक ग्राम को किलोग्राम में बदल दो, इतना होगा दस की पावर माइनस तीन किलोग्राम। सी यानी लाइट ऑफ स्पीड की जो स्पीड, लाइट की जो स्पीड है थ्री इंटू टेन की पावर एट की पावर टू, तो ये हो जाएगा दस की पावर माइनस तीन, तीन का स्क्वायर नौ इंटू दस की पावर आठ दूनी सोलह, तो कुल मिला के नौ इंटू दस की पावर सोलह में से तीन के तेरह, और ये हो जाएगा ई इज इक्वल टू ये इतना, और ये हो जाएगा जूल। कितनी बड़ी चीज़ है यार, ये तो गजब सा हो गया। अगर आपने इसको चाहते हो इलेक्ट्रॉन वोल्ट वगैरह में कन्वर्ट करना, अगर मैं एक बात कह रहा हूँ यहीं बता देता हूँ, इसी बहाने कैलकुलेशन टाइप का हो जाएगा, ठीक है। जब आपको कभी ना किसी चीज़ को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कैलकुलेट करना होता है तो उसको दस की पावर माइनस इससे इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है उससे डिवाइड कर दिया करो, ठीक है। एक जस्ट एक ऐसी नॉलेज के लिए बता दिया। उन्नीस जब ऊपर जाएगा, उन्नीस दस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस, तो नौ अपॉन सोलह ऐसे कह देता हूँ, और दस की पावर बत्तीस टाइप का हो गया मोटा मोटा, सोलह बत्तीस सोलह सोलह पंजे अस्सी, मोटा मोटा पाँच, सोलह पंजे अस्सी, दस बचा और मोटा मोटा लगभग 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 इतना करीब करीब ये आ गया। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो देख लेना जो भी है, खैर इतना ही लिख देता हूँ मैं इसे फिलहाल। और वो बहुत अमाउंट, बहुत बड़ा अमाउंट है। अगर आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ज़्यादा फील नहीं आता तो जूल में तो आ जाना चाहिए, क्योंकि जूल में दस की पावर तेरह मतलब समझते हो आप, एक के पीछे तेरह बार जीरो लगाना, इतनी जूल एनर्जी, बहुत हैवी अमाउंट, मतलब क्या कहें इसको, बहुत हैवी अमाउंट। अगर इसको थोड़ा और सही करना चाहते हो तो दस की पावर सात इंटू दस की पावर छः बोल दो, तो छः को मेगा जूल बोल सकते हो आप, इस तरीके से मेगा जूल। तो बहुत बड़ा अमाउंट है, कहने का मतलब है बहुत बड़ा अमाउंट है, ठीक है। तो ये मैंने इसलिए भी करा दिया क्योंकि एक छोटा सा क्वेश्चन कभी-कभी ऐसे ही पूछा जा सकता है आपको कि एक ग्राम में कितनी एनर्जी बन सकती है। सिंपल सा क्वेश्चन आ जाएगा, एक ग्राम में कितनी जूल एनर्जी होती है, तो वो यही कहना चाह रहे हैं। एक बात मुझे अचानक से याद आ गई, मैं बाद में भूल जाता, वो ये है कि मैंने आपको अभी डेंसिटी बताया था ना, इस डेंसिटी में आप देखोगे ना प्रोटॉन का मास है, are not की अगर हम वैल्यू जो मैंने पीछे बताई वो डालें तो मोटा मोटा जो ऑर्डर आता है वो मोटा मोटा ऑर्डर निकल के आता है दस की पावर सत्रह किलोग्राम पर यूनिट पर मीटर क्यूब का। ये बहुत बड़ा अमाउंट है।
समझ रहे हो क्या? एक मीटर क्यूब का टैंक बनाओ जिसकी लेंथ भी एक मीटर हो, विड्थ भी और हाइट भी एक मीटर हो, एक टैंक बन गया, उसमें दस की पावर सत्रह किलोग्राम आइटम रखा जा सकता है। समझते हो? दस की पावर सत्रह, दस की पावर दो मतलब सौ किलो होता है एक क्विंटल, दस की पावर तीन मतलब टन होता होगा, दस की पावर सत्रह है उतने एक मीटर क्यूब में। सोचो क्या होगा, ये डेंसिटी चल रही है न्यूक्लियॉन्स की, मजाक समझ रहे हैं आप, न्यूक्लियस की डेंसिटी चल रही है इतनी भयंकर डेंसिटी, समझ रहे हो आप, ये चीज़ है। दस की पावर सत्रह, तो ये क्वेश्चन भी बन सकता है कि ऑर्डर क्या होता है उसका, दस की पावर सत्रह किलोग्राम का पर मीटर क्यूब का ऑर्डर लगभग होता है। अच्छा, एग्जाम्पल के लिए बताता हूँ वाटर की डेंसिटी कितनी होती है। जैसे समझो आपको ना एक रिलेटिव एग्जाम्पल दे देता हूँ ताकि आप फील कर सको कितना किलोग्राम होता है। एक मीटर क्यूब समझते हो, एक मीटर समझते हो आप, एक मीटर भी नहीं समझते, वो बड़ा फीता देख रखा तीस सेंटीमीटर का, उस तीस सेंटीमीटर के तीन स्केल बनाओ, लंबाई भी चौड़ाई भी और ऊंचाई भी, तो एक टैंक बन जाएगा। उस टैंक में पानी डाल दो, जितना भी पानी होगा ना वो पानी बेसिकली उसका निकलता है आपका, आ, दस की पावर तीन, आ, दस की पावर तीन किलोग्राम पर मीटर क्यूब निकलता है, ये निकलता है लगभग लगभग, यानी लगभग लगभग अगर हम बोल लें तो एक हज़ार किलोग्राम पानी, इतना पानी लगभग उसमें आ जाता होगा। अब ये लगा लो ये कितना है, फिर उससे आइडिया लगेगा आपको, ये सिर्फ एक आइडिया देने के लिए मैं कह रहा था, ठीक है। अभी मैंने क्या क्या बताया, अभी मैंने सिर्फ एक एनर्जी रिलेशन बताया। इससे फायदा क्या होता है सर, इससे फायदा होता है सर मास डिफेक्ट को। ये मास डिफेक्ट क्या नई चीज़ आ गई है अजीब सी, देखते हैं। देखो क्या हुआ, ये था एटम हर बार की तरह, ये बीच में कौन है सर, न्यूक्लियस। न्यूक्लियस में हम जानते हैं, ये जब मैं न्यूक्लियस में साइड से सर्कल कर रहा हूँ ना, इसका मतलब मैं न्यूट्रॉन को दिखाना चाह रहा हूँ और प्लस से मैं प्रोटॉन को दिखाना चाह रहा हूँ, ठीक है। हाँ, तो हुआ क्या सर, लोगों ने कहा कि यार एक काम करते हैं, हम ये बता देंगे कि एटम का मास कितना होता है, आपके न्यूक्लियस का मास कितना होता है, जैसे हम पीछे कह रहे थे। उन्होंने कहा बताओ, देखो मास ऑफ न्यूक्लियस कैसे निकाला जाना चाहिए, अगर इस एलिमेंट का नाम एक्स है, जेड है, ए इसका एटम मास, मास नंबर है, तो उस समय हम क्या करेंगे, हम मास ऑफ प्रोटॉन का मल्टीप्लाई कर देंगे नंबर ऑफ प्रोटॉन से, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन जेड है। बहुत क्लैरिटी रखो प्लीज इस चीज में, है ना। और ए माइनस जेड ई क्या है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स है। समझ में आना चाहिए, वैसे तो याद हो जाएगा बार बार बोल के, लेकिन समझ में आए तो अच्छी बात है यार, पीछे समझाए ना, थोड़ा रुको, पॉज करो, आराम से समझो एक छोटी छोटी चीज़ें। और ये क्या हो जाएगा, मास ऑफ न्यूट्रॉन। हमने बोला सर ये जो होता है ये हमारा निकल गया न्यूट्रॉन, टोटल न्यूक्लियस का मास। कैलकुलेशन किया नहीं निकला, कैलकुलेशन किया ये नहीं निकला, हमने सोचा था यही निकलेगा यार, प्रोटॉन जितने हैं सबके मास को जोड़ दो, सारे न्यूट्रॉन के मास को जोड़ दो, जो निकलेगा वो हो गया। ना ना, न्यूक्लियस का मास निकला ही नहीं है, वो कुछ और ही निकल गया। वो कुछ और ही क्या निकल गया, जब हमने उस मास में से जो हमारा एक्सपेरिमेंटल मास निकला, ये एक्सपेरिमेंटल न्यूक्लियस का मास, मास निकला, क्योंकि उस समय इस तरह की टेक्निक्स आ चुकी हैं कि हमने एक्सपेरिमेंटली हमें पता चल गया कि कितना मास है न्यूक्लियस का, लेकिन हमारा कैलकुलेशन जो मैथ्स कह रहा है, मैथ्स कह रहा है कि इतना मास होना चाहिए, और रियलिटी कह रही है कि इतना होना चाहिए, यानी रियलिटी कह रही है कि इतना होना चाहिए और थ्योरेटिकली हमारा इतना निकलना चाहिए, सिद्धांत कहता है कि इतना निकलना चाहिए थ्योरेटिकली।
लेकिन नहीं निकल रहा। और उन दोनों के बीच का जो अंतर आया हमने उसे डेलम कहा, और इसी डेलम को हमने मास डिफेक्ट कहा। समझ रहे हो डिफेक्ट क्यों है? डिफेक्ट आ गया यार, गड़बड़ी आ गई। यानी हम बोल रहे, जैसे एग्जाम्पल के लिए समझो कि हम बोल रहे कि निकलना चाहिए टोटल जो मास है वो तीस, तीस किलोग्राम निकलना चाहिए, ऐसे रफ बोल रहा हूं मैं, रफ। लेकिन ये निकल कितना रहा, सत्ताईस किलोग्राम ही निकल रहा। आप मेरी बात समझो, एक रफ एग्जाम्पल दे रहा हूं, यानी कि तीन किलोग्राम का मास डिफेक्ट आ गया। क्या आपको समझ में आ रही है मेरी बात? एक रफ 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 बोल रहा हूं मैं सिर्फ। अच्छा, अब लोगों के मन में फिर एक सवाल, अब उनके मन में सवाल यह है कि यार हमने गलती तो कुछ करी नहीं यार, इतनी मेहनत करी, प्रोटॉन का मास न्यूट्रॉन का मास जोड़ा, फिर आप बोल रहे नहीं जी गलत है। लोगों को बाद में जाकर एक बात पता चली, उन्हें पता चला कि ये जो प्रोटॉन्स हैं, जैसे मान लेते हैं एग्जाम्पल के दो प्रोटॉन है दो न्यूट्रॉन है, ठीक है, दो प्रोटॉन को मैंने व्हाइट कलर का बना दिया और दो न्यूट्रॉन्स को मैंने येलो कलर का बना दिया, ठीक है। इसका नाम मान लेते हैं हीलियम है, जिसका दो एटॉमिक नंबर और चार मास नंबर होता है। मास नंबर चार का मतलब क्या है, दो तो इसमें प्रोटॉन दिख ही रहे हैं, तो ऑब्वियसली दो न्यूट्रॉन भी हैं इसमें, जो मैंने नीचे दिखा दिए है, ठीक है ना। अब ये दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन जब न्यूक्लियस के अंदर रहते हैं ना, तो ये बहुत टाइटली हेल्ड रहते हैं। क्यों बोल रहा हूँ सर ऐसा? क्योंकि लोगों के मन में फिर एक सवाल आया। सवाल क्या था, उन्होंने बोला यार सर एक बार बताओ, प्रोटॉन जो होता है आप इतनी देर से कह रहे हैं प्लस चार्ज नहीं होता क्या इसमें? मैंने कहा होता है। बोले जो दूसरा प्रोटॉन इसका भाई है इसके पास नहीं होगा प्लस चार्ज? मैंने कहा होगा। बोले यार अब आप मतलब तेरहवें चैप्टर में प-, पहुंच गए तो मतलब पहले, पहले चैप्टर को भूल जाओगे आप? मैंने कहा कहना क्या चाहते हो? बोले कि आप भूल गए कि इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स पड़ेगा। मैंने कहा बात तो सही है, यानी प्लस प्लस को धक्का मारेगा, प्लस प्लस को धक्का मारेगा, यानी रिपल्सन। तो सर ये एक साथ बैठे कैसे हैं? सवाल ये है, ये प्लस प्लस बैठे कैसे हैं एक साथ? ये तो दोनों रिपेल कर रहे होंगे एक दूसरे को। हाँ यार ये तो बात सही है। तब हमें पता चला एक बात, हमें पता चला कि जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स नाम की एक चीज़ नेचर में होती है, जैसे ग्रेविटेशन नाम की फोर्स की एक चीज़ नेचर में होती है, एक न्यूक्लियर फोर्स भी एग्जिस्टेंस में होता है। पृथ्वी के मतलब प्रकृति के एक भयंकर फोर्सों में से सबसे भयंकर फोर्स है न्यूक्लियर फोर्स। न्यूक्लियर फोर्स का मतलब क्या होता है कि न्यूक्लियॉन्स के बीच में लगने वाला फोर्स। अब न्यूक्लियॉन्स कह रहा हूं मतलब क्या, प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में भी लग सकता है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बीच में लग सकता है और न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के बीच में भी लग सकता है। मैं कहना चाह रहा हूं प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में लग जाए, प्रोटॉन या न्यूट्रॉन के बीच में लग जाए, या फिर न्यूट्रॉन और न्यूट्रॉन के बीच में लग जाए, ठीक है। जैसे न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन ये दोनों के दोनों हो गए, ये न्यूट्रॉन हो गया और बाकी आपके पास प्रोटॉन हो गए। तो व्हाइट कलर से मैंने प्रोटॉन को रिप्रेजेंट कर दिया है और येलो कलर से मैंने न्यूट्रॉन को। ये तीनों ही केस में अमाउंट सेम रहेगा। अब समझते हैं कुछ बातें। सबसे पहली बात सर, प्रोटॉन और प्रोटॉन के बीच में क्या इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स वर्क करता है? बिल्कुल करता है सर।
क्योंकि प्लस प्लस है। क्या सर प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स वर्क करेगा? नहीं करेगा सर। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि प्रोटॉन तो चार्ज है लेकिन न्यूट्रॉन तो चार्ज ही नहीं है, और सिमिलरली इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इसमें भी काम नहीं करेगा, लेकिन इस ऊपर वाले में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स काम कर रहा है, ठीक है। और तीनों ही केस में जो एक फोर्स काम कर रहा है वो न्यूक्लियर फोर्स तो तीनों ही केस में काम करेगा, क्योंकि न्यूक्लियर फोर्स एक नई चीज आई, वो न्यूक्लियस में रहने वाले न्यू-, न्यूक्लियॉन्स के बीच में लगने वाला एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। बड़ी बात यह है, फोर्स का कौन सा टाइप है? अट्रैक्शन वाला, यानी अगर ये प्रोटॉन प्रोटॉन एक दूसरे को खींचेंगे, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन खींचेंगे, प्रोटॉन न्यूट्रॉन भी एक दूसरे को खींचेंगे, यानी रिपल्सिव नहीं अट्रैक्टिव नेचर का फोर्स है। तो सर एक बात बताओ, यहाँ पे तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी है और आप बोल रहे हो न्यूक्लियर फोर्स भी है, तो इन दोनों में जीतेगा कौन? क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक तो उसको बाहर करने की कोशिश कर रहा है प्लस प्लस को, और आप बोल रहे हो कि न्यूक्लियर फोर्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है। सर ऑब्वियसली न्यूक्लियस वाला फोर्स जीतेगा। क्यों? क्योंकि न्यूक्लियस वाला फोर्स बहुत भयंकर होता है। कैसे? जो न्यूक्लियर फोर्स होता है ना, न्यूक्लियर फोर्स मतलब न्यूक्लियॉन्स के बीच में लगता है जो फोर्स, न्यूक्लियॉन्स कौन कौन? प्रोटॉन न्यूट्रॉन। वो सर 10 की पावर 38 गुना करोगे ना अगर आप ग्रेविटेशनल फोर्स का, तब जाके, अब बताओ ग्रेविटेशनल फोर्स कितना भयंकर होता है, हमारी दुनिया को टिका रखा जिसने सूर्य के साथ, समझ रहे हो, वो है ग्रेविटेशनल फोर्स जिसके कारण सूर्य पृथ्वी घूम रही है, बाहर नहीं भाग जा रही अपनी कक्षा से, जिसके कारण सैटेलाइट पृथ्वी के चारों तरफ घूम रहा है, जिसके कारण चाँद पृथ्वी के चारों तरफ घूम रहा है, वो है ग्रेविटेशनल। उससे 10 की पावर 38 गुना ज्यादा बड़ा भयंकर ये फोर्स है न्यूक्लियर फोर्स। और लगभग लगभग 10 की पावर 2 गुना इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स तो वीकेस्ट फोर्स है, जबकि काम इतने भयंकर करता है फिर भी हम उसे वीकेस्ट कह रहे हैं। क्यों? क्योंकि न्यूक्लियर फोर्स ना इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से भी 10 की पावर 2 यानी 100 गुना भयंकर है। अब आप खुद समझ जाओ, प्रोटॉन अगर उसे खींच रहा है 1 न्यूटन से ना, बाहर को खींच धक्का मार रहा है ना, तो न्यूक्लियर फोर्स 100 न्यूटन से अंदर को खींच रहा है, समझ रहे हो आप, 100 गुना भयंकर है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि कौन जीत रहा है इनमें। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन बन जाएगा, इनमें से इनको ऑर्डर में देखो कौन वीकेस्ट कौन स्ट्रॉन्गेस्ट, तो ये है। ठीक है, ग्रेविटेशनल फोर्स में कितना भयंकर ज़्यादा बड़ा है आपको दिख रहा होगा। तो I think आपको ये छोटी सी बात समझ में आ चुकी है जो मैं आपको कहानी सुना रहा था इतनी देर से। अच्छा, तो मैं यहाँ क्या कह रहा था, मैं यहाँ ये कह रहा था कि ये प्रोटॉन्स हैं और ये आपके दोनों नीचे के येलो वाले न्यूट्रॉन्स हैं। अब जब मैं आपको कह रहा हूँ कि यार ये बंधे हैं आपस में, किस फोर्स से बंधे हैं सर? इस फोर्स का नाम है न्यूक्लियर फोर्स। इस न्यूक्लियर फोर्स की खास बात क्या है कि एक शॉर्ट रेंज फोर्स है। शॉर्ट रेंज मतलब बहुत कम डिस्टेंसेस पर ये वर्क करता है। जब दोनों के बीच का डिस्टेंस बहुत ज़्यादा कम हो जाए फर्मी मीटर के अराउंड, तब ये वर्क करता है। और जैसे जैसे न्यूक्लियॉन्स आपस में दूर दूर होने लग जाते हैं, ये वर्क करना बंद कर जाता है, यानी कमज़ोर होने लग जाता है। समझ में आ रही है? अभी ग्राफ वगैरह दिखाऊंगा इन सब चीज़ों के, चिंता की कोई बात नहीं है, ठीक है। शॉर्ट रेंज फोर्स होता है, एक बात आपको ये समझ में आ गई। मास डिफेक्ट कैसे, अब क्या हुआ, अब सोचो सर, ये प्रोटॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन ये गुट बना के अपने अंदर बैठे हुए हैं। अब इन दोनों को ये चारों के चारों जब अगर अंदर बैठे हुए हैं, ये चारों के चारों मिल के बैठे हुए हैं, तो ये इनके मिल के बैठने में यानी कोई एनर्जी वर्क कर रही है जिसने इनको चिपका के रख रखा है, जिस एनर्जी ने इनको चिपका के रख रखा है, क्योंकि ये सब भाग जाना चाहते हैं। यानी उस एनर्जी के लिए मैं छोटी सी बात बता रहा हूँ, उसी एनर्जी को कहते हैं बाइंडिंग एनर्जी, जो पीछे लिखा हुआ मैंने न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी। अब वो एनर्जी आई कहाँ से? वो एनर्जी जो ये मास में डिफेक्ट आया, इसी डिफेक्टिव मास से कन्वर्ट हुई है। अब मैं पूरी स्टोरी को एक बार फेयर काम करके समझा देता हूँ आपको क्या क्या कहानी में हुआ है। देखो इधर सारी की सारी बात हो गई। मास डिफेक्ट तो ऑलरेडी हमें समझ में आ गया कि जो हम सोच रहे हैं थ्योरेटिकली कि मास होना चाहिए उतना नहीं है, उससे कुछ कम है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मैं लिख लेता हूँ, हमने सोचा थ्योरेटिकली, हमने सोचा कि मास दस आएगा, लेकिन मास आया सेवन। ये हमारा प्रैक्टिकली आया, ये ये एकदम सही बात है, गलत नहीं है। तो इनका जो डिफरेंस यानी कि जो तीन आया, ये तीन मास निकला, इसको हमने कहा मास में आया हुआ डिफेक्ट। अब ये मास डिफेक्ट से हुआ क्या, इस मास डिफेक्ट के कोरस्पॉन्डिंग जो एनर्जी आएगी, क्योंकि इसका मास अगर तीन है तो तीन C square, M C square energy बनेगी ना। ये तीन सी स्क्वायर एनर्जी, इसे हम एम सी स्क्वायर एनर्जी से निकाल रहे हैं, ये एनर्जी ही वो एनर्जी है जो उनको बांधे रखने के काम आ रही है न्यूक्लियॉन्स को, ठीक है ना। तो आप शायद समझ चुके होंगे कि जब भी हमारे न्यूक्लियॉन्स यहाँ पर ऐसे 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 बंधे हैं, अब देखो मुझे एकदम समझ में आ गया कैसे समझाना है इस चीज़ को, मुझे एकदम समझ में आ गया। देखो बहुत बढ़िया प्रणव, बहुत अच्छा एग्जाम्पल सोचा आपने। देखो मैं बताता हूँ मुझे कैसे समझ में आया, ठीक है। देखना जरा, इस इन सबके पास ना अपने अपने में कुछ एक एनर्जी है, हर एक मास से एसोसिएटेड एनर्जी है कुछ ना कुछ, क्योंकि हर एक प्रोटॉन का अपना अपना मास है और उससे हम उसकी निकाल दे रहे हैं कि उसका टोटल मास निकाल रहे हैं। जैसे इस प्रोटॉन का मास दस है, दस यूनिट कह दो, ठीक है, आ, दस, आप बुरा तो नहीं मानोगे यार, एक, एक ही यूनिट कहता हूँ, चलो एक ही यूनिट कहता हूँ, एक यूनिट मतलब एक प्रोटॉन का मास, इसका भी कितना है एक यूनिट है, इसका भी कितना है एक यूनिट है, इसका भी कितना है एक यूनिट। सम, समझना बात को। अब टोटल कितना होना चाहिए था, चार यूनिट ना, चार यूनिट है नहीं, ये बताएं कितने हैं, तीन यूनिट मान लो, मोटा मोटा मान लो तीन यूनिट, मैं सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूँ। सर वो एक यूनिट कहाँ चले गया, मैं ये नहीं कह रहा कि एग्जैक्टली एक ही जाएगा, मैं बोल रहा हूँ कुछ कम हो गया। होना कितना चाहिए था, एक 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 सबका मास है, चारों मास मिलेंगे तो एक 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 को चार बार जोड़ोगे कितना होगा, चार ही तो होता है कैलकुलेशन, लेकिन चार हो नहीं रहा ना, दिक्कत ये हो रही है, जब वो जुड़ जा रहे हैं मास कम हो जा रहा, वो मास जाकर रहा। सर ये इनको बीच में ही जो फेविकॉल का आपने जोड़ दे रखा है ये फ्री में मिला क्या आपने? वो मास को खर्च किया उसने, वो दुकान में गया वहाँ की E is equal to M C square की, उसने ले भाई पकड़ मेरा मास थोड़ा बहुत और उसके बदले मुझे कुछ और दे दे यार, जोड़ने के लिए चाहिए। बस समझ में आ गई बात आपको, बस इतनी सी बात है, अब मेरे ख्याल से समझ में आ गया, ठीक है। तो अगर मैं एग्जाम्पल को अगर आप थोड़ा समझ पा रहे होंगे, मैं इसको थोड़ा सा ठीक ठाक कर दूं फिर उसके हम आगे बढ़ रहे हैं। मान लेते हैं एग्जाम्पल के लिए थ्री पॉइंट फाइव यूनिट मास बन रहा है इनका। तो अब सवाल ये कि 0.5 मास का जो डिफेक्ट आया, क्योंकि मास डिफेक्ट कितना आया, टोटल मास जो आपका थ्योरेटिकली था, लेकिन एक्सपेरिमेंटली कितना मिला 3.5, यानी 0.5 का क्या आया, मास डिफेक्ट आया। अब सवाल यह कि मास डिफेक्ट ने क्या किया सर, मास डिफेक्ट क्या एनर्जी की दुकान में उससे बोला कि मुझे ना E is equal to M C square वाले फॉर्मूले से जितना मेरा डिफेक्ट है, जितना मेरे पास छोटा मोटा मास मैं दे रहा हूँ आपको, उसके बदले मुझे कुछ एनर्जी दे दो, और उस एनर्जी के थ्रू ये आपस में बाइंडेड है। बहुत बढ़िया एग्जाम्पल, मुझे लगता है अब शायद समझ में आ गया होगा, अब आ गया होगा शायद समझ में। तो न्यूक्लियॉन्स जब अलग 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 बैठे हैं तो उनका मास कुछ है, और हम सोच रहे हैं कि सबको जोड़ेंगे तो टोटल मास न्यूक्लियॉन्स का आ जाएगा, लेकिन आ नहीं रहा। कुछ ना कुछ डिफेक्ट जो आ रहा है वो डिफेक्ट ही काम कर रहा है बाइंडिंग एनर्जी बनाने का। ठीक है, अब समझ में आ गया, बहुत अच्छा। अब यार अब तो मैंने प्लीज़ ज़रा बता देना मुझे, हाँ, मुझे लगता है अब समझ में आ गया, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। अब हमें समझ में आ चुका है कि न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी समझ में आ गई अब क्या है। अब क्योंकि ना, अब जैसे अगर मान लिया हमें कोई कह रहा है, देखो समझो, अब एक और बात समझने की आ गई, हाँ अच्छा है यार, इंटरेस्टिंग है। ठीक है, ये चार न्यूक्लियॉन्स एग्जाम्पल के लिए मैंने कहा कि जैसे हीलियम है, एग्जाम्पल के लिए हीलियम के चार न्यूक्लियॉन्स होते हैं। मुझे मन कर रहा है इन चारों को अलग अलग तोड़ने का, तो मैं क्या कहूँगा कि मुझे इसके न्यूक्लियॉन्स को अलग अलग करना है, डिसइंटीग्रेट करना है। कितनी एनर्जी चाहिए होगी, उसी एनर्जी को हम कहते हैं न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी। आप समझ गए, न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी किसे कहना है, जो रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ एनर्जी जो हमें चाहिए किसी न्यूक्लियॉन्स को पृथक करने के लिए, अलग करने के लिए, तोड़ने के लिए, उसी को हम कहते हैं न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी। कैसे निकालते हैं सर? सर कुछ भी तो नहीं है, न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी कुछ और नहीं है बल्कि हमेशा याद रखो डेल एम सी स्क्वायर है। क्यों है वो? क्योंकि ये mass defect into C square है। अगर आप कहानी को पीछे से जोड़ोगे आपको एकदम कहानी क्लियर हो जाएगी। कैसे क्लियर होगी? क्योंकि सर हम सोच रहे थे कि जो भी आपके ये है मास ऑफ प्रोटॉन है, इवन जो मास ऑफ न्यूट्रॉन है, हम तो सोच रहे थे कि जैसे ना टोटल मास ऑफ प्रोटॉन और टोटल मास ऑफ न्यूट्रॉन समझ रहे होंगे आप, हाँ, ये टोटल जितने प्रोटॉन्स हैं उनका मास, ये जो टोटल न्यूट्रॉन्स हैं उनका मास, दोनों। लेकिन ये एक्चुअली आता नहीं है, इसमें से हम, हमें जो एक्सपेरिमेंटली रिजल्ट मिलता है वही रिजल्ट होता है डेल एम के इक्वल। ठीक है, यानी जो मास में आई कमी है वही कमी इनको जोड़ने के लिए काम आ रही है। यानी कल को मेरे से कोई कहे कि इसको कितनी एनर्जी ने जोड़ा है, मैं कहूँगा इतनी एनर्जी ने जोड़ा है। अगर आप खुद सोचो मैं इतनी ही एनर्जी फेंक दूँ इसके ऊपर अगर 0.5 सी स्क्वायर की, तो अभी टूटेगा नहीं टूटेगा, क्योंकि उतनी एनर्जी से बंधा हुआ है वो। बहुत क्लियर समझ में आ गया। मैं एक बार हल्का सा देख रहा हूँ हमारा सिस्टम वगैरह चल रहा है कि बस मैं हवा में ही लगा हुआ बोलने में बातचीत करने में चल रहा, सब कुछ चल रहा। ठीक है, बहुत अच्छा, इतना समझ में आ गया न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी समझ में। अब एक कहानी और, इसी में एक एक्स्ट्रा टर्म, बहुत इंटरेस्टिंग टर्म जुड़ता, जुड़ा है, जुड़ता है जिसका नाम है न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी पर, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन्स। क्या है सर ये? अच्छा एक बात बताओ, एक बात मैं हमेशा क्वेश्चन पूछता हूँ जब मैं बच्चों को थर्मोडायनेमिक्स में कार्नॉट इंजन पढ़ाता हूँ, तब भी मैं अक्सर पूछता हूँ एक छोटा सा क्वेश्चन, आप मुझे एक बात बता दो, एक बच्चे के 40 नंबर आए, एक बच्चे के 60 नंबर आए, कौन सा बच्चा ज़्यादा एफिशिएंट है?
वैसे तो माना कि हम बच्चे को उसके नंबरों के आधार पर नहीं तोलते, लेकिन फिर भी मैं पूछ रहा हूँ, एक बच्चा 40 नंबर लाता है, एक बच्चा 60 नंबर, मैं बोलता हूँ आप ही कौन से नंबर लाना पसंद करोगे, 40 या 60? आप ऐसे अक्सर मुझे बच्चे जब सामने रहते हैं मेरे, वो कहते हैं सर 60 नंबर लाना पसंद करेंगे हम। मैं कहता हूँ गड़बड़ी में हो आप, क्योंकि ये 50 में से ला रहा, ये 100 में से ला रहा। अब आप बताओ आप कौन से लाना पसंद करोगे? सर 50 में से 40 ठीक है यार, साठ, 100 में से 60 ठीक नहीं लग रहे। हाँ सही कह रहे हैं आप, 50 में से 40 ज़्यादा बेटर है। इसका मतलब क्या देखा? इसका मतलब सर सिर्फ और सिर्फ आउटपुट मैटर नहीं करता, मैटर ये भी करता है कि इनपुट क्या है, मैटर ये करता है कि इनपुट क्या था, ठीक है ना। हाँ, तो ये भी मैटर करता है। इसीलिए, इसीलिए मैं यहाँ पर क्वेश्चन को लाया, क्योंकि हमारा टॉपिक इसी पर बेस्ड है। अब कोई मेरे से कह रहा, ध्यान से सुनने की हो रही है, कोई मेरे से कह रहा सर मुझे ना किसी, आ, न्यूक्लियॉन्स को तोड़ने में, अलग-अलग करने में, समझ रहे हो, सारे न्यूक्लियॉन्स चिपके पड़े हुए हैं, सर मुझे ना सारे न्यूक्लियॉन्स को तोड़ने के लिए, एग्जांपल के लिए जूल कह दे रहा हूँ, जूल वूल में नहीं चलती यहाँ बातें, इलेक्ट्रॉन वोल्ट वगैरह में, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चलती है, ठीक है, मैं एग्जाम्पल के लिए जूल कह दे रहा हूँ। तो ऐसे कोई कह रहा है सर मुझे ना 60 जूल एनर्जी चल रही है न्यूक्लियॉन को तोड़ने में, एग्जाम्पल के लिए। एक कह रहा है सर मुझे ना, मुझे ना सर 80 जूल एनर्जी लग रही है न्यूक्लियॉन को तोड़ने में। अब आप बताओ कि इनमें से कौन सा जो न्यूक्लियस है वो टाइटली बाउंड है, वो कौन सा न्यूक्लियस टाइटली बाउंड है, आप मुझे बताओ। आप क्या मुझे बता सकते हैं कौन सा टाइटली बाउंड है? आप देखो ना मेरी बात समझो। अब आप जनरल क्वेश्चन क्या आएगा सर, जिसमें ज़्यादा एनर्जी तोड़ने के लिए लग रही है इसका मतलब ज़्यादा तेजी से बंधा हुआ, यही तो आएगा मन में सवाल। बिल्कुल सही सवाल जवाब है आपका, लेकिन आप खुद सोचो, एक न्यू, ये वाला जो न्यू, ये वाला जो, अ, न्यूक्लियस है, इसमें आपके पास सिर्फ 70, इसमें सिर्फ आपके पास 70 न्यूक्लियॉन्स थे जिन्हें तोड़ना था, इसमें 200 न्यूक्लियॉन्स थे जिन्हें तोड़ना था। क्लियर नहीं बन पाया? ऐसा करते हैं, थोड़ा सा डेटा को करेक्ट करने के लिए इसको ऐसा कर देते हैं, 100 कर देते हैं, ठीक है, ताकि कैलकुलेशन ठीक ठाक लगे। अब आप सोचो एक बार, 100 न्यूक्लियॉन को तोड़ने के लिए इसे 60 जूल एनर्जी की जरूरत पड़ रही है। अगर मैं इन दोनों को इक्विवेलेंट बनाना चाहूं तो मैं क्या कह सकता हूं, मैं कह सकता हूं सर ये वाले को हम थोड़ा काट फीट ले तो ये 40/100 आएगा अगर हम देखने के पे आए। अब आप कंपैरिजन करने की कोशिश करो, क्योंकि अब ये दोनों के दोनों इक्विवेलेंट हो पाए, कंपैरिजन करने के लायक बन पाए। पहले वाले केस में हमें लग रहा था कि 80 जूल एनर्जी की जरूरत पड़ रही है, एक को 60 जूल, तो डेटा हटाओ, साइड में देख के बात करो। सर 80 जूल एक को तोड़ने के लिए लग रही है, यानी ज़्यादा एनर्जी की जरूरत है सर, इसका मतलब ये ज़्यादा, यानी कि इसको देख के, शकल से देख के तो ये लग रहा कि ये ज़्यादा मजबूत है। मुझे तो भैया यही लग रहा, आपका मुझे पता नहीं, मुझे लग रहा है ज़्यादा मजबूत है, क्योंकि मैं नीचे ऊपर कुछ नहीं देख रहा, मैं सिर्फ देख रहा हूँ अभी 60 और 80 को। मुझे लगा कि इसको तोड़ने के लिए 80 जूल एनर्जी की जरूरत है, इसको तोड़ने के लिए 60 जूल एनर्जी की जरूरत है। सर 80 जूल तो बहुत होता है, इसका मतलब ज़्यादा तेजी से बंधा हुआ। अब नीचे आके रियलिटी देखो, रियलिटी क्या पता चल रही है कि ये 60 जूल में 100 को तोड़ दे रहा है, इसको 40 जूल में 100 को तोड़ दे रहा है। हाँ बताओ कौन सा मजबूत है, कौन सा मजबूत है? सर ये वाला, ये वाला ज़्यादा मजबूत है, ये वाला ज़्यादा मजबूत है।
क्योंकि हमें इसमें 100 न्यूक्लियंस को तोड़ने के लिए 60 जूल एनर्जी देनी पड़ रही है। यहाँ पे वही 100 चालीस रुपए में, ऐसे समझो कोई चीज़ है 100, किसी चीज़ को लेने के लिए हमें 60 रुपए देने पड़ रहे हैं और यहाँ पे उसी चीज़ को लेने के लिए हमें 40 रुपए देने पड़ रहे हैं। 40 रुपए हमारी जेब से खर्च हो रहे हैं। आपकी जेब से कहाँ पे ज़्यादा खर्चा हो रहा है सर? 60 जूल में ज़्यादा खर्चा हो रहा है, ऑब्वियस है, यानी ज़्यादा मजबूती से मत दबा। आप एक बार अपने उससे समझो, मैंने एक एग्जाम्पल लेकर समझा दिया आपको। क्या कहना चाह रहा, कहने का मतलब यह है कि सिर्फ ये मायने नहीं रख रहा कि आप कितनी बाइंडिंग एनर्जी आपकी है, ये भी तो मायने रख रहा है कि कितने न्यूक्लियॉन्स टूट जा रहे हैं, कितना काम हो जा रहा है आपका। आप समझ रहे हो मेरी बात? आप मेरी बात समझ रहे हो? मुझे एक एग्जाम्पल बढ़िया सा याद आ रहा है, है ना। मैं टमाटर लेने गया दुकान में, अब मुझे कोई कह रहा कि यार भाई पचास रुपये किलो, पचास रुपये किलो, पचास रुपये किलो टमाटर बिक रहे हैं, पचास रुपये किलो, पचास रुपये किलो, पचास रुपये किलो। एक कह रहा चालीस रुपये का, चालीस रुपये किलो, एक कह रहा चालीस रुपये का आधा किलो, चालीस रुपये का आधा किलो, समझ रहे हो, चालीस रुपये का आधा किलो, आधा किलो। मैं सिर्फ रुपयों को देखूं तो मैं बोलूँगा चालीस रुपये का आधा किलो यार, और वो पचास रुपये किलो। मुझे अगर कोई समझ ना हो मैं किसके पास जाऊँगा? मुझे तो लगता है मैं चालीस रुपये का आधा किलो लेके आ जाऊँगा। अगर मुझे किलो की समझ नहीं है तो मैं क्या देखूंगा? मैं बोलूँगा अमाउंट जहाँ कम लेगा वहाँ खर्चा कम करूँगा। लेकिन क्या आपको लगता है फ़ायदे का सौदा है? नहीं सर, क्योंकि जब ये कह रहा है चालीस रुपये का आधा किलो, ये कहना चाह रहा है अस्सी रुपये किलो, खर्चा मेरा ज़्यादा यहाँ पर है। लेकिन अगर मैं एक तरफा सोचने पर आ जाऊँ, मैं प्रति किलोग्राम के हिसाब से ना सोचूं, अगर मैं सिर्फ ये सोचूं कि पचास रुपये लग रहे हैं, एक जगह चालीस रुपये लग रहे हैं, तो फिर तो मैं ऑब्वियसली चालीस रुपये का लेके आऊँगा सामान। लेकिन क्या मुझे सामान मिल पाएगा? क्या मैं मान पाऊंगा कि मैंने फ़ायदे का सौदा किया? नहीं मान। एग्जैक्ट चीज़ यहाँ पे लागू हो रही है, एग्जैक्ट। क्या कहना चाहते हो सर? हम यही कहना चाहते हैं, हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि हम एनर्जी कम दे रहे ज़्यादा दे रहे, प्रति एक न्यूक्लियॉन को तोड़ने में कितनी एनर्जी लग रही है ये इंपॉर्टेंट है। वो एक पैरामीटर सेट हो गया। तभी तो हम बोलते हैं कितनी परसेंट आई, बच्चे से पूछते हैं, ये नहीं पूछते कितने नंबर आए, परसेंट पूछते हैं अक्सर। कारण ही है क्योंकि परसेंट पूछ के जब वो कहेगा सिक्सटी तो ये ऑब्वियस हो जाता है, सिक्सटी परसेंट ऑब्वियस हो जाता है कि हंड्रेड से बात कर रहा, ऑब्वियस हो जाता है हंड्रेड में से बात कर रहा है ना। कई बार बच्चे मुझे कहते हैं सर physics में ना, सर physics में ना, physics में नंबर कम आए, कितने आए सर? सिक्सटी नंबर आ रहे हैं। अब आम बच्चा तो बाहर वाला सोचेगा यार सिक्सटी या सौ में से यार कम ही है, लेकिन नहीं, वो तो सत्तर में से साठ की बात कर रहा, समझ रहे हो? आउटपुट इस कदर मैटर करता है। तो बस वही चीज़ लोगों ने यहाँ पर ढूंढी। उन्होंने बोला भैया हम ना इन चक्करों में, जैसे हमने परसेंट वाला हिसाब किताब बना रखा है, जैसे हमने किलो वाला प्रति किलो का हिसाब बना रखा है, ऐसी प्रति पे बात करते हैं ना कि प्रति इसमें कितनी एनर्जी लग रही है, तो प्रति किसमें, प्रति न्यूक्लियॉन को तोड़ने में। अब फिट हो जाएगा मामला। इसलिए लोगों ने ग्राफ किसका बनाया, मास नंबर का बनाया, बाइंडिंग एनर्जी किसके साथ, पर न्यूक्लियॉन, है ना। सिर्फ बाइंडिंग एनर्जी नहीं, बाइंडिंग एनर्जी प्रति न्यूक्लियॉन, यानी एक न्यूक्लियॉन को तोड़ने में कितनी एनर्जी लग रही है।
उसी का ग्राफ है। अब आप समझ रहे होंगे। तो अब इस ग्राफ पे थोड़ा सा डिस्कशन करके आगे बढ़ रहे हैं, बहुत अच्छा हम चल रहे हैं अभी तक मेरे ख्याल से, ठीक है। अब देखो ये ग्राफ बहुत बढ़िया सा आपके सामने बना हुआ है, एग्जाम में क्वेश्चन आया था इसका, अगर आप ट्वेल्थ की तैयारी कर रहे हैं, और अदरवाइज इसमें से क्वेश्चन बनते हैं, एमसीक्यू वगैरह अच्छे से बन सकते हैं। देखो इस ग्राफ को ऑब्जर्व करोगे तो ये क्या-क्या क्वेश्चन बनेंगे वो बताऊंगा अभी। देखो मास नंबर ये चल रहा है, मास नंबर, मास नंबर मतलब नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स। इसमें कौन-कौन आ गया सर? प्रोटॉन के नंबर और न्यूट्रॉन के नंबर का जोड़, ठीक है। जैसे 25, 50, 75, 100, ये बढ़ रहा है। देखो ये क्या आ गया, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन किसमें है, mega electron volt. Mega electron मतलब 10 की पावर 6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट में देखिए, हैवी अमाउंट होता है। अब दिख रहा होगा आपको, ये बता रहा है हाइड्रोजन 2, यानी हाइड्रोजन का बेसिकली ये, अ, अभी मैंने आइसोटोप वगैरह शायद आपको पढ़ाई नहीं भी पढ़ा दूंगा। हाइड्रोजन का आइसोटोप है, ड्यूटेरियम कहते हैं इसे, इसे ट्राइटियम कहते हैं, ये लिथियम है, ये हीलियम है। देखो हीलियम में एक शार्प आया आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे भी आपको एक शार्पनेस कार्बन में दिख रही होगी, ऑक्सीजन में भी क-, का-, शार्पनेस दिख रही होगी ये आपको। तो 4 में, 12 में, 16 में, 8 में, इनमें शार्पनेस दिख रही है। मोटा मोटा बात समझो होना क्या हाल है। अगर आपको कोई बोले कि आप मास नंबर जैसे जैसे बढ़ा रहे हो, नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स जैसे जैसे बढ़ रहे हैं, वैसे वैसे आपकी उनको तोड़ने में, प्रति न्यूक्लियॉन को तोड़ने में एनर्जी भी बढ़ रही है। आप देखो प्लीज, बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, एक लिमिट तक आकर बढ़ रही है, इस पर्टिकुलर जगह तक मैक्सिमम है। अगर आप इसको गौर करो तो यहाँ पर जो नंबर आया वो है 56। अब सुनो कहानी शुरू हो गई है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ध्यान से सुनना। यानी जब आप मास नंबर 56 पे पहुंचते हो, जो फेरिक का होता है यानी लोहे का होता है, आयरन का होता है, उस पर मैक्सिमम, ये क्वेश्चन बन गया जनरल नॉलेज का कि किसकी मैक्सिमम जो न्यूक्लियर, ये न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन किसकी होती है सर? फेरिक की होती है, 8.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, वोल्ट के लगभग करीब करीब, यानी 8.7 समथिंग होती है, लेकिन आप उसे 8.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी क्या कि फेरिक की जो न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी जो होती है पर न्यूक्लियॉन्स वो हो रही है 8.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। किसके लिए? फेरिक के लिए। यानी क्या, फेरिक यानी कि आयरन, जिसका एटॉमिक नंबर होता है 26 और जिसका मास नंबर होता है 56, ठीक है। यानी क्या, यानी सर इसमें ना 56 प्रोटॉन न्यूट्रॉनों का सम, मतलब कुछ प्रोटॉन है कुछ न्यूट्रॉन है, इन 26 प्रोटॉन है और बाकी बचे कितने, 20, बाकी बचे 30 न्यूट्रॉन्स है। ये सब के सब जो मिलकर अगर आपको एक एक करके इनके टुकड़े कर देने हैं तो आपको प्रति एक न्यूक्लियॉन को अलग करने के लिए 8.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी की जरूरत पड़ती है, जो कि बहुत हैवी अमाउंट है। इतना हैवी है कि पूरी पीरियोडिक टेबल में सबसे ज्यादा हैवी यही है, सबसे ज्यादा कठिन पूरी पीरियोडिक टेबल में तोड़ना फेरिक को है। अगर हम सिर्फ बाइंडिंग एनर्जी के आधार पर चलते हैं तब तो हम क्या करते हैं, ऑब्वियसली हम सबसे लास्ट वाले को बोलते हैं, अगर हम सिर्फ बाइंडिंग एनर्जी पर चलते तो हम क्या बोलते हैं, जिसका मास नंबर ज़्यादा उसको तोड़ना मुश्किल, हम यही कहते हैं सबसे ज़्यादा मास नंबर। लेकिन यहाँ वो बात नहीं हो रही, यहाँ प्रति एक को तोड़ने की बात हो रही है, प्रति एक को। तो फेरिक में प्रति एक न्यूक्लियॉन को तोड़ने के लिए आपको सबसे ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। क्वेश्चन याद कर लो, 8.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अच्छा, ऑब्जर्वेशन की चीज़ें सुनो अब। ऑब्जर्वेशन की चीज़ें ये हैं कि हमारा ग्राफ बोलता है शुरुआत में, शुरुआत में बोलता है कि आप जैसे जैसे मास नंबर बताओ, बना, बढ़ाओगे आपकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन भी बढ़ेगी, ठीक है। लेकिन करामात तब होती है जब हम ये इसके आगे की बात करते हैं। अब आप इसके आगे जब बढ़ते हो तो बाइंडिंग एनर्जी आपकी घट रही है पर न्यूक्लियॉन में, यानी आगे के जो न्यूक्लियॉन्स है उनको पर न्यूक्लियॉन्स को तोड़ना आसान है। इवन यूरेनियम पे अगर आप फोकस करें, 235 यूरेनियम जिसका मास नंबर होता है, आपने सुना भी होगा यूरेनियम में, आपने अक्सर रेडियो एक्टिव एलिमेंट में नाम यूरेनियम का सुना होगा। यानी क्या कहना चाह रहे हैं, यानी रेडियम यूरेनियम को तोड़ना आसान है बाबूजी, यूरेनियम को तोड़ना आसान है, भले ही उसमें बहुत सारे न्यूक्लियॉन्स हैं, भले ही यूरेनियम, यूरेनियम में बहुत सारे न्यूक्लियॉन्स हैं, बहुत सारे मतलब 236, फेरिक बेचारे में तो सिर्फ 56 ही है, लेकिन तोड़ना मुश्किल किसे है, प्रति एक में तोड़ना मुश्किल किसको पड़ जाएगा आपको, फेरिक को। यूरेनियम आसानी से टूट जाएगा क्योंकि उसके लिए कंपैरेटिवली कम एनर्जी की जरूरत है। यहाँ 8 पॉइंट समथिंग है, यहाँ छः सात पॉइंट समथिंग है मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। आपको लग एक यूनिट का फर्क रहा होगा, एक यूनिट का फर्क नहीं है, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की बात चल रही है, इसलिए 10 की पावर 6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फर्क पड़ जा रहा है। समझ रहे हो मेरी बात को, समझ रहे हो? अच्छा, अब मैं यहीं से आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बता देता हूँ, फिर हम आगे बढ़ रहे हैं ताकि आपको ना समझ में आ जाए, ठीक है। मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, देखो यहीं से एक हल्का सा मैं कॉन्सेप्ट टच कर देता हूँ जिसे कहते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन और न्यूक्लियर फिजन की बात हम बाद में ही पढ़ेंगे, हल्का सा टच कर देता हूँ क्योंकि अभी बात आ रही है। आपको एक बात बताओ, क्या आपको लग रहा है कि ये पर्टिकुलर दायरा जो है ये एक ऐसा दायरा बन चुका है जो स्टेबल है? स्टेबल क्यों सर? क्योंकि इसे तोड़ना मुश्किल है ना यार, स्टेबल ही तो कहोगे इसे, फिर स्टेबल ही तो कहोगे क्योंकि ज़्यादा एनर्जी से बाइंडेड है। इसका मतलब क्या समझ में आ रहा है? इसका मतलब सर ये समझ में आ पा रहा है कि जो शुरुआत के एलिमेंट्स हैं, जिस शुरुआत के एलिमेंट्स हैं, ये भी ज़्यादा स्टेबल नहीं है। अगर मैं एक बार कहने पे आ जाऊं अगर अपने पे, तो मैं कहूँगा कि ये अनस्टेबल है। अगर मैं कहने पे आ जाऊं तो मैं ये कहूँगा कि ये भी अनस्टेबल है। अगर आप थोड़ा मोटा मोटा ऑब्जर्व कर पाओगे, ये जो बीच के लोग हैं ये मैक्सिमम स्टेबल है, जिनकी एनर्जी 8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ऊपर जा रही है, इस लाइन से ऊपर जा रही है, ये बीच के लोग हैं, इंटरमीडिएट। यानी क्या? यानी ना तो बहुत हैवी एलिमेंट ना तो बहुत हल्के एलिमेंट स्टेबल है। कौन है स्टेबल? बीच के एलिमेंट, इंटरमीडिएट एलिमेंट स्टेबल है। और यहीं से जन्म होता है न्यूक्लियर फ्यूजन और फ्यूजन का। क्यों? क्योंकि सर हल्के एलिमेंट मिल करके कोशिश करते हैं कि हम बीच वाली रेंज में आ जाएं। क्यों? स्टेबल हो जाएंगे।
इसलिए इनमें होता है फ्यूजन, फ्यूज हो जाते हैं, समझ रहे हो। छोटे छोटे हल्के हल्के एलिमेंट आपस में मिल मिल के मिल मिल के अपने को भारी बनाने की कोशिश करता है। बहुत भारी नहीं हो जाएंगे, कितने होंगे, इतने ही भारी हो पाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा इंटरमीडिएट लेवल में आ जाएंगे, स्टेबल हो जाएंगे। और भारी भारी एलिमेंट बोलेंगे यार भाई भारी होके कोई फायदा नहीं है, टुकड़े करो अपने, फ्रेगमेंटेशन। यहाँ पर टुकड़े होंगे और टुकड़े टुकड़े जब होंगे तो वो हल्के हल्के दो टुकड़े हो जाएंगे, जैसे यूरेनियम के दो टुकड़े हो जाएंगे मान लेते हैं। अब वो दोनों टुकड़े इस, इस रेंज में आके फंसेंगे और यानी स्टेबल हो गए, इसे कहते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन। हल्का सा बताया मैंने, आगे मैंने टॉपिक रखा हुआ है इसके लिए, मैंने अभी बता दिया, बात चली थी तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि क्यों न्यूक्लियर फ्यूजन और क्यों न्यूक्लियर फ्यूजन होता है। और दोनों में ही एनर्जी रिलीज होती है और उस दोनों एनर्जी रिलीज का हम फायदा उठाते हैं, रेडियो एक्टिव फायदा उठाते हैं, ठीक है। I think आपको समझ में आया। तो feature, feature of the plots, क्या क्या फीचर है उसके, देखो सबसे पहली बात, the binding energy per nucleon is practically constant, that is practically independent of the atomic number for nuclear middle class. ये सिर्फ थर्टी, आ, अगर आप देखो ना यहाँ से लेके लगभग लगभग यहाँ से लेके ये वाला जो दायरा है ये थर्टी का है। ये बोलना चाह रहे हैं कि इस पर्टिकुलर इलाके से लेके अगर आप ऑब्जर्व करो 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 लगभग यहाँ तक ये कांस्टेंट रहती है। कांस्टेंट क्यों? क्योंकि एट के ऊपर लगभग ये एवरेज लोगे तो eight mega electron volt average आ रहा है इन सबका, यानी कह रहा है इस रेंज में प्रैक्टिकली कौन है, इसलिए वो सबके सब टूट फूट के यहाँ आना चाह रहे हैं। यानी ये चाह रहे हैं कि हम इस रेंज में घुस जाएं, ये छोटे वाले चाह रहे हैं हम इस रेंज में घुस जाएं, ये फ्यूजन करा रहे हैं, ये फ्यूजन करा रहे हैं। तो पहली बात उसने सिर्फ इतनी कही, ज़्यादा बड़ी भयंकर बात नहीं है। मैंने दूसरी बात बता दी आपको, मैक्सिमम किसकी होती है, फेरिक की होती है, बता दिया मैंने आपको। ये भी मैंने आपको बता दिया कि तीस से नीचे आओगे हल्के एलिमेंट है, ये भी अनस्टेबल है। एक सौ सत्तर से ऊपर जाओगे, मास नंबर बोल रहा हूँ, एटॉमिक नंबर नहीं, प्लीज़ मास नंबर, एक सौ सत्तर से ऊपर जाओगे बेचारे ये भी ऐसी हल्के फुल्के स्टेबल है, यानी यानी ज़्यादा हैवी एलिमेंट हो गए तो भी वो अनस्टेबल है, कम है, कम हल्के हो गए मतलब हल्के हो गए तो भी वो अनस्टेबल है, जो बीच के लोग हैं ये स्टेबल हैं, इसीलिए यहाँ से न्यूक्लियर फ्यूजन और वहाँ से न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, ठीक है। अच्छा, न्यूक्लियर फोर्स मैं बता चुका हूँ आपको कि एक शॉर्ट रेंज फोर्स होता है, न्यूक्लियॉन्स के बीच में लगता है, it is independent from the charge. आप ये नहीं कहोगे कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बीच में नहीं लग सकता, बिल्कुल लगेगा, उसको कोई मतलब नहीं है कि ये चार्ज रखता नहीं रखता, भेदभाव नहीं करता कोई। आगे बढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये ग्राफ, बहुत इंपॉर्टेंट। आप देखो क्वेश्चन कैसा आता है एग्जाम में, इस पर ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, पढ़ लो क्वेश्चन को ध्यान से, हम्म, एक बार पढ़ लेते हैं। देखो सबसे पहले तो कॉन्सेप्ट समझ लो पोटेंशियल एनर्जी का। पोटेंशियल एनर्जी का एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, उसके बाद बात करते हैं। देखो पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट क्या होता है ना my dear, potential energy positive भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है। आप ये समझो कि जब किसी दो एलिमेंट के बीच में पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव है तो इसका एक ही मतलब है कि उनके बीच में अट्रैक्टिव फोर्स वर्क कर रहे हैं। आप पोटेंशियल एनर्जी को देख के एक आइडिया लगा सकते हो कि अट्रैक्टिव नेचर के फोर्सेज हैं, और अगर उनकी पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव आ रही है तो इसका मतलब तुरंत समझ जाना कि वो रिपल्सिव नेचर के फोर्स है। एक तो सिंपल सी बात समझ में, अब मैं आपको समझा देता हूँ। मैंने लास्ट लेक्चर में ही बताया था कि पोटेंशियल एनर्जी होती क्या है। कुछ नहीं होता है यार, बहुत सिंपल है। जब भी किसी एक्सटर्नल फोर्स के अगेंस्ट, एक ही डेफिनेशन याद रखो, जब मैं मास्टर्स कर रहा था एमएससी, तो कभी-कभी ना टीचर प्रोफेसर पूछ लेते हैं छोटी मोटी डेफिनेशन बच्चों से, नहीं भी आती है भाई, नहीं भी आती है, पूछ लेते हैं वो सीधे।
सिंपल सी बात पूछ ली उन्होंने, बताओ पोटेंशियल एनर्जी का क्या मतलब हुआ। मेरे दोस्त ने तो ये भी पूछा था कि फोर्स की डेफिनेशन बताओ, आप यकीन नहीं करोगे उसने नहीं बता पाया हो। आप ये भी यकीन नहीं करोगे कि अगले साल फिर वो, अ, आई आई टी जैम में, अ, क्वालिफाई होकर फिर वो आई आई टी में भी गया था पढ़ने, एम टेक उसने आई आई टी से किया, और इसको फोर्स की डेफिनेशन नहीं आई, उस अंदाज में नहीं आई जिस अंदाज में वो चाह रहे थे या जो बोलना चाह रहे थे या जो भी है। अब नहीं आई थी, मैंने बता दिया आपको। खैर पोटेंशियल एनर्जी की डेफिनेशन में कुछ नहीं, किसी भी एक्सटर्नल फोर्स के अगेंस्ट वर्क करने में जो एनर्जी लॉस हो रहा है वही पोटेंशियल एनर्जी है। देखो ये धरातल है, ये ज़मीन है, इस ज़मीन में से मैं उठा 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 के मैंने एक बॉक्स को यहाँ पे खड़ा कर दिया, एक मास को मैंने यहाँ पे खड़ा कर दिया, कुछ नहीं है नीचे, बस मेरे हाथ पे, हाथ पे पकड़ा हुआ मैंने इसे अपने, ये मैंने अपने हाथ पे पकड़ा हुआ, ऐसे करके पकड़ा हुआ मैंने। क्या हुआ सर, इसको ना लगातार कोई नीचे को खींच रहा है एम जी फोर्स है, उसका नाम है ग्रेविटी, लेकिन फिर भी ये टिका हुआ है ऊपर, कारण किसी ने पकड़ा इसे, उस पकड़ने में एक एनर्जी खर्च हुई है, यहाँ से ऊपर ले जाने में हमें फील ना हो रहा हो भले, लेकिन हमें कोई खींच रहा है नीचे को, लेकिन हम फिर भी खींचे जा रहे हैं, खींचे जा रहे हैं, हमने यहाँ पे रख दिया। अब इस पर एक एनर्जी स्टोर्ड है जो यहाँ से यहाँ तक वर्क डन कराने में यूज हुई थी। कौन सा वर्क डन? फोर्स के अगेंस्ट, एक्सटर्नल फोर्स नीचे को लग रहा था, उसके अगेंस्ट वर्क डन कराने में जो एनर्जी स्टोर होती है उसे हम कहते हैं कौन सी एनर्जी? पोटेंशियल एनर्जी। समझ गया पोटेंशियल? तो बस इतना ध्यान रखो कि पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव अगर हो रही है इसका मतलब अट्रैक्टिव नेचर के फोर्सेस है, पॉजिटिव हो रही है रिपल्सिव नेचर के फोर्सेस है। ठीक है, जैसे अगर मान लिया सन है और ये चारों तरफ इसके प्लेनेट में अर्थ, अर्थ प्लेनेट प्लेनेटरी मोशन कर रही है, तो उस समय इन दोनों के बीच में जो पोटेंशियल एनर्जी की it must be negative potential energy, क्योंकि दोनों के दोनों अट्रैक्टिव नेचर के फोर्सेस हैं, क्योंकि ग्रेविटी अट्रैक्टिव नेचर का फोर्स। क्या आप मेरी बात थोड़ी समझ पा रहे हैं? समझ पा रहे हैं? ठीक है, अब, अब देखो होता क्या है, ये इस ग्राफ में हमें बताने की कोशिश कर रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ ये ग्राफ में कहना क्या चाह रहे हैं। ये कहना चाह रहे हैं कि यार हमने ना जो न्यूक्लियॉन्स है ना उनके बीच का डिस्टेंस हम बढ़ाते जा रहे हैं। देखो इधर क्या होता है, ये आपका इस तरफ मैंने रख दिया आर को, आर क्या है? न्यूक्लियॉन्स के बीच का डिस्टेंस। ठीक है, तो ये कह रहे हैं कि हमने ना जैसे जैसे डिस्टेंस को बढ़ाना स्टार्ट किया, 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 ग्राफ कुछ इस तरीके का बन गया। हमने कहा सर यहाँ पे कौन है इस एक्सिस में, वहाँ तो आपने डिस्टेंस रख दी, बोल पोटेंशियल एनर्जी है। मैंने कहा इला अच्छा हाँ, बोल और क्या। अब देखो इस पर्टिकुलर रीजन में अगर आपको दिखेगा पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव है, क्या आपको दिख रहा है? पॉजिटिव है, ऊपर है ना। अब क्या मैं कहूँ कि ये नीचे की तरफ नेगेटिव है? ऑब्वियसली सर नीचे की तरफ नेगेटिव है पोटेंशियल एनर्जी। इसका मतलब इस पर्टिकुलर पॉइंट तक पहुँचने तक, यहाँ तक potential energy negative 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 हुई है। ये जो डिस्टेंस है ये बड़ा खास डिस्टेंस है, 0.8 फर्मी मीटर का डिस्टेंस है। ये कहता है कि जब कोई दो न्यूक्लियॉन 0.8 फर्मी मीटर से कम डिस्टेंस पे आप उन्हें लाने लग जाते हो या फिर ज़्यादा डिस्टेंस पे लाने लग जाते हो, क्या होता है उसके बारे में बातचीत करता है ग्राफ। अब देखना जरा, ठीक है, नेगेटिव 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 चल रही है और उसके बाद ये जीरो तो नहीं हुई लेकिन ये जीरो की तरफ टेंड करती हुई हमें नजर आ रही है। अब देखते हैं इसका मतलब, जैसे ही आप डिस्टेंस को और कम करते हो तो ये कहता है कि आपकी नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी कम हो रही है। ध्यान से, जब आप ना यहाँ से इसको देखो, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस आपके नीचे जाते रहोगे तो आपकी निगेटिव पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती रहेगी, निगेटिव वाला पार्ट बढ़ेगा। लेकिन आप जब इधर की तरफ आ रहे हो लेफ्ट हैंड साइड में, तो आपकी निगेटिव पोटेंशियल एनर्जी कमजोर पड़ेगी नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये प्लस की तरफ जा रहा है। और एक टाइम ऐसा आ जाएगा कि जब ये पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी, और उसके बाद एक टाइम ऐसा आ जाएगा कि positive energy, potential energy positive होने लग जाएगी। मतलब क्या, पूरी कहानी का, पूरी कहानी का एक ही मतलब है कि 0.8 फर्मी मीटर से, यानी कि अगर दो न्यूक्लियॉन्स हैं इस तरीके से, ठीक है, देखना जरा, ये तीन केसेस में ले रहा हूँ, तीन केसेस में ले रहा हूँ। मान लेते हैं कि ये डिस्टेंस है 0.8 फर्मी मीटर का, ठीक है, और, अ, इवन मैं, मुझे कहना चाहिए ये डिस्टेंस है 0.8 फर्मी मीटर का, ठीक है, और ये डिस्टेंस है 0.8 फर्मी मीटर से कम का। हेलो, सो गए? कहीं बाहर से और लोग ना आ जाए। हाँ भाई सो गए, 1 बजे तुम भी सो जाओ, हमें भी सोना तो हम तो परेशान है कब से। एक वो था नहीं चला था ऐसा बीच में, <laughs> क्या था वो याद नहीं आ रहा अभी, लेस देन, अरे करना ऐसा टाइप का था कुछ। ये भी परेशान है, हम भी परेशान हैं। 0.8 फर्मी मीटर से ज़्यादा हो गया। हुआ क्या सर, 0.8 फर्मी मीटर से जैसे जैसे आप डिस्टेंस और कम करोगे, यानी इस वाले क्राइटेरिया में आओगे सेकंड वाले में, आप कम करते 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 देखोगे कि पोटेंशियल एनर्जी धीरे धीरे बढ़ने लग गई। यानी कि इनके बीच में ये पॉजिटिव पोटेंशियल एनर्जी का मतलब मैंने पीछे क्या बताया आपको, रिपल्सन। यानी कि इसका मतलब ये है कि जब आप इन्हें हद से ज़्यादा करीब ले आओगे ना, एक हद तो चलती है जो कि कम डिस्टेंस है, अगर आप बोल रहे नहीं कि हम तो और नज़दीक लाएंगे, हम देखते हैं कितना, वो बोलता है भाई अब हद में रह, बेहद हो गया, अब हद से पार हो गया, हद में रह, इसलिए रिपल्सन शुरू हो जाता है न्यूक्लियॉन्स के बीच में, ठीक है। 0.8 फर्मी मीटर से जैसे जैसे आप आगे को जाते रहोगे रिपल्सन क्रिएट होने की चांसेस नहीं है, क्योंकि वो ऊपर पेनिट्रेट नहीं कर रहा उसे। 0.8 फर्मी मीटर में अगर आप इस पर्टिकुलर इलाके को देखोगे निगेटिव, ये सारा इलाका रिप्रेजेंट कर रहा है अट्रैक्शन को, अट्रैक्शन को, अट्रैक्शन को, यानी 0.8 फर्मी मीटर से आगे जाने पर भी अट्रैक्शन होगा। आप डिस्टेंसेस थोड़ा सा बढ़ाओगे ये अट्रैक्ट करेंगे अपने को, लेकिन धीरे धीरे क्योंकि आप हद से ज़्यादा आगे जाओगे तो फिर ये शॉर्ट रेंज फोर्स है, इसकी लिमिट ही खत्म हो जाएगी। बोलेगा आप देख लो अपना हिसाब किताब, तो एक लिमिट तक तो मैं अट्रैक्शन शो करूंगा, लेकिन ये मत सोचना अब अट्रैक्शन शो होता ही रहेगा, क्योंकि अब मैं वीक हो गया, मैं वीक पड़ गया, मैं थ्योरेटिकली कराना चाह रहा हूँ लेकिन इतना कमज़ोर हो गया कि अब हो नहीं सकता कुछ। ये तो इस ग्राफ को थोड़ा सा ध्यान रखना आप, ठीक है। तो 0.8 फर्मी मीटर एक कैल-, एक पॉइंट भी ध्यान रखना, ये स्पेशल डेटा है, ठीक है। इस ग्राफ को बिल्कुल ध्यान रखो, इससे ज़्यादा पीछे आगे, यानी कि कहने का मतलब ये है कि नो डाउट न्यूक्लियॉन्स के बीच में एक शॉर्ट रेंज फोर्स है और दोनों अट्रैक्टिव नेचर के फोर्स है, नो डाउट, बिल्कुल सही बात है, अट्रैक्टिव नेचर के फोर्स है। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि इनकी, इनको हम और नज़दीक ले आए और इनके बीच में अट्रैक्शन और मजबूत कर दें, नहीं हो सकता, प्रकृति कहती नहीं होगा। आप और नज़दीक लाओगे ना तो फिर मैं रिपल करने शुरू कर दूंगी इन दोनों को, रिपल्सन शुरू हो जाता है इन दोनों में और नज़दीक आने पर, ठीक है भाई। इतना ही कहता है ग्राफ, आगे देख लो, यही कहना चाह रहा है पूरी कहानी में, ठीक है।
समझ में आ गई आपको बात? तो जो निगेटिव वाला इलाका है ना वो सारा का सारा आप ध्यान रखो कि वो रिपल्सन को शो कर रहा है। ये पूरा का पूरा इलाका आपका अट्रैक्शन को शो करेगा, जो निगेटिव पोटेंशियल एनर्जी है, पॉजिटिव पोटेंशियल एनर्जी। समझ में आ गया कुछ, ठीक है। अब आते हैं हम रेडियो एक्टिविटी पर, एक नया हमारा टॉपिक शुरू हो गया। लगे टाइम कोई बात नहीं, one shot चल रहा है, लगे टाइम चलेगा, ठीक है, क्योंकि मैं भी बैठा हूँ तो आप भी बैठना, देखना, टुकड़े कर करके देख लेना चैप्टर को। रेडियो एक्टिविटी क्या होती है, ये एक टॉपिक है हमारा बहुत इंपॉर्टेंट, मेरे ख्याल से लास्ट टॉपिक है हमारा। रेडियो एक्टिविटी का मतलब क्या है सर? रेडियो एक्टिविटी का मतलब होता है ना कि spontaneous, spontaneous emission of radioactive substance, यानी कि किसी भी एक ऐसा एलिमेंट, ये भी एक ना एक ऑल ऑफ सडन होने वाली घटना थी। बेक्यूरल के द्वारा 1896 में एक घटना हुई थी, बेक्यूरल के द्वारा, एक साइंटिस्ट है, गल-, गलत फहमी हो गई थी, वो कहानी कभी आप बाद में पढ़ लेना क्या क्या थी। यानी इन्हें ऐसा पता चला कि कुछ सब्सटेंस ऐसे भी होते हैं जो कि एक स्पॉन्टेनियस एमिशन करते हैं एनर्जी का, यानी वो सब्सटेंस से एनर्जी निकलती है अपने आप। क्यों निकलती है सर एनर्जी? क्योंकि वो अपने आप को बाद में पता चला धीरे धीरे कि वो एलिमेंट अपने आप को स्टेबल करना चाह रहे हैं। अब आप, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ स्टेबल की कहानी पहले ही। क्यों बता चुका हूँ, मैंने आपको ये कहानी पीछे बता दी, इससे हल्का सा लिंक करो। अगर एक बारी के लिए सोचो यूरेनियम अपने आप को स्टेबल करना चाह रहा है, क्यों करना चाह रहा है सर? क्योंकि यूरेनियम चाहता है कि मेरी, अरे हर कोई चाहता है स्टेबल होना, आप नहीं चाहते क्या? वैसे यूरेनियम भी चाहता है। तो यूरेनियम चाहता है कि मैं स्टेबल हूँ, इसीलिए वो एनर्जी इमिट करता है। एनर्जी इमिट कैसे करता है, क्या करता है? एनर्जी इमिट करने के द्वारा द्वारा ही वो पीछे वाले एलिमेंट में कन्वर्ट होता है। मैं बताऊंगा बाद में कैसे होता है, वो हम देखेंगे, लेकिन इतना समझ में आया कि एनर्जी इमिट कर रहा है कोई भी एलिमेंट, स्पॉन्टेनियस अचानक होती है उससे एनर्जी इमिट, और इसी को हम रेडियो एक्टिविटी कह रहे हैं। इसके बारे में हमें पढ़ना है। ये दिखा रखा है, ये आपको जो ब्लू कलर के दिखा रखे हैं ये न्यूट्रॉन्स हैं, ये रेड कलर के आपको दिखा रखा है प्रोटॉन्स हैं, और यहाँ पे दिखा रखा है कभी अल्फा रेडिएशन शो करते हैं, कभी इनसे बीटा रेडिएशन निकलता है, कभी इनसे गामा रेडिएशन निकलता है। इन तीन रेडिएशन को हमें पढ़ना है और खत्म हो जाएगा रेडियो एक्टिविटी, और फिर इनके कोई दो तीन डेरिवेशन अभी हाथों हाथ करेंगे, ठीक है। अब एक एक करके समझते हैं। रेडियो एक्टिविटी में डीके, यानी जो मैंने बताया ना कि कोई रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है, फॉर एग्जाम्पल यूरेनियम है, यो यूरेनियम ना कभी मन करे तो अल्फा रेज छोड़ देता है, अल्फा, अल्फा डीके हो जाता है इसमें, कभी मन करे इसमें बीटा डीके हो जाता है, कभी मन करे तो इसमें गामा डीके हो जाता है। ये क्या है एक एक करके समझना है कि अल्फा डीके, बीटा डीके और गामा डीके होते क्या क्या है, ठीक है। बहुत ईजी है, एक बार पढ़ लो फिर उसके बाद दिखाता हूँ। अल्फा डीके का मतलब होता है कि आपका जो एलिमेंट, एक मिनट है, इसको तो मैंने आगे पे, अ, सेपरेटली भी लिखा हुआ है, वैसे मैं इसको ना आगे आपको दिखाता हूँ, मैंने सेपरेटली इसके लिए स्लाइड्स बना रखी हैं क्योंकि उससे इससे बेटर वो रहेगा। Alpha decay, beta decay, अ, गामा डीके ना मैंने एक सेपरेटली बना रखा है सब कुछ, don't worry. ये लो पहले ये पढ़ लेते हैं यहीं से, लो यहाँ से पढ़ लेते हैं इसे, फिर आप भी लौट जाएंगे उसको वापस। अल्फा डीके में सिंपल सा एक फिनोमिनन होता है, वो ये है कि अगर कोई एक एलिमेंट है, इधर देखो प्लीज़, एक एलिमेंट है लेट से एक्स नाम है इसका, ठीक है, इसका एटॉमिक नंबर जेड है, मास नंबर लेट से ए है। इसमें से कोई, अब देखते हैं हम बात कर रहे हैं अल्फा डीके की, मैं बात कर रहा हूँ कि अल्फा डीके में क्या-क्या होता होगा।
ये वाला जो है अनस्टेबल न्यूक्लियस है, अनस्टेबल न्यूक्लियस है। अब कैसे होगा अनस्टेबल? उसकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कम होगी तो स्टेबल बनना चाह रहा है। स्टेबल बनने के लिए क्या करता है वो, एक, एक अल्फा पार्टिकल को डिके कर देता है। अल्फा पार्टिकल क्या होता है, मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था, हीलियम न्यूक्लियस। हीलियम न्यूक्लियस का मतलब ये कि जिसके पास दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होंगे। आप बोलोगे चार क्यों लिखा ऊपर? सर दो प्रोटॉन है, ऊपर मास नंबर है ना, दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन, तभी तो चार होगा, समझ गए। तो ये जो हुआ इसे कहते हैं हम क्या, हीलियम का न्यूक्लियस। अब आप खुद सोचो, अगर किसी एलिमेंट ने अपना दो एटॉमिक नंबर कम कर दिया तो यहाँ पे कितना होना चाहिए, दो तो उसने रिलीज कर दिया तो ये इतना होना चाहिए, और इसी तरीके से ये कितना होना चाहिए, फोर होना चाहिए, नहीं तभी तो ये बैलेंस होगा, क्योंकि Z minus two plus two Z होगा, A minus four plus four A होगा। इसको कहते हैं डॉटर, मतलब ये आपका डॉटर एलिमेंट हो गया, ये पेरेंट एलिमेंट हो गया, ठीक है। ये डॉटर न्यूक्लियस आप इसे कह सकते हो, ये जो बना, ठीक है, ये हो गया daughter nucleus, daughter nucleus, daughter nucleus जो कि आपके इमिशन के बाद बना। यानी कुल मिला के क्या हुआ कि ये कोई एक सब्सटेंस है और इस सब्सटेंस ने एक अल्फा पार्टिकल को अल्फा डीके करा अपना। अल्फा डीके करने का मतलब उसने हीलियम पार्टिकल को, हीलियम न्यूक्लियस को रिलीज करा। अब जो कुछ उसके पास बच गया वो एक डॉटर न्यूक्लियस होगा और ये कंपैरेटिवली स्टेबल होगा, और इस तरह की रिएक्शन को ही हम कहेंगे कि ये अल्फा डीके हुआ। अब इसी को एग्जाम्पल वगैरह से दिखाया होगा, नीचे लिखा होगा, देखो in, in this number the mass number product nucleus is, देख लो वही चीज़ लिखी है जो मैंने बोला अभी तक, ठीक है। आप एग्जाम्पल में देख लो। अब ये हर कोई एलिमेंट शो नहीं करेगा जो अनस्टेबल होगा, और अनस्टेबल कौन होगा, वो मैंने जो आपको भी पीछे बताया था, कौन होगा अनस्टेबल, जिसका बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कमजोर होगी। और आपने पीछे ग्राफ में देखा कि जो आगे हैवी जो एलिमेंट्स थे वो कम एनर्जी रखते हैं अपनी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, इसलिए स्टेबल होने के लिए वो क्या करते हैं, करामाते हैं, वो देख रहे हैं। जैसे ये कौन है, रेडियम है। रेडियम आप देख रहे होंगे, रेडियम 88 नंबर, 226 इसका मास नंबर है। इसने देखो, आप इस पे फोकस करो, हीलियम को निकाला, ये बेसिकली हीलियम नहीं बोलोगे, इसे बोलोगे आप क्या, अल्फा पार्टिकल का अल्फा डीके है ये। अल्फा डीके में अगर आप देख पा रहे होगे तो ये ब्लू कलर के दो हो गए प्रोटॉन्स और रेड वाले हो गए दो न्यूट्रॉन्स, इसने अलग कर दिए। तो इसीलिए इसका जो मास नंबर है वो चार कम हो जाएगा, क्योंकि इसने चार, तो 226 में चार घटा दो बाईस, और इसके प्रोटॉन्स दो कम हुए, इसका मतलब एटॉमिक नंबर सिर्फ दो कम होगा। प्लीज इस बात में क्लियरिटी लाओ, इसलिए अट्ठासी से सिर्फ दो छियासी, अरे ये रे, ये रेडॉन का, रेडॉन ही होगा आई थिंक, ये आर एन, या देख लेना जो भी होगा, ठीक है, तो उसका हो गया, आप समझ रहे हो। इसी तरीके से उन्होंने यूरेनियम का सब दिखा रखा है। ये हैवी एलिमेंट शो करेंगे इस बात को, क्यों? क्योंकि वो अनस्टेबल है। क्यों अनस्टेबल है? क्योंकि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन उनकी कम है। तो आप देखोगे ये कौन है, यूरेनियम। अब यूरेनियम, एक छोटी सी बात रह गई अभी बताना आपको, आइसोटोप, आइसोबार और आइसोटोन, अभी मैं बता दूंगा, शायद आपको पता भी होगा, अभी मैं डिस्कस करूंगा बाद में, रहने देता हूँ। फिलहाल यूरेनियम जैसे दो सौ अड़तीस बयानवे मान लेते हैं इसका, ये याद कर लेना इक्वेशन को एग्जाम में अगर प्रिपेयर कर रहे हो रिटर्न वाले एग्जाम में। तो आप खुद देखो ये थोरियम में कन्वर्ट होता है, थोरियम यानी जिसका नंबर होता है नाइन्टी। अब खुद सोचो क्यों होगा, अब आप देख के आइडिया भी लगा सकते हो कि इसके साथ कौन सा डिके हुआ है, क्योंकि ये बयानवे से अगर नब्बे हो गया यानी कि कुछ दो की कमी आई है एटॉमिक नंबर में, और ये अड़तीस से चौंतीस हो गया यानी चार की कमी आई है, तो ये हंड्रेड परसेंट कौन होगा, हीलियम। इसका मतलब क्या, अल्फा डीके हुआ है इसमें, इसमें मतलब अल्फा डीके हुआ है, अल्फा डीके हुआ है इसमें। समझ में आ गया अल्फा डीके, इतना ईजी होता है, ठीक है। अब देखते हैं बीटा डीके क्या होता है। बीटा डीके कुछ नहीं होता है सर, अभी एक बता दिया मैंने आपको। बीटा डीके में क्या होता है कि जैसे कोई एक एलिमेंट है एक्स, इस एलिमेंट का फिर से जेड और फिर से ए, ये अगेन एक अनस्टेबल न्यूक्लियस है। ये एक जनरल एग्जांपल ले रहा हूँ ना, अनस्टेबल न्यूक्लियस कहते ही आपको समझ में आ रहा होगा कोई लास्ट लास्ट का कोई एलिमेंट या शुरुआत का भी हो सकता है, लेकिन शुरुआत के एलिमेंट इस तरह से डिके कम करेंगे, वो फ्यूजन वगैरह करेंगे। तो ये कोई भारी एलिमेंट है जैसे थोरियम, यूरेनियम, यूरेनियम है, थोरियम है, इस तरह के कोई एलिमेंट है, रेडियम वगैरह जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स है। क्या होता होगा सर इसमें बीटा डीके में? बीटा डीके दो तरह के होते हैं, एक प्लस बीटा एक माइनस बीटा। तो एक एक करके डिस्कस करते हैं। मान लेते हैं कि माइनस बीटा डीके की मैं बातचीत कर रहा हूँ। बीटा डीके मतलब कुछ भी नहीं, जैसे अभी अल्फा का मतलब क्या था, हीलियम था ना, बीटा का मतलब इलेक्ट्रॉन है, हाँ इलेक्ट्रॉन है। देखो अब देखो बीटा में इलेक्ट्रॉन में कितना चार्ज होता है, निगेटिव वन ना, इलेक्ट्रॉन का मास क्या होता है, जीरो ना, तो लिख दो। वैसे बीटा इलेक्ट्रॉन है नहीं, निकल न्यूक्लियस से रहा है, अब न्यूक्लियस में नहीं बैठा जाता इलेक्ट्रॉन, इसीलिए कुछ अलग चीज़ है, इसलिए इसे बीटा का, लेकिन इसका करेक्टरिस्टिक इलेक्ट्रॉन जैसी है, इसलिए याद करने के लिए भी आसान है। तो हमारे लिए क्या है कि इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, मतलब बेसिकली मैंने चार्ज को रिप्रेजेंट किया उसके, तो माइनस वन और ऊपर भी कितना लिख दिया जीरो। अब आप खुद सोचो कि आपके पास ये एक्स कितना होना चाहिए ताकि जेड हो जाए, तो सर जेड क्या होना चाहिए, माइनस वन, नहीं सर इस बार जेड प्लस वन होना चाहिए, तभी तो प्लस वन माइनस वन कट के जेड हो जाएंगे। और ये कितना होना चाहिए सर, ये ए का ए ही रहना चाहिए क्योंकि ए और जीरो जोड़ के ए ही होता है, बस हो गया। इसी कहते हैं बीटा डीके। बीटा डीके में आपका इस तरीके से ये हो गया। और इसके साथ साथ एक चीज़ निकलती है, इसके हम बाद में हायर क्लासेस में पढ़ते हैं, उसको फिलहाल के लिए नोट कर लो, एंटी न्यूट्रिनो इसे कहते हैं। ये भी एक तरह का सबएटॉमिक पार्टिकल है, क्योंकि मैंने क्या बताया, अब भी हम कुछ नहीं जानते, अभी तो हम सिर्फ इतना ही जानते हैं अपनी क्लास में कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन ही बैठते हैं न्यूक्लियंस में। आपके दिमाग तब खुल जाएगा आगे के फ्यूचर क्लासेस में जब आप बोलोगे हमारे साथ धोखा हो गया यार, क्योंकि यहाँ तो मिसॉन्स बैठे हुए हैं, युकावा ने बताया बाद में, यहाँ पे तो sir anti neutrino, neutrino, positron, पता नहीं क्या क्या बैठा हुआ है, चौंतीस पैंतीस आइटम बैठे हुए और समझ रहे हो। तो हमें अभी नहीं पढ़ना उन चक्करों में, उन्हीं में से एक एंटी न्यूट्रिनो है, ज़्यादा इसकी उसमें मत जाओ, सिर्फ एक हो सके तो ऐसे ही लिख लो याद करने के लिए, कोई रोल नहीं है इसका, इसका सब कुछ जीरो जीरो है, कुछ भी नहीं है इसका, सिर्फ एक काइंड ऑफ एनर्जी बस, ठीक है। ऐसे ही करके अगर वही एलिमेंट, सेम एलिमेंट जो कि अनस्टेबल है, फिर से डीके कर रहा है, इस बार प्लस बीटा डीके होगा। प्लस बीटा डीके में क्या होता है, प्लस बीटा डीके में बी, ये ना this is equivalent to electron, ये इलेक्ट्रॉन टाइप का आप इसे कह सकते हो। अब जो अगला डीके होता है बीटा में, इसमें क्या होता है, बीटा प्लस वन जीरो। अब इसे क्या कहते हैं सर, इसे कहते हैं पॉजिट्रॉन। पॉजिट्रॉन क्या कहते हैं इसे, पॉजिट्रॉन। पॉजिट्रॉन आप समझ रहे हो, पॉजिट्रॉन मतलब पॉजिटिव और इलेक्ट्रॉन का ट्रोन ले लिया, तो पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन, बड़ा अजीब सी बात है, कहना क्या चाह रहे हो सर? ये बेसिकली इलेक्ट्रॉन का एंटी इलेक्ट्रॉन हम इसे कह सकते हैं, पॉजिट्रॉन को। मतलब क्या? मतलब सर ये इलेक्ट्रॉन की तरह ही है, बस इसका चार्ज अलग है। इलेक्ट्रॉन नेगेटिव होता है ना, प्लस है। इलेक्ट्रॉन की तरह है मतलब सर इलेक्ट्रॉन मासलेस होता है ना, ही भी मासलेस है, क्योंकि अगर इलेक्ट्रॉन का अपोजिट चार्ज कहते तो वो तो प्रोटॉन में होता है, लेकिन प्रोटॉन का तो अपना सिग्निफिकेंट मास होता है, तो हमें मास इलेक्ट्रॉन जैसा चाहिए लेकिन चार्ज प्रोटॉन जैसा चाहिए, तो दोनों को मिला के पॉजिट्रॉन बोल दिया, पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन। समझ आ गया? अब आप खुद सोचो इसके यहाँ क्या होना चाहिए, ये प्लस वन है तो यहाँ जरूर जेड माइनस वन होना चाहिए, तभी तो जोड़ के जेड आएगा, बैलेंस कर रहे हैं रिएक्शन। ए होना चाहिए, ए ही होना है सर और कुछ नहीं। अब आपको यहाँ पे एंटी न्यूट्रॉन, यहाँ पे न्यूट्रिनो बनता है, तो एंटी वहाँ पे बनता है जहाँ नेगेटिव होता है, नॉर्मल वहाँ पे बनता है, न्यूट्रिनो वहाँ पे बनता है जहाँ पर पॉजिटिव होता है। आप मेरी बातचीत समझ पा रहे हैं कि नहीं पा रहे? समझ पा रहे होंगे, इतनी सी कहानी। तो अब इसी को लैंग्वेज में लिख दोगे यार आप, कोई कहेगा नेगेटिव बीटा डीके में क्या होता है सर? नेगेटिव बीटा डीके में उसका एटॉमिक नंबर एक बढ़ जाता है, मास नंबर इनवेरिएंट रहता है, और प्लस बीटा डीके में ये इसका एटॉमिक नंबर एक घट जाता है, मास नंबर सेम रहता है। बस इसी को लैंग्वेज में लिखना है ना यार, बहुत बड़ी बात बोल दी मैंने, कुछ भी नहीं बड़ी बड़ी बात। ये होता है बीटा डीके। तो बीटा डीके के दो टाइप समझ में आ गए, ये आपको सामने दिखा रखा है, ये दिख रहा है एंटी न्यूट्रिनो इलेक्ट्रॉन लिख दिया उन्होंने सिंपल। तो जो मैंने आपको लैंग्वेज बताई आप वैसी लैंग्वेज में लिखना, आप ऐसे डायग्राम तो आप बना नहीं पाओगे ना, ऐसे बना दोगे तो मजा ही आ जाएगा, ठीक है, कलरफुल टाइप का। मैं नीचे झुक जा, झुक जाता हूँ लो, क्योंकि मैंने आज अपनी शक्ल थोड़ी सी बड़ी बना रखी थी। दिख रहा है सब कुछ बीटा डीके, पढ़ लो, इसमें जो कुछ लिखा हुआ है आपको I hope सब कुछ नजर आ रहा होगा, ठीक है। अब एक होता है सर, आपने अल्फा भी बता दिया, बीटा बता दिया, गामा भी बता दो तो मजा सा आ जाए। सर गामा में ना कुछ भी नहीं होता, लिटरली कुछ नहीं होता। अच्छा सर मैं बताता हूँ, देखो कहानी यहीं से स्टार्ट होती है, देखो क्या होता है, देखना। मान लिया अल्फा डीके हुआ या बीटा डीके हुआ, कुछ भी हो गया, ठीक है। एक शॉर्ट सा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कोई एक्स था, ये एक्स वाई में बदल गया। मैं इवन लिख भी नहीं रहा इसके एटॉमिक नंबर वगैरह, मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ इसमें अल्फा या बीटा कोई भी एक डीके हुआ, और इतना ही समझाना चाह रहा हूँ कि ये सिर्फ अनस्टेबल था और ये स्टेबल हो गया। अब उसके मैं बाकी चीज़ें इसलिए नहीं लिख रहा क्योंकि इट विल डिपेंड ऑन की अल्फा डीके हुआ कि बीटा डीके हुआ, बीटा प्लस डीके हुआ कि बीटा माइनस डीके हुआ, उसके हिसाब से भी एटॉमिक नंबर वगैरह चेंज। अभी सिर्फ इतना कहना चाह रहा हूँ कि लेट से इनमें सिर्फ, अ, कोई भी एक डीके हो गया अल्फा या बीटा, उससे क्या होगा, एक स्टेबल न्यूक्लियस बन गया। लेकिन सर जो स्टेबल न्यूक्लियस बनता है ना वो एक हायर एनर्जी स्टेट में बनता मिला, अगर, अगर ऐसा हुआ कि इससे कोई एक कन्वर्जन हुआ और वो जो नया आपका एटम बना, जो नया एटम बना, जैसे एग्जांपल के लिए समझ लो ये यूरेनियम था, यूरे-, यूरेनियम था जिसका बयानवे होता है और ये फाइनली कन्वर्ट हो गया मान लेते हैं थोरियम में जिसका 90 होता है। क्या आप जानते हो कि एटम की एक्साइटेड एनर्जी स्टेट्स होती हैं? हमने पढ़ा है पीछे यार, बोर वगैरह याद है, एनर्जी लेवल वगैरह आपने मेरे से पढ़ा था।
तो आप जानते हो सर कि एटम्स के पास इलेक्ट्रॉन होते हैं और इलेक्ट्रॉन वगैरह आपके पास जैसे बयानवे में से नब्बे आए, दो इलेक्ट्रॉन कम हुए, ये सब हुए, तो सर क्या पता वो इलेक्ट्रॉन हायर एनर्जी स्टेट में हो, यानी कि हायर एनर्जी स्टेट में हो, लेकिन ये इसका ओरिजिनल ऑर्बिट ना हो, तो ये क्या करेगा, अपने ओरिजिनल ऑर्बिट में आएगा। मान लेते हैं इसको यहाँ आना है, इस दौरान क्या करेगा, कुछ फोटॉन्स की एनर्जी रिलीज करेगा। वही होता है यहाँ पर। आप प्लीज़ चक्करों में मत पड़ो, आप ये मत सोचो मैं क्या क्या बोल रहा हूँ, मैं आपको इन शॉर्ट बात करता हूँ कि सिंपल डेफिनेशन कि अल्फा या बीटे, बी, अल्फा या बीटा डिके के दौरान जब अनस्टेबल से स्टेबल न्यूक्लियस हमें मिलता है, डॉटर न्यूक्लियस जब हमें मिलता है, तो वो daughter nucleus higher energy state में अगर हो तो उसमें से वो अपनी कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज करता है और अपने ग्राउंड स्टेट में आ जाता है। अब मैं इसके ऊपर ये एस्टेरिस्क का सिंबल नहीं लगाऊंगा, स्टार टाइप का। अब ये स्टेबल, ये स्टेबल बेसिकली इसे स्टेबल कहना उतना बेटर नहीं रहेगा, इसे ज़्यादा बेटर रहेगा कहना एटॉमिक लेवल पे तो वही है। देखो मैं कहना चाह रहा हूँ, हायर एनर्जी स्टेट में, हायर एनर्जी स्टेट में कौन है ये, डॉटर न्यूक्लियस, और ये क्या हो गया, ग्राउंड स्टेट में आ गया, ग्राउंड स्टेट में आ गया, और ये कौन है, वही डॉटर न्यूक्लियस। तो इस दौरान जो काम हुआ इसमें आपकी गामा रेज या गामा डीके होता है। तो गामा डीके होने से क्या होता है सर? सर गामा डीके होने में सिर्फ एक ही काम होता है कि आपकी एनर्जी रिलीज होती है और आपके एटॉमिक स्ट्रक्चर पर कोई फर्क नहीं पड़ता, समझ गए? हम्म, क्योंकि आपने अभी पढ़ा अल्फा डीके पढ़ो जैसे बीटा डीके, देखो इसका एटॉमिक नंबर जेड था, इसका एटॉमिक नंबर जेड प्लस वन हो गया, समझ रहे हो? जो भी उसका नाम, उसका पूरी इतिहास ही बदल गया। जैसे सोडियम होता है एक बार के लिए, ऐसे ही बोल रहा हूँ, लेट से होगा नहीं सोडियम, सोडियम ग्यारह है ना तो वो बारह में बदल जाएगा मैग्नीशियम में, बताओ चीज़ें बदल जाएगी, मतलब आलू कब सोना बन गया वो पता भी नहीं चलेगा, समझ रहे हो, उसका स्ट्रक्चर ही बदल जाएगा। इसमें भी देखो जेड कब जेड माइनस वन में बदल गया आपको हवा नहीं लगेगी। अल्फा डीके में भी आप देखोगे, देख लो अल्फा डीके में, अल्फा डीके में देखो वो जेड था वो जेड माइनस टू हो गया, लेकिन गामा में कभी भी ऐसा काम नहीं होते हैं, ऐसी कभी भी काम नहीं होते। गामा में सिर्फ इतना काम होता है कि हायर एनर्जी स्टेट से वो अपनी लोअर एनर्जी स्टेट में आ जाता है, और इस दौरान वो एक बड़ी हाई एनर्जी की आ, आ, अपनी एनर्जी रेडिएट करता है, उसी को हम कहते हैं गामा डीके। अच्छा एक लास्ट बात मैं बोलता हूँ यहाँ पे, बहुत इंपॉर्टेंट है, बताता हूँ आपको, सुनो मेरी बात सुनना प्लीज़, मेरी बात सुनना, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। पता नहीं मैं समझा पाऊंगा नहीं समझा पाऊंगा, आपको देखते हैं एक बार, हम देखते हैं। आपको याद है ना कि जब हम अभी चर्चा करते थे कि यार एटम है, एटम में इलेक्ट्रॉन है, ये है वो है, फिर एटम में इलेक्ट्रॉन होता है। आप देखो हाइड्रोजन की बात करते हैं, किस किस को याद है पता नहीं आप में से। Minus thirteen point six electron volt ground state याद है, माइनस का three point four electron volt first energy state, ten point two electron volt का फर्क, n is equal to 1, n is equal to 2 and n is equal to 3 up to so on, ऐसी कहानियाँ चलती थी। कुछ याद है आपको? माइनस का 1.51, माइनस का 0.85, कुछ याद है क्या आपको?
ऐसी कुछ कहानियाँ चलती थी हमारी, ऐसे ही हमने कुछ पढ़ा था। कहाँ क्या था ये सर? ये हमारे एटम्स थे ना, जो ये एक एटम है ना, इस एटम के अलग अलग वन टू थ्री इस तरीके से हमारे अलग अलग, ये जैसे वन हो, ये आपका वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, ये इस तरीके से अलग अलग शेल थे। यानी ये एक तरह से एनर्जी लेवल्स थे। किसके लिए? इलेक्ट्रॉन के लिए। इलेक्ट्रॉन जो था एटम में एग्जिस्ट करने वाला, उसके पास चॉइस थी कि भैया ज़्यादा ही एनर्जी आ रही है आप पे, लो इस पे आ जाओ, और ज़्यादा आ रही इस पे आ जाओ, और ज़्यादा आ रही इस पे आ जाओ, इससे ज़्यादा मत आना, बाहर ही निकल लोगे वरना, ठीक है। तो ऐसे करके एनर्जी आती रहती थी। इलेक्ट्रॉन के पास छूट है पूरी अपने एनर्जी लेवल। तो न्यूक्लियस बोल रहा है यार मेरे पे किस बात की कमी है यार, मेरे पे किस बात की कमी है? ये जो एनर्जी स्टेट्स हैं ये न्यूक्लियस के एनर्जी स्टेट्स हैं। ये जो रेडिएशन, आपको याद होगा कोई इलेक्ट्रॉन अगर यहाँ पहुँचता था कल को तो वो वहाँ, वहाँ रहेगा नहीं। अगर वो इलेक्ट्रॉन यहाँ से जंप करके वहाँ गया था तो देर सवेर उसे गिरना ही है वापस। इस दौरान वो डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी की अपने फोटॉन्स रिलीज करता था। ये कहानी थी एटम, एटम्स में, एटम्स में, एटम्स के शेल्स में। ये कहानी जो हो रही है ये हो रही है न्यूक्लियस के अंदर। एटम के अंदर जो न्यूक्लियस होता है जिसको हम निग्लेक्ट करके चल रहे थे अभी तक, उसके अंदर भी एनर्जी स्टेट्स हैं। ये बात निकल के आई पूरी कहानी में, एक ही बात निकल के आ रही है कि ना केवल एटम्स में शेल्स के रूप में एनर्जी सेल्स होते हैं, बल्कि न्यूक्लियस के अंदर भी एनर्जी सेल्स होते हैं। फर्क क्या है? फर्क क्या है सर, जहाँ इनमें सिर्फ इलेक्ट्रॉन वोल्ट का डिफरेंस होता है ना, उन एनर्जी लेवल्स में जो कि न्यूक्लियस के अंदर बनता है मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फर्क होता है, यानी बहुत हैवी डिफरेंस रहता है एनर्जी लेवल्स का। और उसी डिफरेंस के कारण जब फोटोन रिलीज होता होगा तो अब मान लिया वो दो तीन मेगा सिर्फ यहाँ से यहाँ भी गिरता होगा ना एक लेवल से, तो मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी रिलीज करता होगा। शायद आप मेरी कहानी समझ पा रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि न्यूक्लियस के अंदर भी इसी तरह के एनर्जी लेवल्स बने हुए हैं, लेकिन उन एनर्जी लेवल्स में जो फर्क आता है वो मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फर्क आता है। यानी अगर एक स्टेट से दूसरे स्टेट में फोटोन गिर रहा है तो वो हल्की फुल्की ये नहीं कि लाल एक चिंगारी निकल के निकल जाएगा, वो भयंकर सी गामा रेज छोड़ेगा। और गामा रेज इतनी खतरनाक होती हैं जो एक्स रेज से भी खतरनाक होती हैं। और एक्स रेज आप जानते हो जो हड्डी को आर पार करके आपको एक्सरे दिखाती है, तो गामा रेज सोचो कितनी भयंकर होती है, वो होती है। समझ पा रहे हो आप? अल्फा रेज जो होती है ना उसका दस की पावर चार गुना, लगभग दस हज़ार गुना भयंकर गामा रेज होती है, इतनी तेज। यानी सिंपल समझ लो एक्सरे से तेज होती है। अब क्या लोगे एक्सरे से तेज, है ना, तो आप समझ पा रहे होंगे। तो I think आपको हल्का हल्का समझ में आएगा, ज़्यादा कुछ नहीं। आप देख लो इसे। Gamma rays is emitted when alpha और beta decay results in a daughter nucleus in an excited state. यही तो बोला यार मैंने, मैंने एग्जैक्टली यही बोला था। Atom then returns to ground state by a single photon tra-, transition or successive transition involving more than one photon. एक फोटोन या एक फोटोन आपको दिख रहा होगा। इसमें क्या होता है, एक्साइटेड न्यूक्लियस रहता है, वो सिर्फ एक रिलैक्स्ड न्यूक्लियस में बदलता है।
एक न्यूक्लियस में चेंजेस होते हैं। बाहर से आप देखोगे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप बोलोगे यार ये तो वही एटम है जो यहाँ पे था, ये तो सेम टू सेम एटम है, इसमें फर्क क्या आया, एटमिक वाइज वो सेम है, लेकिन उसके न्यूक्लियस, पहले वाला न्यूक्लियस एक्साइटेड स्टेट में था। कब वाला न्यूक्लियस? जो अभी अभी जनरेट हुआ है, जो अभी अभी जनरेट हुआ है अपने पेरेंट अनस्टेबल, अ, न्यूक्लियस से, अनस्टेबल न्यूक्लियस से जनरेट हुआ है, लेकिन थोड़ी देर बाद वो रिलैक्स मोड में जब आता है तो दिखने में तो एटमिक वाइज सेम दिखेगा, लेकिन उसका न्यूक्लियस अब स्टेबल, अब उसका न्यूक्लियस रिलैक्स स्टेज में आ चुका है, और इस दौरान वो एक बड़ी मात्रा में एनर्जी रिलीज करता है जिन्हें हम गामा डीके के रूप में जानते हैं। इससे ज़्यादा समझने की जरूरत नहीं है आपको। आपको ताकि क्लैरिटी थोड़ा और बढ़ जाए इसके लिए मैंने एक काम करा हुआ, आप आराम से देखो, alpha decay, beta decay, gamma decay और न्यूट्रॉन्स डीके के बीच में फर्क बता रखा है। इनमें तीनों को आप देख लो, अल्फा बीटा गामा, ये इंपॉर्टेंट है। ये सिर्फ आपको पेनिट्रेटिंग पावर दिखाने की कोशिश कर रहा है कि देखो गामा ने कितना अंदर तक पेनिट्रेट कर दिया है, गामा काफ़ी पेनिट्रेटिंग है, इसलिए एक सिंपल सा क्वेश्चन ये बन जाएगा, पेनिट्रेशन पावर के रूप में इनको लिखो ऑर्डर में, अल्फा बीटा गामा, गामा किसका ज़्यादा पेनिट्रेशन होता है, किसके पास ज़्यादा एनर्जी है, ऑब्वियसली गामा के पास। अगर मैं गलत ना हूँ तो दस की पावर, अ, दो का सौ सौ गुना का फर्क होता है। देखो अल्फा बीटा गामा ना, तो गामा सबसे ज़्यादा पेनिट्रेटिंग होती है, यानी, अ, ये लगा लो कि ये दस की पावर दो गुना होती है अल्फा की और ये दस की पावर चार गुना होती है अल्फा की, ऐसा कुछ लगभग मोटा मोटा फर्क ही है। यानी बीटा जो होती है वो अल्फा से सौ गुना तेज है और गामा अल्फा से एक हज़ार या दस हज़ार गुना तेज है, दस हज़ार गुना तेज है अल्फा से, ये चीज़ है। बीटा कौन है? बेसिकली बीटा रेज जब भी कोई बोलेगा बीटा रेज मतलब एक kind of electron, a fast moving electron, जो लगभग लाइट की स्पीड से मूव करने वाले इलेक्ट्रॉन टाइप की चीज़ है। लेकिन ये सारी घटनाएं कहाँ हो रही है? न्यूक्लियस के अंदर हो रही हैं, ये बाहर बाहर नहीं हो रही है। अल्फा बीटा डीके सारे कहाँ से निकल रहे हैं? न्यूक्लियस से, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस वगैरह, वो जो मैंने पहले बताया था, ठीक है। न्यूक्लियर फ्यूजन मैं आपको ऑलरेडी पहले ही बता चुका हूँ, अभी थोड़ी देर पहले बताया न्यूक्लियर फ्यूजन क्यों हो रहा है, क्योंकि वो जो मैंने आपको ग्राफ दिखाया था कि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियंस वाला, मैंने दिखाया था कि इसमें धीरे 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 ऐसे बढ़ता है, ऐसे बढ़ता है, ये ये यहाँ पे ठीक रहता है और फिर धीरे धीरे कम होने लग जाता है। तो आपको क्या समझ में आया कि जो ये हल्के लाइट एलिमेंट्स है, ये लाइट एलिमेंट्स भी चाहते हैं कि यार हम भी स्टेबल हों, यार दुनिया में आए तो स्टेबल हों, इसलिए क्या करते हैं, दो चार आपस में मिल मुल के कोशिश करते हैं कि हम इस पर्टिकुलर रीजन में पहुंच जाएं। और इसी तरीके से जो ये हैवी, अ, एलिमेंट्स रहते हैं, इनकी भी सेम कोशिश रहती है कि हम टूट कर यहाँ पहुँच जाएं। तो इनमें होता है फिजन क्योंकि ये टूटते हैं, इनमें होता है फ्यूजन क्योंकि ये जुड़ते हैं, फ्यूज होते हैं। तो हाइड्रोजन संलयन कहते हैं जिसे हिंदी में, आप जानते होंगे सूर्य का जो प्रकाश वगैरह है वो हाइड्रो, वो इसी का एग्जाम्पल है, न्यूक्लियर फ्यूजन का एग्जाम्पल है, जो सन की रिएक्शंस होती हैं। और जो हम न्यूक्लियर रिएक्टर्स वगैरह में इस्तेमाल करते हैं वो न्यूक्लियर फिजन का इस्तेमाल करते हैं। सॉरी, क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? न्यूक्लियर फिजन का इस्तेमाल करते हैं। तो इसी चीज़ को यहाँ पे समझाया गया है। आप अगर देखना चाहें तो आप आराम से देख सकते हैं, बाद में पढ़ लेना, पीडीएफ वगैरह में दे दूंगा। सारी बातें मैंने बहुत ध्यान से फुर्सत से लिखी है, फिर भी आपको समझा देता हूँ। ये ड्यूटीरियम जो है, आपको अगर वहाँ ना दिख रहा हूँ यहाँ लिख देता हूँ। ड्यूटीरियम मतलब होता है कि वन एच टू, यानी हाइड्रोजन का एक आइसोटोप होता है।
ठीक है, आइसोटोप्स उन्हें कहते हैं जिनमें सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं लेकिन उनके बाकी इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन बदलते हैं, या दूसरे शब्दों में जिनका एटॉमिक नंबर सेम होता है। जैसे आप देखोगे ये वन एच थ्री है, ये दोनों ही हाइड्रोजन के आइसोटोप्स हैं। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन जनरली हम बोलते हैं वन एच वन ना, तो ये हाइड्रोजन, ये ड्यूटेरियम, ये ट्राइटियम होता है। इन तीनों की खास बात है कि सबका एटॉमिक नंबर वन ही है, बस मास नंबर बदल गए। तो ऐसी चीज़ों को हम कहते हैं आइसोटोप्स। कई बार क्या होता है, मास नंबर सेम हो जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपको बताऊं, एक एग्जाम्पल यहीं पर ले लेता हूं। जैसे मान लेते हैं कोई एक एलिमेंट है जिसका ये तीन है और ये मान लेते हैं पंद्रह है, ध्यान से सुनना, और मान लेते हैं कि उसका ये वाई एलिमेंट है, इसका ये पाँच है और लेट से ये भी पंद्रह है। तो इसका भले ही एटॉमिक नंबर अलग अलग है लेकिन मास नंबर सेम हो जाने के कारण इसको हम आइसोबार्स कहते हैं। क्या कहते हैं? आइसोबार्स कहते हैं। एक होती है आइसोटोन्स। आइसोटोन्स का मतलब ये होता है कि मान लेते हैं कि ये तीन है और ये पंद्रह है, ठीक है, और ये एक्स बीस है और ये आठ है, सॉरी उल्टा कर दिया मैंने, उल्टा कर दिया मैंने, आठ और बीस। ऐसी मैंने जनरल एग्जाम्पल लिया एक, ठीक है। कहीं मुझे नींद तो नहीं आने लग गई, कहीं डेढ़ बजे नींद तो नहीं आने लग गई। वाई ये आठ है, ये बीस है, लग तो नहीं रहा आपको कहीं मैं नींद में बोल रहा है, ऐसा तो नहीं लग रहा? नहीं यार मैं नींद में नहीं हूँ, देखो समझ में आ रही बात। तो मैं ये कहना चाह रहा था कि ना इसमें आप देखोगे पंद्रह में से तीन या बारह न्यूट्रॉन है, इसमें भी कितने बारह न्यूट्रॉन, ये दोनों के दोनों में न्यूट्रॉन सेम है। देखो इसमें ना तो प्रोटॉन सेम है, ना ही इसमें मास नंबर सेम है, लेकिन इनमें न्यूट्रॉन सेम है, जिसके कारण इन्हें आइसोटोन्स कहते हैं। नीचे वाले को आइसोबार्स कहते हैं क्योंकि इसमें मास नंबर सेम है, और इन वाले को क्या कहते हैं? आइसोटोप्स। आइसोटोप्स यानी एटॉमिक नंबर सेम होता है। I think आपको समझ में आ गया। अच्छा, इसमें मैं समझाना ये चाह रहा था कि आप देखोगे कि वन एच टू और वन एच थ्री दोनों को दोनों मिले, हाइड्रोजन के दो समस्थानिक यानी आइसोटोप्स आपस में मिले, और इन दोनों ने क्या किया, वन और वन ने मिलके क्या बना दिया, टू। टू का मतलब हीलियम। देखो इन्होंने बनाया टू हीलियम, और हीलियम का नंबर कितना होता है, फोर, मास नंबर फोर। लेकिन ये तो दो और तीन पाँच हो रहा था, तो एक कहाँ गया, एक इनका न्यूट्रॉन की फॉर्म में निकल गया, है ना, एक इनका न्यूट्रॉन की फॉर्म में निकल गया ऐसे कर कर। अगर आप समझ पा रहे होंगे बात को मेरी, क्या मैं रिएक्शन बनाने में सफल रहा? बिल्कुल सफल रहा सर। मैं आपको एक बार बना के दोबारा से दिखा देता हूँ, ठीक है। इनके रिएक्शंस क्या बन रही है वो मैं आपके सामने यहाँ ऊपर पे लिख देता हूँ। क्या बन रहा है कि one H two, one H two plus one H three, deuterium और ट्राइटियम, दो हाइड्रोजन आपस में संलयित हुई, यानी कि हाइड्रोजन का फ्यूजन हुआ, न्यूक्लियर फ्यूजन का एग्जाम्पल है। इन दोनों ने क्या बनाया, सिंपल हीलियम बनाया, हीलियम यानी दो चार बनाया हीलियम, और एक न्यूट्रॉन इन्होंने रिलीज कर दिया। न्यूट्रॉन यानी कि जिसका मास तो होता है लेकिन चार्ज कुछ नहीं होता। आप देखो कि चार और एक पाँच बैलेंस हो रहा है और दो बैलेंस हो रहा है, ठीक है। और बड़ी मात्रा में इन्होंने यहाँ पर एनर्जी रेडिएट कर दी, और यही एनर्जी काम आती है न्यूक्लियर फ्यूजन में। आप बोलोगे सर हाइड्रोजन तो अनस्टेबल है, हीलियम कैसे स्टेबल हो गया? अगर आप ना उस ग्राफ के अकॉर्डिंग भी देखोगे, देखो मैं आपको दिखाता हूँ, कुछ कुछ बातें थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है यार, दिखाना जरूरी है इसलिए दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। देखो अगर आपको याद होगा ना, एक मिनट, वो कहाँ गया, आ, ये दिखाना चाह रहा था मैं। देखो अगर आप इस ग्राफ में देखोगे, इस ग्राफ में आपको एक खास बात समझ में आएगी कि कुछ पीक्स बन रहे हैं, मैंने आपको पहले बताया था, जैसे कि दो पे, चार पे, आठ पे, बारह पे, सोलह पे, बीस पे पीक्स बनते हैं। ये पीक्स बता रहे हैं कि अपने कंपैरेटिव वालों के लिए कंपैरेटिवली स्ट्रॉन्गर या स्टेबल हैं, इसीलिए हाइड्रोजन कोशिश करता है कि यार ऐसा तो नहीं कि जंप मार के सीधे फेरिक के पास पहुंच जाऊंगा, हीलियम तक ही चल लूँ यार जरा, वो स्टेबल है बगल में पड़ोसी है ना, तो इसीलिए ऐसा होता है, इसलिए हीलियम को स्टेबल माना जा रहा है। I think आप यहाँ पर की बात समझ चुके होंगे। तो अभी तक एक मिनट, एक मिनट थोड़ा सा मुझे निकालना पड़ेगा, हम्म, ये कहाँ तक पहुँच गया था मैं, एक सेकेंड, हाँ तो हम यहाँ पर थे, ये आपको समझ में आ गया। रिएक्शन भी मेरे ख्याल से याद होगी, दो हाइड्रोजन के आइसोटोप्स मिले, हीलियम बनाया और एक न्यूट्रॉन, और उसके बाद एनर्जी रिलीज, न्यूक्लियर फ्यूजन हो गया। न्यूक्लियर फ्यूजन भी समझा देते सर, तो न्यूक्लियर फ्यूजन में क्या है, न्यूक्लियर फ्यूजन में एक बड़ा एलिमेंट जो कि अनस्टेबल है, यूरेनियम टाइप का, टूटेगा छोटे छोटे दो, छोटे छोटे मतलब मिडिल क्लास के दो में, जिनका जिनका मास नंबर लगभग तीस से लेकर एक सौ सत्तर के बीच में करीब करीब होगा। जैसे आप देखो इसका मास नंबर एक सौ इकतालीस, इसका मास नंबर बयानवे, क्योंकि तीस से एक सौ सत्तर के बीच में आप जानते हैं स्टेबल एलिमेंट्स रहते हैं। अब इसकी कहानी क्या है कि न्यूट्रॉन्स का बम्बार्टमेंट कराया गया यूरेनियम पे। This is a kind of isotope of uranium, one of the isotope of uranium. देखो यूरेनियम का एक तरह का आइसोटोप है और ये वाला भी यूरेनियम का ही एक तरह का आइसोटोप है। तो कुल मिलाकर आपको ये देखना है कि न्यूट्रॉन को बम्बार्ड कराने आपने यूरेनियम के ऊपर, यूरेनियम ने दो सौ पैंतीस जो था उस पर आप खुद सोचो एक जुड़ गया तो दो सौ छत्तीस हो गया, बाकी चीज़ें सेम रही क्योंकि जीरो पे आने में, तो अभी भी यूरेनियम थोड़ा सा कंपेरेटिवली नेक्स्ट आइसोटोप में कन्वर्ट हुआ, लेकिन अभी भी this is again unstable. अब ये दो चीज़ों में टूटेगा, कैसे याद रखना है, you cricket खेलना है बैट से, मतलब तुमने बैट से क्रिकेट खेलना है, बैट से आपका बेरियम आ जाएगा और क्रिकेट से आपका क्रिप्टॉन आ जाएगा। और ये मैं आप पर छोड़ रहा हूँ, क्रिप्टॉन का छत्तीस नंबर तो आपको याद होगा, लेकिन मास नंबर याद कर लेना बयानवे, फिर ऑटोमेटिकली इसका मास नंबर निकल जाएगा, क्योंकि दो सौ छत्तीस में से बयानवे घटा देना जो भी आएगा वो तो नहीं होगा ही, क्योंकि तीन न्यूट्रॉन भी निकलेंगे इसमें। लेकिन ये रिएक्शन आप याद करना, इस पर कोई समझाने वाला ऐसा कुछ खास नहीं है, क्योंकि मेन फंडा जो इसका वो मैं पीछे ग्राफ से समझा चुका हूँ आपको कि क्यों टूट रहा है वो मैं समझा चुका हूँ। बाकी रिएक्शन शायद आप समझ चुके होंगे, मैं लिख देता हूँ एक बार रिएक्शन के फॉर्मेट में इसे। ये न्यूट्रॉन गिरे, किस पे गिरे, यूरेनियम पे। यूरेनियम क्या था, बयानवे दो सौ पैंतीस काइंड ऑफ आइसोटोप। ये कन्वर्ट हुआ यूरेनियम दो सौ छत्तीस आइसोटोप में, जो कि बयानवे था। फिर ये यूरेनियम फर्दर टूटा दो हिस्सों में, एक था क्रिप्टॉन, मैं देख नहीं रहा फिलहाल अभी, जब देखने की जरूरत आएगी देखेंगे, बेरियम में, और तीन न्यूट्रॉन में मुझे याद याद है बात। तीन न्यूट्रॉन का मतलब ये होता है कि न्यूट्रॉन यानी कि ये हो गया जीरो और ये हो गया वन, ठीक है। क्रिप्टॉन में मुझे ये पता है छत्तीस होता है, ये मुझे पता है बयानवे शायद, हाँ बयानवे, ठीक है।
अब मैं कैसा आइडिया लगाऊंगा ना, बयानवे और ये तीन एकम तीन, पिचानवे हो गया। 236 में से पिचानवे जितना भी घट के आएगा वो यहाँ होगा, जो कि 141 होता होगा, और बेरियम 56 होता है, इतना मुझे पता है। बस ये रिएक्शन बन गई आपकी। ये रिएक्शन जो बनी है इसी को हम, अरे, अब ये लिखना मत भूलना कि अमाउंट ऑफ एनर्जी निकला, क्योंकि यही तो है जिसके लिए पूरा काम चल रहा है। तो ये न्यूक्लियर फ्यूजन हो गया। आपको दिख रहा होगा कि किस तरीके से अनस्टेबल यूरेनियम दो स्टेबल न्यूक्लियस में, दो डॉटर न्यूक्लियस में टूटा, एक है क्रिप्टॉन एक है बेरियम। और ये दोनों के दोनों क्यों स्टेबल हैं? क्योंकि they both are lying A is less than 170 और ग्रेटर देन 30, इस रेंज में जो भी पाए जाते हैं वो स्टेबल न्यूक्लियस होते हैं। और चाहे न्यूक्लियर फ्यूजन हो या न्यूक्लियर फिजन हो, दोनों स्टेबिलिटी गेन करने के लिए किया जा रहा है। सबसे ज़्यादा स्टेबिलिटी किसकी होती है? फेरिक की, क्योंकि उसकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन सबसे ज़्यादा, यानी कि कितनी होती है, आ, 8.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, मैं हल्का सा देख लूँ हमारा सिस्टम वगैरह चल रहा है कि सो गया कहीं। फिलहाल तो ईश्वर की दया से चल ही रहा है। आगे बढ़ते हैं। इतनी कहानी समझ। अब यार लास्ट लास्ट के काम रह गए, ये सब लास्ट के टॉपिक थे, पता है आपको, मैंने पहले करा दिया। चलो ठीक है, अब मैंने क्यों कराया, क्योंकि अब हम थोड़ा सा डेरिवेशन वाले काम कर लें ज़रा, जो हल्के फुल्के काम है, क्योंकि हमने बड़े अच्छे अच्छे काम हमने कवर कर दिए। ठीक है, अब मैं आपको हाफ लाइफ वगैरह ये सब चीज़ें बता देता हूँ ज़रा क्या क्या होती है। एक छोटा सा टॉपिक हमारा बच गया बस। ठीक है, देखो यहाँ से शुरू किया था ना मैंने, ये मैंने आपको पीछे बता दिया। अब आप समरी देख सकते हो। अगर यार आप देख रहे हो ना यहाँ तक, ट्रस्ट, मैं क्या ट्रस्ट मी बोलूँ यार, खुद आप भी तो कुछ बोलो, समझ में आ रहा होगा नहीं आ रहा होगा, आ रहा होगा। ठीक है, अब हम देख रहे हैं लॉ ऑफ रेडियो एक्टिविटी के। अब मेरे ख्याल से हमारा 15 मिनट का शायद टॉपिक जाएगा और, ठीक है, देख लेते हैं लॉ ऑफ रेडियो एक्टिविटी डीके का क्या होता है। रेडियो एक्टिविटी क्या है समझे? रेडियो एक्टिविटी का सिर्फ मतलब इतना, कोई पूछेगा रेडियो एक्टिविटी किसे कहते हैं, ये basically disintegration of unstable nucleus into the stable daughter nucleus होता है। इसमें क्या होता है कि कोई एक अनस्टेबल एलिमेंट जो होता है, अनस्टेबल एलिमेंट अपने को स्टेबल बनाने के लिए एनर्जी इमिट करता है। इसी को हम स्पॉन्टेनियसली जो एनर्जी इमिट करता है इसी को हम रेडियो एक्टिविटी कहते हैं। ठीक है, हमें यूरेनियम, रेडियम, थोरियम, प्लूटोनियम, ये जो भी हाई एलिमेंट्स हैं हायर मास नंबर के, ये करते हैं। कोई पूछेगा आपसे, अच्छा जी आपसे क्वेश्चन पूछा सकता है कि बताइए यूरेनियम ये, अ, क्यों करता है एनर्जी इमिट, हैवी एलिमेंट क्यों करता है? स्टेबिलिटी गेन करने के लिए। क्यों सर? क्योंकि सर हम जानते हैं कि इसकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कंपैरेटिवली कम होती है, तो ये मोर स्टेबल कंडीशन में जाने के लिए, यानी कि मास नंबर 30 से लेके 170 के बीच की रेंज में जाने के लिए अपने को डिसइंटीग्रेट करता है। कैसे? यूरेनियम ने अपने को क्रिप्टॉन में और रेडॉन, अ, सॉरी बेरियम में कन्वर्ट किया और 3 न्यूट्रॉन के साथ एक बड़ी मात्रा में एनर्जी रिलीज करी, इसको हम न्यूक्लियर फ्यूजन कहते हैं। तो ये हमें समझ में आया। अब कुछ रेडियो एक्टिव डीके के कुछ लॉज हैं वो हम डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, बहुत ब्यूटीफुल लॉ है। ये कहता है कि D N by D T is directly proportional to minus of n. Even I should say, uh, even I should say negative of dn by dt. ये बहुत बस हो गया, लॉ, लॉ खत्म, इतना ही लॉ है।
आप इस लॉ का नाम बताना, एक दूसरा नाम भी है इस लॉ का, देखते हैं अब क्या है। ये कहता है, इसे कहते हैं ना आपका, ये basically D N by D T जो है, इसी को हम एक्टिविटी कहेंगे आगे जाके, या इसी को हम rate of, rate of disintegration कहना चाहिए। देखो rate of disintegration, disintegration, disintegration का मतलब जानते हो आप? इंटीग्रेशन मतलब जोड़ना, डिसइंटीग्रेशन मतलब तोड़ना, टूटने का रेट क्या है। यानी ये दूसरे शब्दों में कह रहा है जो नंबर ऑफ चेंजेस है पर यूनिट टाइम के साथ वो कितने हैं। अच्छा मतलब, मतलब सर ये कि आपके न्यूक्लियॉन्स प्रति सेकंड कितने न्यूक्लियॉन्स टूट रहे हैं, ये इसका मतलब है, प्रति सेकंड कितने न्यूक्लियॉन्स टूट रहे हैं। क्योंकि हमने अभी पीछे क्या पढ़ा था, सबसे पहले याद करो, हम पढ़ रहे थे बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन क्या होती है। हम बोल रहे थे कि न्यूक्लियॉन को तोड़ने के लिए एनर्जी, क्यों तोड़ रहे हो न्यूक्लियॉन को? क्योंकि अनस्टेबल स्टेबल में बदलना चाह रहा है, वो अपने प्रोटॉन्स वगैरह को एक्सचेंज करना चाह रहा है। समझ पा रहे हो, पा रहे हो? क्योंकि यूरेनियम 92 अगर थोरियम 90 में कन्वर्ट हो रहा है तो क्या आपको नहीं लगता कि भैया ये न्यूक्लियर रिएक्शन हुई है? क्योंकि दो प्रोटॉन को खींच के निकालना है न्यूक्लियस से, और न्यूक्लियस जानते हो कौन है? वो उतना भयंकर, इलेक्ट्रॉन नहीं खींच रहे आप इस बार, प्रोटॉन को खींच रहे हो, समझ रहे हो, प्रोटॉन को खींच रहे हैं इसलिए 90 हो पा रहा है। अब हम उसी पे बात करें तो डिसइंटीग्रेशन किसका होगा? न्यूक्लियॉन्स का हो रहा है, यानी न्यूक्लियॉन्स यानी प्रोटॉन न्यूट्रॉन की खींचातानी चल रही है, क्योंकि मास नंबर पर भी तो फर्क आ रहा है, न्यूट्रॉन वगैरह सब बदल रहे हैं। तो उसको डिसइंटीग्रेशन का रेट क्या है, यानी प्रति सेकंड कितने न्यूक्लियॉन तोड़ दे रहे हो आप। अब उस पर बात करने लग गए हम। अभी तक तो हम एनर्जी वगैरह पे बात कर रहे थे ना, कितनी एनर्जी चाहिए, हम बोल रहे हैं कितने तोड़ दोगे आप प्रति सेकंड में न्यूक्लियॉन्स को। ये लॉ कहता है कि जितने ज़्यादा न्यूक्लियॉन्स होंगे उतनी तेजी से तोड़ेंगे, समझ रहे हो आप। जैसे कोई बहुत सारे बलून्स आपके सामने रखे हैं, आपको फोड़ना है तो एक बारी में आप एक, एक बारी में आप एक तीर फेंकोगे तो बहुत सारे मतलब फोड़ दोगे आप एक बारी में। जैसे ऐसी कुछ एग्जांपल ले लो हल्का सा, समझ रहे होंगे शायद आप मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। इतनी देर में तो समझने लग गए होंगे, अब तो मैं बिना कहे भी कहूँगा आप समझ जाओगे बहुत कुछ, मुझे ऐसा लगने लग गया, ठीक है। तो ये कह रहा है जितने ज़्यादा नंबर ऑफ आपके पास न्यूक्लियॉन प्रेजेंट होंगे उनका रेट उसी के अकॉर्डिंग होगा, यानी ज़्यादा नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन प्रेजेंट है तो उनका रेट तेजी से टूटने का होगा, यानी प्रति सेकंड आपके ज़्यादा टूटेंगे, रेट कम कम होता रहेगा, यानी आपके न्यूक्लियॉन्स की संख्या कम होती रहेगी, अब टूटने का स्तर भी कम होता रहेगा। यानी ये सिंपल सिंपल ये कहना चाह रहा है कि अगर यूरेनियम है ना, इसे 92 से टूट के थोरियम में बदलना है, और फिर थोरियम को मान लेते हैं कि एक सेकंड के लिए मैं मान लेता हूँ कि थोरियम को किसी 70 में बदलना है, 70 शायद टंगस्टन होता है या जो भी होता है, तो उसको ऐसे बदलना है आगे। एक बारी में मैं कहता हूँ सिर्फ प्लूटोनियम तक आकर ये रुक जाते हैं, लेड तक आकर ये रुकते हैं, लेड में आकर इन्हें स्टेबिलिटी मिलती है 82 में, लेड 82 में इन्हें स्टेबिलिटी मिलती है। मैं कहना चाह रहा हूँ कि यहाँ से यहाँ टूटने का प्रोसेस कंपेरेटिवली तेज होगा, अब थोड़ा सा स्लो होगा।
क्यों होगा सर ऐसा, ये स्लो है फास्ट क्यों? क्योंकि पहले उसके पास बयानबे न्यूट्रॉन्स न्यूक्लियॉन्स है जिन्हें तोड़ना था, अब उसके पास नब्बे न्यूक्लियॉन्स है जिन्हें तोड़ना है। सर समझ रहे होंगे आप फर्क। जैसे जैसे न्यूक्लियॉन्स की काउंटिंग कम होती रहेगी, उसका रेट, उसकी स्पीड, उसकी ऊर्जा भी कम होती रहेगी तोड़ने की रेट। भाई इतना ही कह रहा है लो। अब सुनो आगे, इसकी कहानी हम पढ़ते हैं आगे, बहुत बोल ली इधर उधर की बातें, अब आ जाओ मैथ्स पे। हाँ यार देखो D N by D T, अब वो डिसइंटीग्रेशन क्यों कह रहे हैं, इस नेगेटिव के कारण है, ठीक है, क्योंकि डी एन नंबर में ये बेसिकली है क्या, नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स का चेंज है, N is representing number of nucleons. तो नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स में चेंज कैसा आ सकता है, प्लस भी माइनस भी, यानी नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन बढ़ भी सकते हैं और घट भी, लेकिन ये घट रहे हैं कैसे, नेगेटिव से पता चल रहा है। तो उनके घटने का जो रेट है नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स के, वो एन के ही प्रोपोर्शन में है। जितने ज़्यादा न्यूक्लियॉन्स प्रेजेंट होंगे उतनी ही तेजी से घटेंगे वो, उनमें इतनी तेजी से फ्यूजन फ्यूजन होगा। देखो जब आप इसको हटाओगे कांस्टेंट आएगा लेट्स से लैम्डा, इस लैम्डा नाम के कांस्टेंट को कहते हैं डिके कांस्टेंट। कहानी शुरू हो गई है, अब देखो खत्म होने वाली है थोड़ी देर बाद, डिके कांस्टेंट। कुल मिलाकर के अब आपको इसे करना है थोड़ा सा integrate, D N by N is equal to minus. अब देखो यार इस पर ना मैं ज़्यादा डिस्कशन नहीं कर सकता, मतलब मैं नॉर्मल है क्योंकि ये बेसिकली अगर आप मैथ्स से बैकग्राउंड नहीं रखते मुझे प्लीज़ कमेंट में बता देना, ताकि मैं आपको बोल दूं कि आप ये पढ़ लो टाइम से, इंटीग्रेशन का ये वाला टॉपिक पढ़ लो, इसलिए कमेंट लिख देना nine five two zero three eight seven double zero nine, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर भी है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो आप, ठीक है, कॉल डायरेक्ट मत करना यार, ठीक है। तो D N by D T is equal to, अब आप ना ऐसे देखो, अब मैं क्या कर रहा हूँ, if I am just integrating both of the side, D N by N is equal to, बस बहुत बढ़िया सा रूल आ रहा है, मैं डायरेक्ट आपको रिजल्ट बोल सकता हूँ लेकिन उससे फायदा नहीं होगा। देखो दोनों के integrate, lambda is a constant so I am taking it outside. अब देखो मैं बोल रहा हूँ लेट से t is equal to zero जब समय था तो इनके नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स हमारे पास एन नॉट थे, यानी जब मैंने ऑब्जर्वेशन देखा तो मेरे पास न्यूक्लियॉन की काउंटिंग कुछ एक अमाउंट था, एन नॉट था लेट से, लेकिन मैं देखता हूँ कुछ टी सेकेंड बाद वो न्यूक्लियॉन्स की कुछ काउंटिंग एन हो जाएगी, कुछ कम हो जाएंगे ना, तो एन नॉट मान लिया पहले नब्बे थे, अब एन मैंने देखा कुछ टाइम बाद सत्तर हो गए, तो वो एन सत्तर है उसे। अब देखो डी एन बाई एन का इंटीग्रेशन लॉग एन होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, और ये हो जाएगा एन नॉट और ये हो जाएगा एन। ये बेसिक इंटीग्रेशन का पार्ट है, बेसिक। अगर आपको इसमें प्रॉब्लम होती है प्लीज़ मुझे बता देना, क्योंकि मैं मैथ्स पढ़ाता हूँ, पता नहीं कितने वीडियो पढ़ा के रख रखे हैं, इसलिए आप टेंशन मत लेना physics में मैथ्स की। मैं physics के लिए अलग से मैथ्स भी बना दूंगा, वैसे मैंने बनाई है, आप मेरे से मांग लेना। ये हो जाता है, अपर लिमिट डालनी पड़ती है, लोअर लिमिट डालनी पड़ती है। अगर आपको इसमें क्लैरिटी नहीं है तो मैं ज़्यादा समझा के भी आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि अगर क्लैरिटी है ही नहीं इस चीज़ में ना तो अभी समझ भी नहीं पाओगे फिर आप। मुझे बता देना अगर नहीं समझ में आता। Log A minus log B की प्रॉपर्टी होती है लॉग ए अपॉन बी। मैं ऐसा नहीं कि डेरिवेशन याद करके आ रखा हूँ, मैं इसलिए बता रहा हूँ कि हो सकता है लगे किसी को ना, क्यों लगे, जिसकी मैथ्स नहीं है उसको लगेगा कि यार ये याद करने पड़ते होंगे, याद नहीं करने पड़ते, ये बहुत बेसिक इंटीग्रेशन है, ठीक है। बस इतना आ गया। देखो लॉग का क्या चक्कर होता है ना, कि जैसे आपके पास लॉग का क्या चक्कर दिखाता हूँ मैं आपको। देखो लॉग का क्या चक्कर होता है, जैसे लॉग ऑफ कभी ना A is equal to B लिख दिया, तो लॉग अगर उस पार जाता है ना तो सामने वाले को ई की पावर में उठा देता है। ये लॉग का मैंने बेसिक सा एक डेफिनेशन यूज़ किया है यहाँ पर, सब वीडियो बना रखे हमने ऑलरेडी पहले भी, कहीं भी प्रॉब्लम हो बताना। तो लॉग जब उस पार जाएगा तो क्या करेगा, सामने वाले को ई की पावर में उठा देगा। ये लॉग की डेफिनेशन से बोल रहा हूँ मैं, हवा में नहीं बोल रहा। तो एन इज इक्वल टू कितना हो गया, एन नॉट ई की पावर माइनस लैम्डा टी। ये एक डेरिवेशन टाइप का बन गया आपका यहाँ से। इस तरीके से आपने डायरेक्टली निकाल दिया। कल को कोई आपको पूछे कि अगर किसी, अ, न्यूक्लियस में पाँच, अ, साल बाद या दस साल बाद उसमें ये बताओ कि उसमें कितने नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स बचेंगे अगर अभी उसमें इतने हैं, तो अभी इतने यानी उसने एन नॉट दे दिया आपको T is equal to zero time पे, लैम्डा की वैल्यू दे देगा आपको, टी उसने पाँच साल दे दिया, तो जो भी निकलेगा आंसर होगा। ये बड़ी बेसिक इक्वेशन निकली, N is equal to N naught e raise to the minus lambda T. याद भी रखना चाहिए आपको, डायरेक्ट पूछी जा सकती है एमसीक्यू में भी अगर कभी एमसीक्यू टाइप का होता है तो। ठीक है, तो समझ में आ गया। तो ये इसकी हेल्प से आया। ठीक है, आप सुनो कुछ चीज़ें, ये जो मैंने आपको भी बताया उसका ग्राफ देखो। <clears throat> उसका ग्राफ बोलता है, उसका ग्राफ क्या बताता है, इधर देखो ये बताता है कुल मिला के, क्योंकि एन नॉट एक कांस्टेंट है तो basically this graph is only about E की पावर का ग्राफ है। ये सिर्फ इतना बताना चाह रहा है कि आपका जो डीके होता है वो ग्राफ इसको फॉलो करता है, यानी अगले ठीक टी हाफ टाइम में, टी हाफ टाइम में मतलब क्या होता है, ये वो समय है जिसे हम कहते हैं half time, half time period. अभी दिखाता हूँ मैं, हाफ लाइफ कहते हैं इसे रेडियो एक्टिव सब्सटेंस की। हाफ लाइफ का मतलब क्या होता है, उतना टाइम जितने में रेडियो एक्टिव सब्सटेंस अपना ठीक आधा हो जाता है। जैसे अगर मेरे पास सौ किलो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है, सौ किलो यूरेनियम है मेरे पास, यार मन में ना ऐसे ऐसे ख्याल आ रहे हैं ना, दो बजे सौ किलो आर डी एक्स आ रहा ख्याल यार, सौ किलो मेरे मन में आर डी एक्स का मतलब क्या होता है, research and develop, developing explosive, ऐसा एक्सप्लोजिव जो लगातार डेवलपिंग प्रोसेस में है, यानी आप आर डी एक्स कोई पर्टिकुलर चीज़ नहीं है, आज जो आर डी एक्स है वो कल कोई और बन जाएगा आर डी एक्स। ठीक है, आर डी एक्स एक्सप्लोजिव होता है, बड़ा हैवी, जिसका इस्तेमाल आप न्यूक्लियर रिएक्टर में कर सकते हैं। तो मैं ये कहना चाह रहा था, हाफ लाइफ का मतलब क्या होता है, हाफ लाइफ का मतलब जैसे मेरे पास सौ किलो कुछ एक सब्सटेंस है, पचास किलो कितने टाइम में होगा, इसी को हम कहेंगे हाफ पीरियड। समझिए, हाफ लाइफ समझिए, अपना ठीक आधा। अब इधर देखो, ये एन था, एन नॉट था, एन नॉट का ठीक आधा, यानी कि आपको दिख रहा होगा यहाँ से लेके यहाँ तक का जो स्केल है उसका ठीक आधा गया, कितने टाइम में हो रहा है वो टाइम को उन्होंने टी हाफ का, टी हाफ टाइम में हो रहा है। अब फिर से इधर से देखो, अब फिर से देखो, फिर से देखो, फिर से देखो, फिर से देखो, अब फिर से इसको ऑब्जर्व करो, इसको और इसको ऑब्जर्व करो, इन दोनों का ठीक आधा लगभग यहाँ पर हो रहा है, तो एन नॉट बाई टू का आधा यानी उसे हाफ से मल्टीप्लाई करो, कितना होगा, एन नॉट बाई फोर, लिखा नहीं है यहाँ पे, लिख दिया मैंने ये, वो जब होगा वो इसका टी बाई हाफ हो गया, तो टू टी बाई हाफ यानी दो हाफ, हाफ लाइफ, फिर ये तीन हाफ लाइफ, चार हाफ लाइफ, पांच हाफ लाइफ, ऐसे करते हुए चल रहा। वो अल्टीमेटली आपको बताना चाह रहा है कि ग्राफ कैसे कैसे करके जाता है, और उसने ये दिखाने की कोशिश की कि कभी भी जीरो इन्फिनाइट टाइम पे होगा जीरो, समझ रहे हो आप। अभी आपको भले ही लग रहा होगा कि यार एकदम से आधा हो गया, सौ से पचास हो गया, पचास से पच्चीस हो गया, पच्चीस से साढ़े बारह हो गया, साढ़े बारह से करते हुए चलो, आप जीरो कभी पा नहीं पाओगे। आप सोचो कभी पालोगे आधा करके जीरो, कभी आधा करके जीरो मिल ही नहीं सकता आपको, वो लास्ट में आपको रुला देगा zero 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 point zero zero कर करके, लेकिन जीरो होगा नहीं हो, समझ रहे हो आप। इसीलिए तो अभी तक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस चले आ रहे हैं, मतलब ऐसा नहीं कि ख़त्म हो गए इतने करोड़ सालों से, अभी तक ख़त्म नहीं हुए।
ठीक है। तो जो डीके रेट है, डीके रेट कुछ और नहीं है, D N by D T जो मैंने आपको बताया, this is what a decay rate. और इसी को हम एक नया टर्म देने वाले हैं, इसी को हम रेडियो एक्टिविटी कहेंगे, जिसे हम रिएक्टिविटी भी कहेंगे आर से, जो आगे आपको दिख जाएगा, activity of radio active substance. क्या लिखा हुआ? Activity of radioactive. It is defined as the rate of disintegration, rate of disintegration only, यानी D N by D T with negative, rate of disintegration. Disintegration आया इसलिए नेगेटिव, क्योंकि डिसइंटीग्रेट हो रहा है। सिर्फ रेट ऑफ चेंज होता नंबर का तो D N by D T लिखता है, लेकिन डिसइंटीग्रेट हो रहा है, इसी को मैंने एक नाम दिया, वो क्या नाम है? आर। आर मतलब activity of radio active substance, या कई बार इसे रिएक्टिविटी भी कह दिया जाता है, या रेडियो एक्टिविटी भी कह दिया जाता है। तो इन शॉर्ट एक्टिविटी कहते हैं, ठीक है। कई बार लोग इसे ए से भी लिख लेते हैं। जो relation n is equal to N naught e raise to the power minus lambda t आपको मिला, एग्जैक्ट रिलेशन अगर आप थोड़ा कैलकुलेशन करो तो आर इज इक्वल टू ये मिल जाएगा। क्योंकि आप खुद सोचो आपके पास पीछे क्या था, D N by D T is equal to minus lambda N था ना ये, और मैंने जैसा कि बताया कि डी, अगर मैं इसके नेगेटिव को इसको गिफ्ट कर दूं तो ये D N by D T with negative क्या बन गया, आर बन गया, R is equal to lambda N type का बन गया, ये चीज़ें बन गई। और इवन ये एन ना होके फिर are not बन जाएगा, सेम कैलकुलेशन वगैरह होके सेम चीज़ें निकल के आ जाएगी, इसलिए मैंने डायरेक्टली वहाँ पर उस चीज़ को फिलहाल के लिए लिख दिया है, ठीक है। अभी मैं ज़्यादा उस पर नहीं जा रहा क्योंकि उसमें कोई काम की बात नहीं। हाँ, ये जो रेडियो एक्टिव डिके है, जिसे हम रेडियो एक्टिविटी कह रहे हैं या फिर जिसे हम एक्टिविटी कह रहे हैं, क्योंकि एक्टिविटी हम किसे कह रहे हैं, आर को, इसी को हम क्या कह रहे हैं, रेडियो एक्टिविटी। इसकी खास बात क्या है कि इसकी यूनिट क्या है। आप खुद सोचो एन क्या है, जस्ट अ नंबर, तो टी तो क्या है, टाइम सेकंड, तो वन अपॉन टी यानी वन अपॉन सेकंड इसकी यूनिट होगी। तो आपको एक बात समझ में आ गई कि one upon disintegration per second, disintegration क्यों कह रहा है, समझ में आ रहा है, नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसकी यूनिट क्या होती है, बैक्यूरल। तो रेडियो एक्टिविटी को सबसे पहले 1896 से करीब बैक्यूरल नहीं दिया था, इसीलिए इसकी यूनिट हमने रखी है बैक्यूरल। और दूसरा इसकी जो पहले ओल्ड फैशन जो था इसकी यूनिट लेने का, एक क्यूरी थी और एक रदरफोर्ड थी, इन साइंटिस्ट के रिस्पेक्ट में नाम दिए गए थे। जो क्यूरी वाली थी उसका ऑर्डर टेन की पावर फोर, अ, सिक्स का था क्या, अ, क्यूरी का टेन की पावर टेन का, रदरफोर्ड का टेन की पावर सिक्स का ऑर्डर है। आप हो सके तो प्लीज़ याद रख लेना, ठीक है, कि one curie is equal to कितना डे, अ, कितना बैक्यूरल और one curie is equal to, अ, और one becquerel is equal to कितना रदरफोर्ड, हो सके तो ये चीज़ें याद रख लेना। ये दो तीन चीज़ें सिर्फ फैक्ट के लिए मैंने रखी थी बस। अब दो चीज़ें मैंने आपको बतानी है, एक है हाफ लाइफ और एक है मीन लाइफ, फिर खत्म। देखो हाफ लाइफ का मतलब वही डेफिनेशन दोबारा चलाते हैं। अकॉर्डिंग टू रेडियो एक्टिविटी का लॉ क्या कहता है, D N by D T is equal to negative का लैम्डा एन, समझ गए, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एन कहता था negative. D N by N is equal to कितना हो गया, नेगेटिव का lambda D T, got it. उसके बाद इंटीग्रेट बोथ साइड, जैसे पिछली बार किया, लॉग ऑफ एन डायरेक्ट कर रहा हूँ, माइनस लैम्डा टी, थोड़ा ध्यान से समझना इस बारी में। देखो यार एक लाइन यूज़ कर लेता हूँ, खाम का गलत हो जाएगा, आपको समझने में दिक्कत हो जाएगी। देखो यार अगर मैं इसे इंटीग्रेट कर रहा हूँ D N by N, same to same calculation कर रहा हूँ दोबारा से, T is equal to zero time में ये कितना था, N naught, T is equal to T half time में, क्योंकि हमने हाफ टाइम किसे कहा, जिस समय एन नॉट की एन की वैल्यू उसकी हाफ हो जाती है पहले की।
जब t is equal to zero observation हमारा था उस समय इसकी वैल्यू एन नॉट थी। टी हाफ टाइम हमने टी हाफ डिफाइन इसलिए किया, हाफ लाइफ हमने बोला ही उसे जिसमें वो अपना आधा हो जाता है, वो हो गया खत्म। जस्ट पहली बार की तरह सॉल्व करो, डी एन बाई एन का answer log n, N naught minus N naught by two, same to same calculation, T half minus zero. आप समझ रहे होंगे इसका इंटीग्रेशन टी होता है, एक बार अपर लिमिट रखिए, एक बार लोअर लिमिट रखिए। अपर लिमिट रखूंगा फिर से एन के प्लेस पे एन नॉट बाई टू हो जाएगा और माइनस करके ये हो जाएगा N naught, upper limit minus lower limit, minus का lambda T half, T upon two नहीं हो, टी हाफ रिप्रेजेंटेशन है। Log A minus log B का फॉर्मूला लगा रहा हूँ, log A upon B is equal to negative का टी हाफ, एन नॉट से एन नॉट कट गया, you are only left with log of half, negative को चाहो तो इधर ले लो, लैम्डा टी हाफ। अगर आप थोड़ा प्रॉपर्टी जानते हो लॉग की तो हाफ की पावर नेगेटिव को इधर लिया जा सकता है, is equal to lambda T half, ठीक है। अगर आप चाहो तो हाफ का इन्वर्स क्या होगा, खुद सोचो, टू होगा, हाफ का वन अपॉन हाफ करोगे तो कितना होगा, टू होगा। अलग अलग स्टाइल है सॉल्व करने के, लैम्डा टी हाफ। दूसरे शब्दों में लैम्डा, uh, इज इक्वल टू जो हमारे पास आया, इवन हमें तो टी हाफ निकालना था ना, तो टी हाफ की वैल्यू कितनी आ गई देखेंगे प्लीज़। टी हाफ की वैल्यू आ गई है log two upon lambda. So this is what T half is. Log two की वैल्यू ना, लॉग में बेस ई है, इसकी वैल्यू अगर आपको याद नहीं है कोई चलेगा, सिक्स नाइन थ्री होती है वैसे, मुझे याद है इसलिए मैंने लिख दिया। ये इसका आंसर होता है प्रॉपर। और ये कई बार आपसे अगर एमसीक्यू वगैरह में बैठते हो डायरेक्ट आएगा टी हाफ का आंसर इनमें से क्या है, वो तो मैंने डिराइव करा दिया आपको, क्योंकि कुछ भी नहीं जा रहा डिराइव करने में, ठीक है। थोड़ा स्टाइल भी तो मारे यार, थोड़ा तब से बोलने में लगे हुए, मैथ्स का कुछ मौका मिल रहा तो मारे ना मौके में चौका। Calculate mean life, mean life का मतलब क्या होता है, कैलकुलेटिंग, अभी साढ़े बारह हो रहा था, मैंने कहा था अब दो बज गया क्या एकदम से। Calculating mean life, mean life किसे, सच में दो बज गया। Calculating mean life, mean life का मतलब क्या होता है, इसकी डेफिनेशन सुनो। ये कहता है उतना टाइम जितने में कोई सब्सटेंस अपने वैल्यू का वन बाई ई हो गया। डेफिनेशन पढ़ लो, ये पढ़ लो, आपको क्लियरिटी के साथ समझ में आ जाएगा। वैसे तो मैं आपको होमवर्क ले दे सकता था, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, कर लेते हैं बैठ के चुपचाप से। वैसे भी नींद तो आ नहीं रही अब। D N by D T is equal to minus का लैम्डा एन, ठीक, D N by N is equal to minus का लैम्डा डी टी। आप फिर से क्या करोगे, if you are again integrating it both of the sides, देखो दो अगेन इंटीग्रेट कर रहे हैं, when t is equal to zero then n is equal to n naught, got it. अब t is equal to जब टाउ हो जाए, टाउ हमने किसको बोला है, एवरेज टाइम को, मीन टाइम को। और हम मीन टाइम किसे कह रहे हैं, उस टाइम को जिसमें ये अपना वन बाई ई हो जाता है अपने अमाउंट का। वन बाई ई मतलब इतना, E is just a number which is equal to two point three something, ठीक है। अब फिर से लास्ट टाइम की तरह सॉल्व करते हैं, log n N naught, N naught by E, same calculation है, टी रखेंगे, टी में एक बार upper limit minus lower limit, got it. एक बार सॉल्व करेंगे log of upper limit N naught by E minus log of lower limit which is N naught is equal to lambda tau, got it. अभी मुझे क्या करना है, थोड़ा सा फिर से लास्ट टाइम की प्रॉपर्टी, अब तो आपको याद ही हो गया होगा मेरे ख्याल से। तो upper limit, sorry log A minus log B को मैं क्या लिख सकता हूँ, log A upon log B and that is equal to lambda L. अब इसको दूसरे अंदाज में कर लेता हूँ, ठीक है, चाहो तो पिछली बार की तरह नहीं करता हूँ, एक बार इस बार कुछ नए आइडिया से करता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा वैरायटी लग, लगे। लॉग वन बाई ई को इस बार नेगेटिव को यहाँ नहीं ला रहा, इस बार ई की पावर नेगेटिव बोल सकता हूँ, काम वही कर रहा हूँ मोटा मोटा वैसे, लेकिन फिर भी माइनस वन आप समझ सकते हो। लॉग ए की पावर बी को हम क्या बोल सकते हैं, बी लॉग ऑफ ए, तो वो आगे आ गया। अब आप समझ रहे हो, इस बार ये मैंने इस तरह की ट्रिक्स अपनाई। तो मुझे क्योंकि टाउ निकालना था तो टाउ कितना निकल गया, log E upon lambda. Hope you got my point. Log E का आंसर माय डियर वन होता है। ये छोटी मोटी बातें ना, वैसे अगर आप मैथ्स के होंगे तो आपको पता होंगी शायद ये, अगर आप मेरे से पढ़ते होंगे। अदरवाइज physics के अगर आप हैं, किसी कॉम्पिटिशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो कुछ मैथ्स के टॉपिक होते हैं, मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, वो जरूर कर लो, मैंने सब करा रखे हैं। उसके बाद physics पढ़ो तो मज़ा आता है। लॉग ई का आंसर वन होता है, तो tau is equal to one upon lambda हो गया। तो tau is nothing but one upon decay constant. जो मीन वैल्यू होती है वो डीके कांस्टेंट का रेसिप्रोकल होती है। लैम्डा आपको याद होगा इस फॉर्मूले में कैसे डायरेक्ट, अ, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट के फॉर्म में निकला था, ठीक है। हम्म, एक छोटी सी बात बोल के ख़त्म करते हैं इसको। आप इधर देखो, छोटा सा टॉपिक देखो, देखो इधर, इधर लिखा हुआ मत देखना अभी, जो मैं बोल रहा हूँ सिर्फ उतना देखिए प्लीज़। हाँ, मैं क्या बोल रहा हूँ, आपको याद होगा पीछे हमने एक चीज़ निकाली थी इस तरह की। आप खुद सोचो लैम्डा की यूनिट क्या होनी चाहिए, मैं बताता हूँ। देखो N is just a number, so it must be unitless, क्योंकि नंबर की कोई यूनिट हुई है आज तक इतिहास में, कभी नहीं हुई। अब बताओ ये टी क्या है, सेकंड टाइम है, ये एक नंबर है, ई की पावर एक नम क्या होना चाहिए, कुछ जस्ट नंबर होना चाहिए, तभी वो नंबर नंबर के बराबर होगा। तो सर ये तो सेकंड हो गया, तो लैम्डा को क्या होना पड़ेगा, वन अपॉन सेकंड है। तो आपको शायद समझ में आ रहा होगा कि लैम्डा की जो यूनिट होगी वो वन अपॉन सेकंड होगी, वन अपॉन सेकंड होगी, ठीक है। तो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, अरे यहाँ से भी आप समझ सकते हो, क्योंकि आप लैम्डा इज इक्वल टू देखो तो वन अपॉन टाउ होगा, टाउ तो एक तरह का टाइम है ना, मीन टाइम है भले ही, तो वन अपॉन सेकंड यहाँ से भी समझ में आ रहा है वैसे आपको देखा जाए तो। क्या फ़ायदा हुआ सर इससे, आप इधर देखो इससे फ़ायदा क्या हुआ सर, फ़ायदे की बातें करते हो सारी की सारी वैसे आप। देखो मैं बताता हूँ, आपको याद होगा ये जो आपका रिजल्ट निकला था, अगर मैं नीचे झुक जाऊँ तो T half is equal to कितना आ रहा है, zero point six nine three, one upon lambda को पीछे देखो हमने क्या बोला, टाउ बोला था। तो ये एक तरह से हाफ लाइफ और एवरेज लाइफ के बीच में एक तरह का रिलेशन आ गया 0.693। आपको हर कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, डेरिवेशन कराए इसलिए जाते हैं ताकि ये क्लैरिटी ऑफ थॉट्स रहे मन में। तो इसी को उन्होंने रिलेट किया हुआ इस तरीके से जो मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। आपके लिए क्वेश्चन है घर के लिए, ये जो लिखा हुआ है ये लिखा हुआ है यूरेनियम बयानबे दो सौ अड़तीस, ये लिखा हुआ, आप होमवर्क के लिए करना। अल्फा डीके हुआ इस 4.1 इतना, ये 10 की पावर 9 ईयर्स है। What is the activity of 1 gram sample? Activity का मतलब क्या हुआ? एक्टिविटी का मतलब आर हुआ, एक्टिविटी का मतलब basically D N by D T हुआ, ठीक है, आप कैलकुलेट करोगे। ये tritium has a life, tritium यानी वन एच थ्री वाला, has a half life of 12.5 years undergoing beta decay. What fraction, what fraction of sample of pure tritium will remain undecayed after 25 years. देखो इसमें क्वेश्चन में क्या है, कुछ खास नहीं है। ये कह रहा है कि कोई एक ट्राइटियम है, ट्राइटियम हम जानते हैं कि वन एच थ्री होता है, हमने देखा था। इसका जो हाफ लाइफ है ना, टी हाफ जो है इसका, वो साढ़े बारह साल है। साढ़े बारह साल मतलब पच्चीस बाई दो ईयर है, ये इसकी हाफ लाइफ है। Undergoing beta decay, what fraction of sample of pure tritium will remain undecayed after 25। अब देखो उसको समझो क्या कहना चाह रहे हैं। इसकी हाफ लाइफ साढ़े बारह साल है, इसका मतलब साढ़े, ये बोलना चाह रहे हैं कि, अ, अगर इसकी हाफ लाइफ साढ़े बारह साल है ना, तो साढ़े बारह साल में अपना आधा हो गया होगा। देखो मान लेते हैं शुरुआत में एन नॉट था, तो अगर इसकी साढ़े बारह हाफ लाइफ बोल रहे हैं हमें, मैं नहीं बोल रहा, तो इसका मतलब एन नॉट बाई हाफ हो गया होगा। ये बोले 25 साल बाद का हिसाब, तो इसमें और साढ़े बारह जोड़ने होंगे ना यार, तो इसका मतलब इसका भी हाफ हो जाएगा, यानी एन नॉट, क्योंकि हर साढ़े बारह साल में अपने अमाउंट का आधा हो जाता है, तो इतना एन नॉट बाई टू का और आधा करोगे तो हाफ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी अभी इतना हो जाएगा। तो अभी पूछ रहे थे कि सिंपल देखो, what fraction of sample of, uh, pure tritium will remain undecayed, कितना अनडिकेड रह जाएगा, तो बस यही है, एन नॉट अपने अमाउंट का एन नॉट बाई टू हो गया, अब कितना हो गया, एन नॉट बाई फोर हो गया। फाइनली, फाइनली कितना हो गया वो, एन नॉट बाई फोर अमाउंट हो गया उसका। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? अपने अमाउंट का एन नॉट बाई फोर हो गया, यानी 25% हो गया अपने अमाउंट का बचा हुआ है, अब सिर्फ 25% अपने अमाउंट का सिर्फ बचा हुआ है, ठीक है। ये मैं ऑलरेडी आपको सब कुछ बता चुका हूँ। क्या यार बातों बातों में हमने सब कुछ कर लिया, उम्मीद है कि मैंने आपको बता दिया होगा सब कुछ, ठीक है। ये तो मैं ही हूँ यार वैसे, ठीक है। आ, देखते हैं क्या हमने सब कुछ कवर कर लिया। अब तो मुझे लगता है कैमरे कुमरे सब ऑफ हो गए होंगे अब तक तो, ठीक है। उम, सब कुछ हमने कर लिया, ठीक है। अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम होगी ना कहीं पर भी, आप मेरे से प्लीज़ पूछना, मैं फ़िलहाल देख रहा हूँ कि कुछ छूटा ना हो कहीं, ठीक है। अब आपको समझ में आ रहा होगा ये क्या क्या मतलब था, बीटा रेडिएशन, गामा रेडिएशन क्या होते हैं, आपको समझ में आ रहा होगा, ये भी आपको समझ में आ गया था। ऑलमोस्ट वैसे हमने मेरे ख्याल से सब कुछ कर लिया, ठीक, ठीक है डियर स्टूडेंट्स, बड़े अच्छी बात है, खुशी की बात है कि हमने सब कुछ कर लिया। टाइम शायद मुझे लगता है 2 घंटे हुए होंगे, 2 घंटे हमें हो गए होंगे, ठीक है। देखो यार, देखो मेरा मकसद क्या है, मेरा मकसद ये है कि ना ये लेक्चर बन क्या हुए हैं, ये वन शॉट्स है, वन शॉट्स ऐसे ही बनते हैं। वन शॉट में ऐसे ही बनते हैं का मतलब ये नहीं कह रहा मैंने कुछ चीज़ छोड़ी नहीं है, नहीं मैंने किसी चीज़ में ऐसा लाइट नहीं कोशिश की। मैं आपको फिजिकली दिख रहा हो सकता हूँ थका हुआ है, मैं अंदर से रियली मैं थका हुआ नहीं था। मैं मतलब ये नहीं कर रहा था कि कुछ चीज़ स्किप कर रहा था, मैंने हर कुछ बताया, नहीं मैंने कोई ज़बरदस्ती ऐसा किया कि खाली करना है। वो थोड़ा सा मेरे बैठ के हल्का सा बैक में थोड़ा सा पेन हो रहा है, इस कारण से मैं ऐसे झुक के ऐसा आपको लग रहा होगा लेथार्जी जैसा। कितने एक्सक्यूज़ दे रहे हो यार सर आप, किस बात का दे रहे हो? कोई बात नहीं।
अब मेरा प्लान ये है कि हमने ना एटॉमिक physics का पार्ट देख लिया और न्यूक्लियर physics का हमने देख लिया। अब हमें आ, मैं एक ड्यूअल नेचर ऑफ मैटर्स को करता हूँ, ऑप्टिक्स कराता हूँ फटाफट, अल्टरनेटिंग करंट, और उसके बाद फिर मैं इलेक्ट्रोस्टैट्स और मैग्नेटोस्टैट्स कराऊंगा। ये करते हैं पहले, ठीक है, इतना कर लेते हैं फटाफट से, उसके बाद फिर हम आगे देखते हैं। मेरा कोशिश है कि एक दिन में एक एक one shot फटाफट से मैं करता रहूँ रिलीज़, उसके बाद फिर बात का बाद में देखेंगे। डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको लेक्चर इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अगर आपने गलती से यहाँ तक देख लिया हो, मुझे उम्मीद नहीं है कि यहाँ तक आप देख सकते हो वैसे, लेकिन फिर भी अगर आपने देखा होगा इसका मतलब आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ठीक है ना, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना यार, ताकि मुझे भी अच्छा लगे, मुझे भी पता चले कि आपने भी देखा एटलीस्ट। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। Till then good bye, see you, take care, जय हिंद, बाय।